यहाँ पर अब रमेश मेंडिस जो कि स्ट्राइक पे मौजूद है, उन्नीस रन बना रखे हैं। ओवर की अगली गेंद को संभलते हुए लेग साइड में खेला है। No one on this stream, क्योंकि ये स्ट्रीम जो है वो अभी अभी चली है तो इसलिए यहाँ पर कोई भी नहीं है इस स्ट्रीम के ऊपर। दो सौ ग्यारह पे छः आउट है। ओवर की गेंद को कदमों का सहारा लेकर मिड विकेट के एरिया में खेला है, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। डॉट के साथ स्कोर अब दो सौ ग्यारह है छः के नुकसान पे। Sixty seven point four overs का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। लाइक एंड सब्सक्राइब लाजमी तौर पे करिएगा। आप बैकफुट पर जाकर इस गेंद को मिड विकेट के एरिया में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। डॉट रहेगी एक और, और डॉट के साथ स्कोर दो सौ ग्यारह है छः के नुकसान पे। पाकिस्तान और इंडिया वाला मैच दिखाओ भाई। स्कोर बोर्ड जो है वो आपके सामने लगा हुआ है। एशेज़ का स्कोर बोर्ड दोस्त बोलते हुए कि एशेज़ का स्कोर बोर्ड लगा दें तो एशेज़ ये अभी तो जो है वो शुरुआत हुई है। बैकफुट पर जाकर ओवर की अगली गेंद को पंच करते हुए बैटर ने कवर्स के एरिया में खेल दिया है। अच्छा ये शॉट, फील्डर गेंद का पीछा करते हुए बिल्कुल बाउंड्री के पास जाकर साउथ ने इस गेंद को फील्ड करते हुए जब तक वापस किया है, तीन रन को पूरा कर लिया गया। ऑस्ट्रेलिया की टीम की बैटिंग आई है और ऑस्ट्रेलिया ने छः के स्कोर पर अब कोई भी रन नहीं बनाया। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के दरमियान वो मुकाबला जो कि अब तो मैच जो है वो दोस्तों अब स्टार्ट हो चुका है। क्या मैं इधर ही कंटिन्यू करूँ? हाँ जी हाँ जी, आप इधर ही रहे, यहाँ पर रश लग जाना है अभी अभी, तो don't worry, don't you worry. दो सौ चौदह है स्कोर छः के नुकसान पे। सिक्सटी एट ओवर्स का खेल जो है वो अब हो चुका है पूरा। एशेज़ की बात की जाए तो वहाँ का स्कोर हम बोल के ही आपको बता दिया करेंगे अभी, क्योंकि इंडिया का मैच भी चल रहा है और पाकिस्तान का मैच भी चल रहा है और श्रीलंका का मैच भी चल रहा है। थोड़ी कन्फ्यूजन हो जाएगी और हम ऑस्ट्रेलिया वाला स्कोर कार्ड भी बोर्ड के ऊपर लगा देंगे तो बाद में लगा देंगे, कोई मसले वाली बात नहीं है ऐसी। दो सौ का टारगेट दिया तो टीम श्रीलंका जो है वो जीत जाएगी ऐसा कहा जा रहा है। दोस्त अपनी प्रिडिक्शन करते हुए और हमें बताते हुए कि और दो सौ चौदह है छः के नुकसान पे। पिछहत्तर रन होते हुए टीम पाकिस्तान के तीन के नुकसान पे। हसीबुल्लाह ने अभी तक कोई चौका नहीं लगाया हुआ। कामरान गुलाम पंद्रह के स्कोर पे हैं। पिछहत्तर रन टीम पाकिस्तान तीन के नुकसान पे अब, लेकिन काफ़ी स्लो क्रिकेट खेलते हुए टीम पाकिस्तान ए जी बिल्कुल काफ़ी ज़्यादा जो है वो स्लो क्रिकेट खेलते हुए ये हमें अब दिखाई दे रही है। दो सौ चौदह है स्कोर छः के नुकसान पे। रमेश मेंडिस बाईस के स्कोर पे हैं और एक अहम रोल प्ले करते हुए अपनी टीम को आगे लेकर बढ़ने में रमेश मेंडिस। तो स्कोर दो सौ चौदह छः आउट। नसीम शाह बॉलिंग के सिलसिले को अब रखेंगे कंटिन्यू। यहाँ पर नसीम जिनके ओवर की ये पहली गेंद डाउन the leg side, ये गेंद जिसे लीव किया बैटर ने और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास डॉट के साथ। अब दो सौ चौदह चौदह है स्कोर छः के नुकसान पे। अब sixty eight point one over का खेल जो कि अब है पूरा।
एशिया कप के हवाले से दोस्त पूछ रहे हैं कि अब क्या सिचुएशन है। एशेज़ का टॉस जो है वो एशेज़ का टॉस देखते हैं कि किसने जीता है। जी बिल्कुल, इंग्लैंड की टीम ने टॉस को जीते हुए बॉलिंग करने का फैसला किया। एक ओवर चार गेंदों के बाद दस स्कोर टीम ऑस्ट्रेलिया बिना किसी विकेट के नुकसान पे। वेट, स्कोर अब दो सौ चौदह है छः के नुकसान पे। अड़सठ पॉइंट एक ओवर का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद, शॉर्ट पिच गेंद जिसे बिना किसी दिक्कत और परेशानी के बैटर ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास डॉट के साथ। अब आ, स्कोर दो सौ चौदह है छः के नुकसान पे। चल आशिफ ना करो। दो सौ चौदह पे छः आउट। पाकिस्तान की टीम की अगर बात की जाए तो पाकिस्तानी टीम को विकेट्स की तलाश, लेकिन अभी तक विकेट्स जो हैं वो नहीं मिल पा रही। एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद, शॉर्ट पिच गेंद, इस गेंद को रमेश मेंडिस ने लीव किया, लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। दो सौ चौदह पे छः आउट। और आपके कमेंट्स भी जो हैं वो हमारे पास अब आ रहे हैं, तो अपने कमेंट्स भी करिए और हमें बताइएगा कि किस टीम का पलड़ा भारी रहने वाला है, कितनी तारीख तक होगा ये मुकाबला। भाई कल तक जो है वो ये कंटिन्यू रहने वाला है और यहाँ पर कल के दिन ये वाला मुकाबला जो है वो ख़त्म होते हुए हमें दिखाई देगा फिर कल जाकर। स्कोर दो सौ चौदह है छः के नुकसान पे, छिहत्तर रन टीम पाकिस्तान के तीन के नुकसान पे। Right arm round the wicket again, short pitch again जिसे रमेश मेंडिस ने बैकफुट पर रहते हुए लेग साइड में खेला है। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। नई लाइव स्ट्रीम को एक सौ चौदह दोस्तों ने लाइक किया हुआ है, दिल से शुक्रिया आप सभी का वीडियो को लाइक करने के लिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। दो सौ चौदह पे छः आउट। यहाँ पर अब thanks for the information, काफ़ी बारिश हो रही है और इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं है, वरना टीवी में कोई बात नहीं, चलता है ऐसा। अभी हम जो है वो उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपके सामने लगाएंगे, लेकिन फ़िलहाल मसला ये है कि फ़िलहाल मसला ये है कि यहाँ पर अभी ज़्यादा मैचेस हो रहे तो एशेज़ का हम इसलिए कवर नहीं कर पाए। एक और शॉर्ट पिच गेंद जिसे बैकफुट पर रहते हुए बल्लेबाज ने मिड विकेट के एरिया में खेला है। शॉर्ट मिड विकेट की पोजीशन पर फील्डर अब तैनात, जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस। दो सौ चौदह है स्कोर छः के नुकसान पे। अब तो क्या लगता है कि टीम श्रीलंका कितने रन्स का टारगेट दे पाएगी पाकिस्तान को? ये पार्टनरशिप बहुत ही क्रूशल है। इसके बाद फिर बॉलर शुरू हो जाएंगे। इसके बाद अभी प्राबत जसूरिया को आना, फिर तोड़ोगे तुम। प्राबत जसूरिया जो है वो दोस्तों को अभी आना है बैटिंग करने के लिए।
दो सौ चौदह पे छः आउट। आसिफ अली को भेजें, आसिफ अली को भेजें, कहाँ पे भेजना है भाई? Left arm left arm round the wicket ये गेंद जिसे बैकफुट पर रहते हुए पॉइंट के एरिया में खेलते हुए सिंगल लेना चाहते थे ये प्लेयर, लेकिन नाकाम रहे। डॉट के साथ स्कोर है अब दो सौ चौदह छः के नुकसान पे। इस सेशन के अंदर जो विकेट्स हैं वो देखते हैं कि अब कैसी रहेगी। और एशिया कप का शेड्यूल आ चुका है दोस्तों, अभी अभी खबर आई है एशिया कप का शेड्यूल आ चुका है और एशिया कप का शेड्यूल हम आपके साथ अब शेयर कर देते हैं। तीस अगस्त को पहला मैच होगा एशिया कप का PAKISTAN और नेपाल का। बांग्लादेश और SRI LANKA का मैच इकतीस अगस्त को होगा। इंडिया और PAKISTAN का मैच दो सितंबर को होने वाला है। बांग्लादेश और अफगानिस्तान का मैच तीन सितंबर को होगा और चार सितंबर को इंडिया और नेपाल का मैच होगा, जिसके बाद पाँच सितंबर को SRI LANKA और अफगानिस्तान का मैच होने वाला है। तो ये है दोस्तों एशिया कप का इब्तदाई शेड्यूल, जिसके बाद फिर जो है वो ए वन बी टू और कह लीजिए कि बी वन बी टू इस तरह मैचेस जो हैं वो होने वाले हैं। A one A one A two के दरमियान मैच जो है वो दस तारीख को होने वाला है। ओवर की अगली गेंद डाउन the leg side, ये गेंद जिसे खेल दिया है लेग साइड में कोई भी रन जो है वो लेने का मौका अब, बल्कि एक रन को पूरा किया और दूसरे के लिए भी वापस आए। इस गेंद को फाइनल के एरिया में खेल दिया है और यहाँ पर दो रन के हिसाब के साथ अब और दो सौ चौदह छः के नुकसान पे मुकाबला अब आगे बढ़ते हुए और अच्छे तरीके से जो है वो दोस्तों आगे बढ़ते हुए टीम SRI LANKA के लिए SRI LANKA की टीम जो है वो आसानी के साथ रन को लगाते हुए अब हमें दिखाई दे रही है। ख़ास तौर पे ये जो प्लेयर हैं धनंजय डी सिल्वा, उनके क्या ही कहने। और यहाँ पर अब बाउंड्री को चेक किया जा रहा है कि ये चौका हुआ है या नहीं हुआ। तो दोस्तों चौका हो गया है, मुझे लग रहा है कि ये चौका हो गया है क्योंकि नसीम शाह जब इस गेंद को रोक रहे थे तो ये गेंद जो है वो बाउंड्री बाउंड्री उनका हाथ जब गेंद के साथ टकरा रहा था तो पाँव जो है वो बाउंड्री के साथ टच कर गया था, तो इसलिए अब जो है वो चौका हो गया है। ये चौके की मदद से अब स्कोर की बात की जाए तो स्कोर दो सौ अठारह है छः के नुकसान पे। और दूसरी तरफ PAKISTAN की टीम ने अपनी चौथी विकेट को लूज़ कर दिया सतहत्तर के स्कोर पर स्टंप आउट होते हुए प्लेयर अब कामरान गुलाम। सतहत्तर पर चार विकेटें गिर चुकी हैं PAKISTAN ए की। PAKISTAN ए की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ना नाकाबले जो है वो कह लीजिए कि यहाँ पर यकीन <laughs> यकीन खराब वे में जो है वो नाकाबले यकीन परफॉर्मेंस रहते हुए टीम PAKISTAN की। और अब दो सौ अठारह छः के नुकसान पे।
तो धनंजय डी सिल्वा जो है वो दोस्तों एक बार फिर से अपनी सेंचुरी की तरफ बढ़ते हुए, जिन्होंने इस ओवर की अगली गेंद को बैकफुट पर रहते हुए स्क्वायर लेग एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा किया है और दूसरे के लिए भी वापस कमाल रनिंग बिटवीन the wickets करते हुए इकहत्तर रन की ये लीड, और लीड जो है वो अब अच्छे तरीके से आगे बढ़ते हुए दोस्तों, बहुत ही उम्दा तरीके से आगे बढ़ाते हुए इस लीड को टीम श्रीलंका के ये प्लेयर्स। और अब श्रीलंका की अगर बात की जाए तो उनके चांसेस जो हैं वो अब बढ़ते हुए लगातार हर एक सिंगल रन के साथ। चौथी इनिंग्स के अंदर डेढ़ सौ के ऊपर जो भी स्कोर होगा वो पाकिस्तान के लिए फिर बहुत मुश्किल रहने वाला है। ऑफ स्टंप के बाहर की ये गेंद जिसे संभलते हुए कवर्स के एरिया में खेला है, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका अब मौजूद नहीं है। डॉट के साथ स्कोर दो सौ बीस है छः के नुकसान पे, दो सौ बीस है स्कोर छः के नुकसान पे। डाउन the leg side ये गेंद जिसे बैकफुट पर जाकर खेल दिया है लेग साइड में, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। स्कोर दो सौ बीस है छः के नुकसान। तो दोस्तों धनंजय डी सिल्वा एक अच्छी इनिंग्स खेलते हुए अपनी टीम के लिए बेहतरीन जो है वो बल्लेबाजी करते हुए अपनी टीम को आगे लेकर बढ़ते हुए इकहत्तर रन की जो है वो अब लीड हो चुकी है। और ये पार्टनरशिप पार्टनरशिप अगर हम आपको बता दें तो यहाँ पर अब जो है वो अच्छी खासी लगते हुए। दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया का स्कोर तीन ओवर्स और तीन गेंदों के बाद ग्यारह है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। पैंतालीस रन की ये पार्टनरशिप दरमियान एक आउटस्टैंडिंग पार्टनरशिप लगते हुए, और पाकिस्तान की टीम ने जो है वो इब्तदाई विकेट्स को जल्दी अपने नाम किया और दूसरे इसके बाद जो है वो फिर पाकिस्तानी टीम विकेट्स लेने में अब तक हमें नाकाम दिखाई दे रही है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए हमें दिखाई दे रही है विकेट्स लेने में। दो सौ बीस स्कोर छः के नुकसान पे सत्तर का खेल जो कि अब हो, पूरा हो चुका है। पाकिस्तान ए की टीम अठहत्तर पर पाँच आउट हो चुकी है। लो जी, हसीबुल्ला भी आउट होते हुए अब क्या ही कहने। पाकिस्तान ए जो है वो अब down and out India A के ख़िलाफ़। लेकिन उस मैच के बाद भी आपको बताता चलूँ कि यहाँ पर हालात कुछ यूँ रहेंगे कि जो पाकिस्तान की टीम है वो सेमीफाइनल खेलेगी और इंडिया की टीम भी सेमीफाइनल खेलेगी। <coughs> जी बिल्कुल दोस्तों, PAKISTAN की टीम हारेगी तो PAKISTAN का मैच जो है वो SRI LANKA ए के साथ पड़ेगा सेमीफाइनल के अंदर, और इंडिया का मैच जो है वो नेपाल ए के साथ पड़ने वाला है। तो ये सूरत हाल रहेगी अब सेमीफाइनल की। इंडिया की घातक बॉलिंग, जी बिल्कुल बहुत ही शानदार किस्म की बॉलिंग जो है वो अब आ, हमें चलते हुए दिखाई दे रही है। दो सौ बीस स्कोर छः के नुकसान पे, सत्तर ओवर्स और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Two twenty for the loss of six wicket, seventy point one over का खेल जो कि अब होते हुए पूरा। यहाँ पर ओवर की है अगली गेंद, शॉर्ट पिच गेंद, इस गेंद को बल्लेबाज ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास और वाइड बॉल का सिग्नल दिया गया है अब अंपायर की तरफ से। वाइड बॉल जो है वो दोस्तों दी गई है। स्कोर अब दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे। दो विकेटें PAKISTAN की टीम को मिली हैं, छः छः जो है वो कह लीजिए कि यहाँ पर छः विकेटें मिली हैं पहले दो सेशंस के अंदर। तो कल आखिरी दिन है PAKISTAN और टीम PAKISTAN और टीम SRI LANKA के दरमियान होने वाले मुकाबले का। डाउन the leg side ये गेंद जिसे बैटर ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया है विकेट कीपर के पास डॉट के साथ। अब स्कोर है दो सौ इक्कीस छः के नुकसान पे, सत्तर ओवर्स और दो गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Which team is going to win this match, इस हवाले से दीजिएगा आप भी हमें बताओ। PAKISTAN की टीम जो है वो थोड़ा स्ट्रगल करते हुए अब इस मुकाबले में, और काफ़ी ज़्यादा जो है वो हमें एक तरह से कह लीजिए कि स्ट्रगल जो है वो करते हुए दिखाई दे रही है। स्कोर दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे। <clears throat> हाँ, दो सौ इक्कीस से स्कोर छः के नुकसान पे, सत्तर ओवर्स और दो गेंदों के बाद right arm round the wicket ये गेंद जिसे बिना किसी दिक्कत और परेशानी के बैटर ने खेल दिया है वापस बॉलर के पास एक और डॉट डिलीवरी। तो लगातार जो है वो दोस्तों यहाँ पर आउटस्टैंडिंग क्रिकेट जो है वो खेलते हुए हमें दिखाई दे रही है अब ये टीम, और दूसरी तरफ PAKISTAN की टीम जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए अब जो कि हमें दिखाई दे रही है। स्कोर दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे PAKISTAN एक ही टीम भी स्ट्रगल कर रही है और और दो सौ इक्कीस पे छः आउट। स्ट्राइक पे मौजूद हैं अब रमेश मेंडिस, बाईस के स्कोर पे हैं। पचास के आसपास की ये पार्टनरशिप होते हुए दोनों ही प्लेयर्स के दरमियान। डाउन the leg side ये गेंद इस गेंद को लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। डॉट के साथ दो सौ इक्कीस स्कोर छः के नुकसान पे। हाँ रितिका ऐसा ही है, कोई बात नहीं है, PAKISTAN की टीम बस ऐसी ही क्रिकेट खेलने वाली टीम है, इनका क्या ही कहा जाए। इस मैच के अंदर ख़राब खेल रहे हैं तो शायद अगला जो मुकाबला होगा वहाँ पर ये अच्छी क्रिकेट खेल रहे हैं तो कुछ पता नहीं है। और दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे सत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। कितने रन फाइटिंग टोटल होगा फोर्थ इनिंग्स में? डेढ़ सौ के ऊपर जो भी होगा वो फाइटिंग ही रहेगा। डेढ़ सौ से नीचे जो है वो मैं आपको थोड़ा मार्जिन जो है वो क्या लेके दे सकता हूँ, लेकिन ये है कि डेढ़ सौ से नीचे जो भी होगा वो आ, PAKISTAN की टीम के लिए मार्जिन होगा, लेकिन डेढ़ सौ से ऊपर जितने भी स्कोर होंगे वो फाइटिंग ही होंगे और क्या लेके विनिंग भी हो सकते हैं। और दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे अब सेवेंटी पॉइंट फाइव ओवर्स का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Sri Lanka lead by seventy two runs. Dhananjay ने साठ बनाए हुए हैं और रमेश मेंडिस ने बाईस बनाए हुए हैं। छप्पन गेंदों का किया हुआ है सामना। दो सौ इक्कीस पे छः आउट। ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, नसीम की गेंद को कवर्स के एरिया में खेला है, अनदर डॉट डिलीवरी। यहाँ पर अगर बात की जाए तो बात की जाए तो दूसरी तरफ सत्तासी रन है टीम PAKISTAN ए पाँच के नुकसान पे, और PAKISTAN ए की टीम जो है वो अब बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करते हुए <laughs> PAKISTAN की टीम हारेगी तो PAKISTAN का जो क्या लेके मुकाबला होगा सेमीफाइनल के अंदर वो SRI LANKA के साथ होने वाला है। नुमान ने अच्छी बॉलिंग की हुई है और उन्होंने तीन विकेटों को अपने नाम किया हुआ है, लेकिन स्पिन बॉलर्स को जो है वो काफ़ी बढ़िया तरीके से खेल रही है टीम। स्कोर दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे। धनंजय साठ के स्कोर पर सतासी गेंदों का किया हुआ सामना। रमेश मेंडिस बाईस के स्कोर पर मौजूद है। यहाँ पर रमेश मेंडिस ने ओवर खेली गेंद को जोरदार तरीके से खेल दिया है। वापस बॉलर के पास कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। स्कोर दो सौ इक्कीस से छः के नुकसान पे। इकहत्तर ओवर्स और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा।
विकेट जो है वो बैटिंग के लिए इस वक्त बहुत ही अच्छी दिखाई दे रही है, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो है वो ये विकेट हमें इस वक्त दिखाई दे रही है बल्लेबाजी के लिए, और बैटर्स को कोई किसी किस्म की मुश्किलात का जो है वो कह लीजिए कि यहाँ पर अब सामना नहीं। विकेट विकेट ये गेंद जिसे मिड ऑन के एरिया में खेला है, अच्छी फील्डिंग मिड विकेट के फील्डर की तरफ से जिन्होंने डाइव करते हुए इस गेंद को रोका है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। PAKISTAN लंका का टेस्ट मैच का डे और कितने बजे होंगे हैं? हाँ जी, एक दिन इसके बाद अभी और बचा हुआ है। और आज के इस दिन के अंदर बकिया ओवर्स की अगर बात की जाए तो आज के इस दिन के अंदर भी उस मैच में जो ओवर्स अब बचे हुए हैं वो हैं तीस, और PAKISTAN की टीम SRI LANKA को ऑल आउट करने की कोशिश में अब देखते हैं कि कामयाब हो पाएगी या नहीं हो पाएगी, क्योंकि पिछले कुछ टाइम से PAKISTAN की टीम जो है वो हमें थोड़ा सा स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रही है और विकेट्स जो है वो लेने में नाकाम दिखाई दे रही है। बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को धनंजय ने खेला है, लेग साइड में कोई भी रन लेने का मौका नहीं है। धनंजय डिसिल्वा PAKISTAN के खिलाफ बहुत ही अच्छी क्रिकेट खेलते हैं, हमने ये चीज़ें पहले भी देखी हुई हैं। और इनकी ओवरऑल जो एवरेज है वो चालीस की है, लेकिन PAKISTAN के खिलाफ इनकी एवरेज बढ़ते हुए पचहत्तर की हो जाती है। एक बार फिर से ओवर के लिए गेंद को उठा दिया है एक्स्ट्रा कवर के एरिया में एक खूबसूरत चौके के लिए, और brilliant shot by Dhananjaya de Silva, जिन्होंने इस गेंद को अपनी क्रीज से बाहर निकलकर एक्स्ट्रा कवर के फील्डर के सर के ऊपर से उठाते हुए दे मारा है एक लाजवाब बेहतरीन चौका। Beautifully played by Dhananjaya de Silva. और दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मैच की अगर बात की जाए तो वहाँ पर अब जो सिचुएशन है वो ये है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम सोलह के स्कोर पर एक विकेट को लूज़ कर चुकी है। स्टुअर्ट ब्रॉड एक विकेट लेने में कामयाब हो गए हैं और अब उस्मान ख्वाजा आउट हो चुके हैं स्टुअर्ट ब्रॉड की गेंद के ऊपर। पाँच ओवर्स के अंदर सोलह रन है एक के नुकसान पे। Australia with the early wicket और स्टुअर्ट ब्रॉड अब पाँच सौ निन्यानवे विकेटें हो चुकी हैं दोस्तों स्टुअर्ट ब्रॉड की टेस्ट मैच क्रिकेट के अंदर, and he only need one wicket for his five hundred six hundred माफ़ कीजिएगा। दो सौ पच्चीस स्कोर छः के नुकसान पे। नसीम शाह नसीम शाह बॉलिंग कंटिन्यू रखते हुए हमें दिखाई देंगे अब यहाँ पर नसीम जिनके ओवर की ये पहली गेंद, इस गेंद को पुल करते हुए खेल दिया है स्क्वायर लेग के एरिया में। फील्डर की एक और बेहतरीन एफर्ट बाउंड्री लाइन पर, जिन्होंने डाइव करते हुए इस गेंद को रोकते हुए बचाया है चौका। दो रन आएंगे इस गेंद के ऊपर। Brilliant effort by the fielder. और दूसरी तरफ मोहम्मद हारिस चौका लगाते हुए चौदह के स्कोर पे पचानवे रन है टीम PAKISTAN पाँच के नुकसान पे। हारिस के बल्ले से निकल, और माफ़ कीजिएगा, सो हाँ जी हारिस के बल्ले से चौका निकला है, जबकि टीम SRI LANKA के जो रमेश मेंडिस हैं वो चौबीस के स्कोर पर मौजूद हैं।
PAKISTAN की टीम वो जो है वो अब बॉलिंग में तब्दीली करने की ज़रूरत है। नई गेंद मिलने में आठ ओवर्स अभी बचे हुए हैं और यहाँ पर देखते हैं कि नई गेंद आने तक PAKISTAN की टीम जो है वो यहाँ पर सर्वाइव मतलब रन्स को जो है वो कितना ज़्यादा देती है, क्योंकि रन्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा लीक करते हुए दिखाई दे रही है। ओवर की अगली गेंद एक बार फिर से <clears throat> ये गेंद जिसे बल्लेबाज ने लीव किया और जाने दिया विकेट कीपर के पास, डाउन the leg side ये गेंद थी। और दूसरी तरफ नेपाल ने यू ए ई की टीम को तीन विकेट से हरा दिया है। दो सौ सत्ताईस है स्कोर छः के नुकसान पे, बहत्तर ओवर्स और दो गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। PAKISTAN जीतेगा इस मैच को ऐसा कहा जा रहा है दोस्त की तरफ से। भाई फर्स्ट ऑफ ऑल तो इस पार्टनरशिप को ब्रेक करना होगा अगर इस मैच के अंदर बने रहना चाहती है टीम PAKISTAN तो, because they are struggling a lot. यहाँ पर अब नसीम शाह नसीम शाह हमें नाकाम दिखाई देते हुए विकेट लेने में, जिनके ओवर की अगली गेंद एक बार फिर से डाउन the leg side ये गेंद अपनी लाइन और लेंथ को जो है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं रख पा रहे हैं नसीम शाह। यहाँ पर यकीनी तौर पर अब ऐसा किया जा सकता है कि उनको बॉलिंग से उतारते हुए उनकी जगह पर किसी और बॉलर को बॉलिंग के लिए लाया जा सकता है। दो सौ सत्ताईस स्कोर छः के नुकसान पे बहत्तर ओवर्स और तीन गेंदों के बाद डाउन the leg side ये गेंद थी और अब शाहीन आफरीदी को बॉलिंग के लिए लाया जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको बताते चले कि हम इससे पहले जो है वो आपको बताते चले कि यहाँ पर स्पिन बॉलर्स बॉलिंग करवाते हुए हमें दिखाई दे सकते हैं नई गेंद आने तक, क्योंकि अभी साढ़े सात ओवर्स का खेल बाकी है नई गेंद मिलने में। ओवर की है अगली गेंद down the leg side once again ये गेंद नसीम यकीनी तौर पर हमें थके हुए दिखाई दे रहे हैं दोस्तों इस वक्त। क्या है ठीक लग गया। दो सौ सत्ताईस स्कोर छः के नुकसान पे, दो सौ सत्ताईस पे छः आउट, बहत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Right arm over the wicket ये गेंद जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, इस गेंद को कवर्स के एरिया में खेला है। एक और डॉट डिलीवरी, डॉट के साथ स्कोर अब दो सौ सत्ताईस से छह के नुकसान पे। एंड PAKISTAN PAKISTAN ए पिचानवे पे छः आउट हो चुके हैं। मुबशिर खान की जगह पर कोई और ही प्लेयर शो हो रहा है अब।
तो दोस्तों स्कोर अब रहते हुए यहाँ पर दो सौ सत्ताईस छः के नुकसान पे बहत्तर ओवर्स और पाँच गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। इस सेशन की शुरुआत जो है वो टीम श्रीलंका के लिए अभी तक बहुत ही अच्छी हुई है। एक और अच्छी गेंद इस दफ़ा फाइनली एक अच्छी गेंद जो है वो हमें देखने को मिली है। इस गेंद को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा किया। जो गे, गेंद जो है वो दोस्तों शॉर्ट लेग के फील्डर के बिल्कुल पास से होते हुए गई और आउट होते होते बच गए हैं ये प्लेयर, अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। अभी मन अभी वर्मा गलत लैंग्वेज नहीं यार, ऐसा ना किया करें आप। ओम मिश्रा आप भी इस बात को छोड़ दें। राजीव आप भी गलत लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्यों भाई इस किस्म की गलत लैंग्वेज का इस्तेमाल कर रहे हैं आप सभी? ना करें ऐसा, ना करें। लास्ट वार्निंग है Rajeev and Om Mishra, don't use this kind of language. Score अब दो सौ दो सौ निन्यानवे छः के नुकसान पे। दूसरी तरफ पाकिस्तान ए निन्यानवे के स्कोर पर छः आउट हो चुके हैं। भाई मॉड्स कहाँ पे गए हैं? मॉड्स है कोई मॉड? अगर कोई मॉड है तो चार हज़ार वाली लाइव स्ट्रीम के ऊपर चला जाए। खानज़ादा राजपूत भाई आप चार हज़ार वाली लाइव स्ट्रीम के ऊपर चले जाएं। दोस्तों बॉलिंग में तब्दीली करते हुए अब नुमान को बॉलिंग के लिए लाया गया है। नुमान आगा सलमान को जो है वो बॉलिंग से हटा दिया गया है और नोमैन को जो है वो बॉलिंग के लिए लाया गया है। और देखते हैं कि नुमान जो है वो किस किस्म की बॉलिंग करने वाले हैं। Noman is the bowler. यहाँ पर अब यहाँ पर अब क्या लेके सामना करेंगे उनका धनंजय डी सिल्वा चौंसठ के स्कोर पर जो कि मौजूद हैं। विकेट विकेट ये गेंद इस गेंद को लेग साइड में खेलने की कोशिश में थी ये देर, लेकिन नाकाम रहे डॉट के डॉट के साथ। अब स्कोर दो सौ उनतीस छः के नुकसान पे। एक सौ रन को फाइनली क्रॉस करते हुए पाकिस्तान एक ही टीम इंडिया के खिलाफ छः विकेट के नुकसान पे। धनंजय डी सिल्वा चौंसठ के स्कोर पर हैं अब मौजूद, चौरानवे गेंदों का किया हुआ है सामना। भाई दो तीन मॉड्स के अलावा सब सुस्त हैं, लेकिन है कौन यहाँ पे? <laughs> दो तीन ही यहाँ पर मौजूद है, तो वही काम करेंगे ना फिर। ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को खेल दिया है आउटसाइड, ऑफ साइड में कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। Where is the covering of England versus Australia match, Shayan भाई पूछते हुए। भाई जैसे ही पाकिस्तान और uh, पाकिस्तान और यहाँ पर श्रीलंका का मैच ख़त्म होगा तो हम उस मैच की तरफ बढ़ जाएंगे, सो don't worry. एक स्लिप एक शॉट लेग के साथ ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को बैकफुट पर जाकर पंच करते हुए कवर्स के एरिया में खेला है। ऑस्ट्रेलिया इक्कीस पे एक आउट है छः ओवर्स और एक गेंद के बाद। डेविड वार्नर बारह और मार्नस लबुशैन पाँच के स्कोर पे हैं अब।
दो सौ उनतीस पे छः आउट, एक स्लिप एक लेग शॉर्ट लेग के साथ। ओवर की अगली गेंद को फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास, एक और डॉट डिलीवरी। दो सौ उनतीस पे छः आउट। तिहत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। बालदेव बालदेव प्रसाद भाई बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी। और हमारी तो कोशिश होती है कि मैक्सिमम मैचेस जो हैं वो आपके साथ लेकर आएँ। स्कोर दो सौ तीस से छः के नुकसान पे, तिहत्तर ओवर्स और पाँच गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Sri Lanka lead by eighty one run. Dhananjay ने पैंसठ बनाए हुए, रमेश मेंडिस ने छब्बीस बना रखे हैं। नुमान ने इक्कीस ओवर्स और पाँच गेंदों के ऊपर साठ रन देकर तीन विकेटों को किया हुआ है अब तक अपने नाम। एंड इक्यासी रन की ये जो लीड है ये अभी तो इतनी मुश्किलात का सबब नहीं है टीम PAKISTAN के लिए, लेकिन अगले आने वाले टाइम के अंदर काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सबब बन सकती है। आपको क्या लगता है कि PAKISTAN को कितने रन का टारगेट मिलने वाला है? बैकफुट पर जाकर इस गेंद को पंच करते हुए कवर्स के एरिया में खेला है, एक रन का इजाफा। बहुत ही शानदार किस्म की जो है वो बैटिंग कंडीशंस इस वक्त जो कि हमें बने हुए दिखाई दे रही हैं। बहुत ही बढ़िया जो है वो कह लीजिए कि बैटिंग कंडीशंस इस वक्त मौजूद हमें दिखाई दे रही हैं। दो सौ इकतीस से स्कोर छः के नुकसान पे, चौहत्तर का खेल अब हो चुका है पूरा। Kashif, go downstairs. I reckon Pakistan team has uh, not strengthened their clutches after one hundred for four and one hundred fifty for six. Yes, you are absolutely right. दो सौ इकतीस स्कोर छः के नुकसान पे, चौहत्तर का खेल अब हो चुका है पूरा। Sri Lanka lead by eighty two runs. Abrar Ahmed आ चुके हैं एक एंड से बॉलिंग के लिए, एक एंड से अबरार अहमद और एक एंड से जो है वो नुमान बॉलिंग के लिए आ चुके हैं। और अब देखते हैं कि किस किस्म की बॉलिंग की जाती है अबरार की तरफ से। अबरार विकेट लेने में नाकाम दिखाई दिए हमें और अबरार एक ही विकेट लेने में अभी तक कामयाब हुए हैं। बिल्कुल भी टर्न इतनी ज़्यादा जो है वो देखने को नहीं मिल रही है। टारगेट एक सौ बहत्तर रन के आसपास का हो सकता है, ऐसा कहा जा रहा है। चलिए देखते हैं कि टारगेट कितने रन का रहने वाला है। अब बैकफुट पर जाकर ओवर के लिए गेंद को पंच करते हुए पॉइंट के एरिया में खेल दिया है। अच्छा ये शॉट, एक रन का इजाफा और दूसरे के लिए भी वापस। बहुत ही उम्दा रनिंग बिटवीन the wickets. तो टारगेट के हवाले से ये चीज़ कही जा रही है कि टारगेट जो है वो एक सौ बहत्तर के आसपास का हो सकता है। Let's see ये क्या बनने वाला है। अनवर खान के पीके दो सौ तैंतीस स्कोर छः के नुकसान पे। नितिन शर्मा भाई, आप इस मैच के बारे में अगर बात कर सकते हैं तो ये आपके लिए एक अच्छी चीज़ रहेगी। पता नहीं क्यों विद आउट, यानी कि जिन मैचेस की कोई ज़रूरत भी नहीं है, आ, मतलब जो हुए भी नहीं है अभी और अभी कह लें कि महीनों बाद जाकर होनी है, आप लोग उन मैचेस को डिस्कस कर रहे हैं। जब वो मैच होगा तो देखी जाएगी भाई। दो सौ तैंतीस स्कोर छः के नुकसान पे, एक सौ सात रन हैं टीम पाकिस्तान ए छः के नुकसान पे। अब कासिम अकरम चौदह के स्कोर पर जो कि अब मौजूद हैं। यहाँ पर रमेश मंडस जो हैं वो अब स्ट्राइक पे मौजूद हैं और विकेट बिल्कुल पिंडी जैसी विकेट तो मुझे लग रही है फ़िलहाल। <laughs> कोई किसी किस्म की टर्न एंड बाउंस इतनी ज़्यादा देखने को नहीं मिल रही है। भाई एशेज़ की स्ट्रीमिंग करोगे? हाँ जी भाई, जैसे ये मैच ख़त्म होगा तो। फजल खान बोल बोलते हुए कि जवाब नहीं देते। हाँ जी भाई, सवाल क्या है आपका जो हम जवाब दें? ओवर की अगली गेंद को खेल दिया है बल्लेबाज ने ऑफ साइड में कवर्स की पोजीशन पे अब फील्डर तैनात, जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस डॉट के साथ स्कोर दो सौ तैंतीस छः के नुकसान पे। यहाँ पर अबरार जिनकी ओवर की अगली गेंद फ्लाइटेड ये गेंद जिसे खेल दिया है लेग साइड में एक और डॉट डिलीवरी। सुरेश भाई बोलते हुए कि यहाँ पर एक सौ चौंतीस रन पाकिस्तान की टीम को टारगेट मिलेगा और चार विकेट से टीम पाकिस्तान जीत जाएगी। भाई फिलहाल तो विकेट आने की कोई बात नहीं लग रही है हमें। Well hundred loading for De Silva and पचहत्तर loading for Mendis, not now happy. चलिए ये आपने अपनी प्रेडिक्शन जो कि दे दी है इस मैच के हवाले से, ठीक हो गया भाई। आठ ओवर्स के अंदर तेईस रन बने इस सेशन ने और कोई भी विकेट नहीं गिरी हुई। पिछले सेशन के अंदर तीन विकेटें गिरी, उससे पिछले सेशन के अंदर तीन विकेटें गिरी और यहाँ पर अभी तक कोई भी विकेट जो है वो नहीं गिरी हुई है। और दूसरी तरफ एशेज़ के मैच की अगर बात की जाए तो आपको बताते चले कि इकतीस पर एक आउट है टीम ऑस्ट्रेलिया, लबुशैन सात, डेविड वार्नर पंद्रह के स्कोर पर जो है वो अब मौजूद है। नोमान एंड अबरार। नई गेंद मिलेगी पाँच ओवर्स के बाद और यहाँ पर नई गेंद जो है वो दोस्तों मिलेगी तो उसके बाद देखते हैं कि पाकिस्तान की टीम को कोई विकेट मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी। नहीं भाई राना भाई, मैं किसी का भाई नहीं हूँ, मैं सिर्फ काशिफ अली का भाई हूँ, सब जो होता है, और मुझे और कोई भी नहीं जानता। यूट्यूब मतलब यूट्यूब के साथ ऊपर जो है वो मेरा इतने ज़्यादा लोगों के साथ कोई ताल्लुक नहीं, थोड़े बहुत लोगों के साथ। दो सौ तैंतीस स्कोर छः के नुकसान पे, पचहत्तर का खेल अब हो चुका है पूरा। आप सभी हमारी फैमिली हैं और आप सभी हमारे साथ आकर हमारी सपोर्ट करते हैं। Why Shaheen is not bowling, he will bowl with new ball. Score of Pakistan and India emerging Asia Cup भाई आपके सामने लगा हुआ है सहयोग, एक सौ नौ पे छः आउट है पाकिस्तान। ये है अभी तक स्कोर की सिचुएशन।
चौरासी रन की लीड जो कि हो चुकी है अब। धनंजय ने पैंसठ बनाए हुए अट्ठानवे गेंदों का किया हुआ सामना। रमेश मेंडिस ने उनतीस बनाए हुए सत्तर गेंदों का किया हुआ सामना। और यहाँ पर इस गेंद को फाइनल लेग एरिया में खेलने की कोशिश में थी ये प्लेयर धनंजय डी सिल्वा, नाकाम रहे और गेंद उनके पैड्स पे टकराते हुए कवर्स के एरिया में गई है। कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। Spin is not up to the mark, that's why they are struggling, you can say that. लेकिन ये कि जो विकेटें मिली हुई हैं वो स्पिन बॉलर्स को ही मिली हुई हैं, छः की छः। एक बार फिर से डाउन the leg side ये गेंद ऑन पैड, ये गेंद इस गेंद को अपने पैड के साथ ही ऑफ साइड में खेला है। कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि ये विकेट जो है वो गॉल की विकेट है, क्योंकि गॉल के ऊपर तो ऐसा होता है कि यहाँ पर आपको बता दें हम कि सिचुएशन जो है वो दोस्तों कुछ यूँ रहती है कि गेंद जो है वो चौथे दिन के अंदर बहुत ज़्यादा टर्न एंड बाउंस होती है, लेकिन यहाँ पर तो बिल्कुल भी गेंद इतनी ज़्यादा टर्न नहीं हो रही, या फिर शायद कि पाकिस्तानी बॉलर्स कर नहीं पा रहे गेंद को टर्न। यहाँ पर अब Noman left arm left arm over the wicket अब बॉलिंग करते हुए <coughs> अपनी स्ट्रैटेजी को जो है वो चेंज किया गया है और इस गेंद को जो है वो पैड के साथ ही खेल दिया। फजल खान भाई शुक्रिया आपका। स्कोर है दो सौ तैंतीस छः के नुकसान पे, पिचहत्तर ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। रमेश पंडित उनतीस के स्कोर पर सत्तर गेंदों का किया हुआ सामना। धनंजय ने पैंसठ बनाए हुए एक सौ एक गेंद का किया हुआ है अब तक उन्होंने सामना। यहाँ पर एक बार फिर से अपने पैड के साथ ही जो है वो इस गेंद को खेल दिया है। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। दो सौ तैंतीस स्कोर छः के नुकसान पे, पिचहत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर धनंजय डी सिल्वा ने पैंसठ बनाए हुए एक सौ दो गेंदों का किया हुआ है सामना। और इसके साथ साथ अगर बात की जाए तो यहाँ पर रमेश मेंडिस ने उनतीस बनाए हुए सत्तर गेंदों का किया हुआ है सामना। वो की है गेंद एक बार फिर से पैड्स पर, ये गेंद इस गेंद को अपने पैड के साथ ही खेल दिया वापस। एशेज कवर करो सीमा, आ, करेंगे हम एशेज, टेंशन ना लें आप, बिल्कुल भी चिंतित ना हो आप, एशेज भी करेंगे हम। <coughs> इस दिन की अगर बात कर लेते तो दिन के अंदर अब बहत्तर ओवर्स का खेल हो चुका है, दो सौ उन्नीस रन बन चुके हैं। आज के इस दिन का खेल अब पूरा होने वाला है कुछ ही देर के अंदर, तो जैसे ये खेल पूरा होगा तो हम फिर एशेज़ के लिए बढ़ जाएंगे। एक विकेट की बात है, मुझे जहाँ तक लगता है एक विकेट गिरने से ही जो है वो यहाँ पर होगा कुछ कि फिर वापसी करने का रास्ता जो है वो खुल सकता है टीम पाकिस्तान के लिए। आफ्टर वन विकेट बहरहाल अब देखते हैं कि उनको वो विकेट मिल पाएगी नहीं मिल पाएगी। एक सौ दस पे छः विकेटें गिर चुकी हैं दूसरी तरफ टीम पाकिस्तान की, और पाकिस्तान की टीम एक सौ दस पे छः विकेटें गिरते हुए और स्ट्रगल करते हुए इंडिया के खिलाफ। पार्टनरशिप पचास के ऊपर की हो चुकी है अब।
जी बिल्कुल, there is so much time remaining in Ashes, but this match now become interesting, so you should cover this match. Yes, I also think that कि इस मैच को ही जो है वो हमें अब कवर पहले करना चाहिए और उसके बाद जो है वो हमें दूसरे मैच की तरफ जो है वो बढ़ना चाहिए। सही बोले आप तो सीपा जी। दो सौ तैंतीस है स्कोर, छः के नुकसान पे। अब छिहत्तर का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। एक स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद, विकेट विकेट ये गेंद जिसे संभलते हुए बैटर ने बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। It's about one wicket और वो विकेट है धनंजय डी सिल्वा की। उस विकेट के गिरने की देर है, यहाँ पर चीज़ें उल्ट पुल्ट होते हुए हमें दिखाई देंगी फिर टीम श्रीलंका के लिए। एफर्ट पर जाकर ओवर के लिए इनको कट कर दिया है उम्दा तरीके से रमेश मेंडिस ने चौके के लिए। गेंद पुरानी हो चुकी है और बिल्कुल भी बॉलिंग में बॉलिंग जो है वो अच्छी नहीं कर पा रही टीम पाकिस्तान। नौ ओवर्स के बाद बत्तीस है स्कोर टीम ऑस्ट्रेलिया का एक के नुकसान पे और और एक सौ पंद्रह है स्कोर पाकिस्तान एक का छः के नुकसान पे इकतीस ओवर्स और तीन गेंदों के बाद। श्रीलंका का स्कोर दो सौ सैंतीस है छः के नुकसान। ये है अब तक की सिचुएशन। अबरार अहमद अपने आप से काफ़ी नाखुश दिखाई देते हुए और नई गेंद का वेट है मेरे हिसाब से, जब नई गेंद मिलेगी तो शायद नई गेंद के ख़िलाफ़ टीम जो श्रीलंका है वो थोड़ा स्ट्रगल करते हुए हमें दिखाई दे। इस मैच में मज़ा नहीं आ रहा तो फिर क्या करें भाई, बंद करके सो जाएं क्या? <laughs> मज़ा नहीं आ रहा तो फिर क्या हुआ? अब आप जिस कंट्री से हैं, आपकी टीम अगर नहीं अच्छा परफॉर्म कर पा रही कुछ टाइम तो बर्दाश्त करें, कोई नहीं, चलेगा। यही तो क्रिकेट होती है ना कि हर वक्त जो है वो चीज़ें एक जैसी नहीं रहती। यहाँ पर गुगली ये गेंद इस गेंद को स्वीप करने की कोशिश, अपील हुई है अबरार की तरफ से, लेकिन not out दिया गया है अब अंपायर की तरफ से। और अब देखते हैं कि पाकिस्तान की टीम रिव्यू के लिए जाती है या नहीं जाती। We have to wait and see कि यहाँ पर रिव्यू जो है वो लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। तो दोस्तों रिव्यू जो है वो ना लेने का फैसला किया गया है। ये गेंद जो कि गुगली गेंद थी और बल्ले के किनारे से टकराते हुए ये गेंद जो है वो हवा में रही, पैड्स पे टकराई, विकेट कीपर के पैड से टकराई और बाबर आजम शायद इस गेंद को कैच करने के लिए जाते, लेकिन विकेट कीपर के पैड्स पे ये गेंद टकराते हुए फिर बाबर आजम की पहुंच से दूर हो गई। बैकफुट पर जाकर ओवर की अगली गेंद को पंच करते हुए कवर्स के एरिया में खेला, मिसफील्डिंग हुई है शॉर्ट कवर के फील्डर की तरफ से, लेकिन कोई भी रन नहीं बना इस गेंद के ऊपर। एशेज नहीं दिखा सकते भाई, एशेज कैसे दिखा दें हम? एशेज तभी दिखाएंगे जब ये वाला मैच खत्म होगा।
एक फील्डर स्लिप पर है, एक फील्डर जो है वो अब कह लीजिए कि यहाँ पर शॉर्ट लेग की पोजीशन पर मौजूद। इस गेंद को जो कि पैड्स पर थी स्वीप कर दिया है बहुत ही उम्दा तरीके से। यहाँ पर रमेश मेंडिस के बल्ले से निकलते हुए एक और चौका, तो दो चौके लगते हुए इस ओवर के अंदर सतहत्तर के बाद दो सौ दो सौ इकतालीस स्कोर छह के नुकसान पे लीड बढ़ते हुए अब हो चुकी है बानवे रनों की। बहुत ही उम्दा लीड होते हुए टीम जो है वो अब श्रीलंका की यहाँ पर अब देखा जाए तो छियासठ रन की ये पार्टनरशिप लग चुकी है। एक बेहतरीन पार्टनरशिप जो है वो दोस्तों लगते हुए ऑफ सिक्सटी सिक्स। दूसरी तरफ एक सौ सत्रह है स्कोर टीम PAKISTAN छः के नुकसान पे। धनंजय ने छियासठ बनाए हुए एक सौ अट्ठाईस गेंदों का किया हुआ है सामना। ऑस्ट्रेलिया पैंतीस पे एक, PAKISTAN एक सौ सत्रह पे छः, SRI LANKA दो सौ इकतालीस पे छः। बहुत ही अच्छी क्रिकेट खेलते हुए छियासठ रन की, बल्कि सत्तर रन की I think की पार्टनरशिप, नहीं छियासठ रन की ही पार्टनरशिप जो है वो अब इन दोनों ही प्लेयर्स ने लगा दी अपनी टीम के लिए। शानदार तरीके से अपनी टीम को जो है वो आगे लेकर बढ़ते हुए। तो ये है अब तक की सिचुएशन, दो सौ इकतालीस स्कोर छः के नुकसान पे। आज के दिन कितने ओवर्स का खेल जो है वो बाकी है, ये सवाल आया है हमारे पास, तो आपको इसका जवाब भी दे देते हैं हम कि आज के इस दिन के अंदर पच्चीस ओवर्स का खेल अभी बाकी है। स्लॉग कर दिया इस गेंद को लेग साइड में, गेंद हवा में बाउंड्री लाइन की तरफ बढ़ते हुए ये गेंद एक और चौके के लिए धनंजय डी सिल्वा आसानी के साथ अब मूव करते हुए अपनी डबल सेंचुरी सेंचुरी की तरफ। इससे पहले भी जो है वो पहली इनिंग्स के अंदर वो सेंचुरी लगा चुके हैं और इस इनिंग्स के अंदर भी वो अब उनसठ के स्कोर पर जा चुके हैं। बहुत ही उम्दा क्रिकेट खेलते हुए धनंजय कमाल का चौका लगाते हुए स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए इस गेंद को बैकवर्ड स्क्वायर लेग की पोजीशन पर फील्डर थे, लेकिन वो रोकने में जो है वो नाकाम रहे। नसीम शाह पीछे मौजूद थे। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद डाउन the leg side, ये गेंद इस गेंद को बैकफुट पर जाकर लेग साइड में खेलने की कोशिश, लेकिन नाकाम। SRI LANKA में खेला जा रहा है इंडिया ए और PAKISTAN ए का मैच। मुबशिर खान सात के स्कोर पर, कासिम अकरम इक्कीस के स्कोर पर हैं उस मैच के अंदर। It's all about wickets at this moment for Pakistan. छियानवे रन की ये लीड होते हुए और एक अच्छी लीड होते हुए टीम SRI LANKA के लिए मैच को इंटरेस्टिंग बनाते हुए SRI LANKA. पहले ये मैच वन साइडेड दिखाई दे रहा था हमें, लेकिन अब टीम SRI LANKA जो है वो कहीं ना कहीं इस मैच के अंदर जो है वो अब कम बैक करते हुए हमें दिखाई दे रही है। आज के इस दिन के अंदर खेल पच्चीस ओवर्स का बचा हुआ है और मैच को शायद के यहाँ पर अब एक घंटा और पंद्रह मिनट के लिए या तो कंटिन्यू रखा जा सकता है या फिर एक घंटा और पैंतालीस मिनट के लिए कंटिन्यू रखा जा सकता है। एक स्लिप और एक शॉर्ट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद को बैकफुट पर रहते हुए धनंजय डी सिल्वा ने शॉर्ट लेग के फील्डर की तरफ ही खेला है। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। ड्रॉ तो नहीं होगा ये मैच। अरे सर पूछते हुए कैसे हैं आप? जी बिल्कुल मैं ठीक हूँ। जी बिल्कुल ड्रॉ जो है वो इस मुकाबले के अंदर आप अगर कहते हैं तो मुझे नहीं लग रहा कि ये मैच जो है वो ड्रॉ होने वाला है। नई गेंद दो ओवर्स और तीन गेंदों के बाद जाकर मिलेगी। बैकफुट बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया गया। Two forty six for the loss of six wickets. जी बिल्कुल, अगर सौ और रन बना लेती है टीम श्रीलंका तो फिर मैच बहुत ही अच्छा हो जाएगा। लगभग चौबीस ओवर्स का खेल जो है वो आज के इस दिन के अंदर भी और होना है बाकी। Twenty four overs to go now. Two forty six for the loss of six wicket. सतहत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। और अगली गेंद को रिवर्स स्वीप करते हुए खेल दिया है डीप थर्ड मैन के एरिया में। पीछे हैं साउद शकील, जब तक उन्होंने इस गेंद को पकड़ते हुए वापस किया है आसानी के साथ दो रन को पूरा करते हुए। Eighty percent chances of rain है। कहाँ पे? मैच के अंदर तो धूप निकली हुई है। और इसी तरह अगर बात की जाए तो मुझे नहीं लग रहा कि यहाँ पर बारिश। और दूसरी तरफ एक सौ पच्चीस का स्कोर टीम PAKISTAN छः के नुकसान पे। ओवर के लिए गेंद को रिवर्स स्वीप करते हुए फिर से खेल दिया है पॉइंट के एरिया में, और पॉइंट की पोजीशन पर कोई भी फील्डर नहीं था। सीधा पॉइंट के एरिया में ये गेंद जो है वो हवा में रहते हुए गई है अब, और कोई भी फील्डर नहीं था। रिवर्स स्वीप किया इस गेंद को। दो रन के इजाफे के साथ टीम श्रीलंका की लीड बढ़ते हुए अब एक सौ एक रन की। लाहौर में सुबह से बारिश हो रही है, लेकिन हमारे यहाँ तो बिल्कुल भी नहीं हो रही। दस रन आए इस ओवर के अंदर। तो नुमान अली इस ओवर के अंदर काफ़ी ज़्यादा महंगे साबित हुए। लेकिन मैच की अगर आप बात कर रहे हैं बारिश के चांसेस की, तो मैच के अंदर जो बारिश के कल के दिन के अंदर चांसेस बताए जा रहे हैं वो आपको हम बता देते हैं अब कितने हैं। तो दोस्तों कल के दिन के अंदर तीस से पैंतीस परसेंट बारिश के चांसेस हैं। Only thirty five percent rain chances in the match. एक सौ पच्चीस है स्कोर टीम PAKISTAN छः के नुकसान पे। दूसरी तरफ धनंजय सत्तर के स्कोर पर रमेश मेंडिस ने बयालीस बनाए हुए अठहत्तर गेंदों का किया हुआ है सामना। और अब बॉलिंग के लिए आ चुके हैं अबरार अहमद। तेईस ओवर्स का खेल आज के इस दिन के अंदर भी होना है बाकी। मोहम्मद असलम भाई फैसलाबाद से हैं हम आपके साथ। और के लिए गेंद को स्वीप करने की कोशिश, बड़ी अपील और आउट देते हुए अंपायर। इस दफा आउट दिया है रमेश मेंडिस को और यकीनन रिव्यू लेंगे रमेश मेंडिस, यकीनी तौर पर रिव्यू लेंगे और रिव्यू ले लिया है उन्होंने।
अंपायर ने थोड़ी सोच विचार की और आउट दिया रमेश मेंडिस को। रिव्यू लिया गया है और अब देखते हैं कि लक जो है वो किसका साथ देती है, किस्मत जो है वो किसका साथ देती है। क्या रमेश मेंडिस बच पाएंगे या नहीं बच पाएंगे? करीबी मामला है बहुत ज़्यादा। अगर ये गेंद बल्ले से नहीं टकराई तो फिर प्लेयर आउट है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये गेंद जो है वो I think के ग्लव्स के साथ टकरा गई है। देखते हैं अभी अल्ट्रा एज की मदद से सही पता चलेगा हमें, लेकिन लग यूँ रहा है कि ये गेंद जो है वो at the same time gloves से भी टकरा uh, गई है और बल्ला भी ज़मीन से टकराया है। तो देखते हैं अब अल्ट्रा एज आते हुए दोस्तों, और अल्ट्रा एज जो है वो अब हमें बताएगा कि क्या होने वाला है इस मुकाबले के अंदर। अब हाल it's time for ultra edge. बहुत ही करीबी मामला है दोस्तों। अल्ट्रा एज की मदद से देखा जा सकता है कि ये गेंद ग्लव्स के दूर है, ये गेंद बल्ले से दूर है और सीधा जाकर ये गेंद पैड्स पे टकराई है। जी बिल्कुल दोस्तों, विकेटों के बिल्कुल सामने ये गेंद जाकर पैड्स पे टकराई है। It's time for ball tracking. यहां पर pitching, pitching in line, impact in line and wicket setting. गेंद विकेटों को हिट करते हुए और पाकिस्तान की टीम को मिलते हुए एक बड़ी wicket. So that's a big wicket for team Pakistan. बड़ी मछली तो नहीं, लेकिन जो भी मछली है, मछली तो मछली है ना, उसका शिकार करते हुए यहाँ पर रमेश मेंडिस की एक अच्छी इनिंग्स पूरी हुई। तालियां होनी चाहिए इनके लिए। अपनी टीम को कुछ ना कुछ रिस्पेक्टेबल टोटल बनवाने में इन्होंने एक अहम रोल प्ले किया। पैंतालीस रन का best score test match cricket के अंदर था, लेकिन बयालीस रन बनाकर ये आउट हुए रमेश मेंडिस। स्कोर अब दो सौ इक्यावन, सात के नुकसान पे। विकेट की तलाश में लगे हुए थे अबरार अहमद, लगातार विकेट विकेट बॉलिंग कर रहे थे और फाइनली एक विकेट जो है वो दोस्तों अब लेने में कामयाब हुए हैं। ये दो सौ इक्यावन है स्कोर सात के नुकसान पे। और यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो है वो दोस्तों टीम की मीटिंग हमें देखने को मिल रही है। सारे के सारे प्लेयर्स बैठ कर पानी पी रहे हैं पाकिस्तान के। अबरार पाकिस्तान को एक क्रूशल विकेट दिलवाते हुए, अब बहुत ही क्रूशल विकेट दिलवाते हुए इस पार्टनरशिप को ब्रेक करते हुए सत्तर के ऊपर रन की ये पार्टनरशिप जो कि अब टूट चुकी है और पाकिस्तान के पास श्रीलंका को अब आउट करने का एक बेहतरीन मौका मौजूद रहने वाला है। देखते हैं कि अब वो ऐसा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। We have to wait and see कि क्या बनने वाला है। बहरहाल एक बहुत बड़ी विकेट जिसका इंतज़ार था टीम पाकिस्तान को वो मिलते हुए। दूसरी तरफ पाकिस्तान का स्कोर एक सौ चौंतीस है छः के नुकसान पे। कासिम अकरम छब्बीस और मुबशिर खान सत्रह के स्कोर पर। कासिम अकरम एक अच्छे ऑलराउंडर प्लेयर तैयार हो रहे हैं जो कि अगले आने वाले टाइम के अंदर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। पाकिस्तान ने एक सौ ग्यारह पर शायद या फिर इससे भी पहले अपनी छः विकेटों को लूज़ कर दिया था और उसके बाद अब पार्टनरशिप लगते हुए आउट हुए हैं दोस्तों। अभी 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 जो है वो आउट हुए हैं। यहाँ पर रमेश मेंडिस गेंद को स्वीप करने के लिए गए और आउट होकर गए पवेलियन की तरफ वापस। यहाँ पर अब आज के इस दिन के अंदर डेढ़ घंटे का खेल जो है वो और हो सकता है।
तो wicket for Pakistan, अब big wicket. Like and subscribe नहीं कर रहे आप सभी दोस्त, छः हज़ार दोस्त हैं और सात सौ लाइक्स किए हुए हैं। वीडियो के नीचे अंगूठे का ऊपर की तरफ निशान है, बिल्कुल फ्री में आप जो है वो वीडियो को लाइक करते हुए चैनल को सब्सक्राइब भी बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। यहाँ पर वीडियो के नीचे आपको जो है वो वाइट कलर का सब्सक्राइब का बटन देखने को मिलेगा। सिर्फ नब्बे सब्सक्राइबर्स की ज़रूरत है हमें छः लाख तिहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स तक जाने के लिए, सिर्फ और सिर्फ नब्बे। कम ऑन दोस्तों, आठ हज़ार के ऊपर दोस्त हमारे साथ हैं, नब्बे की ज़रूरत है हमें, बिल्कुल फ्री में ये काम कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मुझे अब दोबारा से ना कहना पड़े प्लीज़, thank you. दो सौ इक्यावन है स्कोर सात के नुकसान पे। यहाँ पर अब आज के बैटिंग के लिए जयसूर्या, जिन्होंने इस गुगली गेंद को फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। स्कोर दो सौ इक्यावन है सात के नुकसान पे। अठहत्तर ओवर्स और दो गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। दूसरी तरफ पाकिस्तान एक ही टीम जो है वो रिस्पेक्टेबल टोटल बनाने की कोशिश में। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद को क्योंकि टप्पा लेते हुए हल्की सी बाहर की तरफ निकली, खेल दिया है लॉन्ग ऑफ। मिड ऑफ के एरिया में कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। तो दोस्तों जयसूर्या स्ट्राइक पे हैं, जिन्होंने कदमों का सहारा लेकर इस गेंद को लॉफ्ट कर दिया है बॉलर के सर के ऊपर से चौके के लिए। जयसूर्या सरप्राइज करते हुए यहां पर और बदला लेने की कोशिश में, क्योंकि पाकिस्तान की टीम ने उनके खिलाफ काफी जो है वो तेज क्रिकेट खेली थी और अब जयसूर्या पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो दोस्तों तेज क्रिकेट खेलते हुए। दो सौ पचपन पे सात आउट। जी बिल्कुल, क्रिकेट विद मी हम आपको बता देंगे कि किस किस प्लेयर ने जो है वो अभी तक विकेट ली हुई है, ये हम आपको बता देंगे, सो don't worry. तो चौका हुआ है दोस्तों, दो सौ पचपन है स्कोर सात के नुकसान पे। अब यहाँ पर अठहत्तर ओवर्स और चार गेंदों का खेल हो चुका है पूरा। एक बार फिर से बॉलर आए, गेंद किया, ये गेंद जो कि ऑन पैड्स, इस गेंद को बैकफुट पर रहते हुए खेल दिया लेग साइड में, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। अबरार अहमद अपने ओवर की आखिरी गेंद के साथ आए, गेंद क्या अच्छा गेंद, गुगली ये गेंद, इस गेंद को संभलते हुए फिर से खेल दिया है वापस बॉलर के पास एक और डॉट डिलीवरी। तो स्कोर जो है वो दोस्तों अब रहते हुए यहाँ पर दो सौ पचपन सात के नुकसान पे। उन्यासी का खेल अब हो चुका है पूरा। नई गेंद मिलने में अब जो है वो एक ओवर का खेल बाकी है और देखते हैं कि नई गेंद के साथ क्या होता है। Sir Abrar Ahmed is a talented bowler, yes you are absolutely right. लगातार वो विकेट विकेट बॉलिंग करते हैं और एक अच्छे टैलेंटेड ये प्लेयर हैं। नुमान बिन्यामिन ने हमें कर लिया है join, welcome to the live as well, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और इसके अलावा जितने भी दोस्त हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपका। नई गेंद लेकर अब फोर्थ अंपायर जो है वो अपने अपनी जगह से बाहर आ चुके हैं नई गेंद लेने के बाद। पैड्स पे टकराते हुए ये गेंद फाइन लेग एरिया में गई, कोई भी रन नहीं आया। डॉट के साथ दो सौ पचपन है स्कोर, सात के नुकसान पे अब दो सौ पचपन पे सात आउट। जयसूर्या चार के स्कोर पर, धनंजय डी सिल्वा जो है वो सत्तर के स्कोर पर अब मौजूद। यहाँ पर डाउन the leg side ये गेंद, इस गेंद को बिना किसी दिक्कत के लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। सैंतालीस स्कोर टीम ऑस्ट्रेलिया का, एक के नुकसान पे बारह के बाद। अठहत्तर ओवर्स का खेल उस मुकाबले के अंदर भी अभी होना है बाकी। और सेकंड सेशन के अंदर जब एशेज़ का सेकंड सेशन शुरू हो जाएगा तो हम एशेज़ के मैच की तरफ भी बढ़ जाएंगे। Once again down the leg side ये गेंद जिसे बैकफुट पर रहते हुए स्क्वायर लेग एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर, करने की कोशिश में थे और सिंगल को पूरा कर भी लिया गया है। नई गेंद तीन गेंदों के बाद मिल जाएगी और देखते हैं कि पाकिस्तान की टीम नई गेंद लेती है या नहीं लेती। धनंजय डी सिल्वा एक एंड पे मौजूद हैं और उनकी जो कोशिश होगी वो ये होगी कि उनकी कोशिश जो है वो दोस्तों ये होगी कि यहाँ पर इस मैच के अंदर अपनी सेंचुरी को बनाएं। यहाँ पर अब उनके गेंद को बैकफुट पर जाकर मिड विकेट के एरिया में खेला है, कोई भी रन नहीं मिला। तो इस ओवर के अंदर अभी तक <clears throat> कोई भी रन नहीं आया हुआ। दो सौ पचपन पे सात out seventy nine point five overs के बाद। और सब्सक्राइबर्स की अगर बात की जाए तो छः लाख बहत्तर हज़ार नौ सौ पैंतालीस दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है। कदमों का सहारा लेकर इस गेंद को अपनी क्रीज से बाहर निकलकर धनंजय डी सिल्वा ने बॉलर के बिल्कुल पास से खेला है एक और चौके के लिए। लीड एक सौ दस रन की, तीन विकेटें अभी बाकी हैं। और यहाँ पर अगर बात की जाए तो शानदार तरीके से आगे बढ़ते हुए टीम श्रीलंका एक सौ दस रन की लीड एक सौ पचास के ऊपर जब चली जाएगी तो पाकिस्तान की टीम को बहुत ही मुश्किलात रह सकती हैं। इंडिया ए और पाकिस्तान ए का मैच कौन सी टीम जीतने वाली है? तो भाई मेरे इंडिया की टीम का पलड़ा जो है वो इस वक्त भारी है। एक सौ पैंतीस पे टीम पाकिस्तान ए ने अपनी छः विकेटों को लूज़ कर दिया है। लेकिन वहाँ पर अब जो आखिरी विकेट गिरी थी वो कब गिरी थी? हाँ जी, लास्ट विकेट गिरी थी उनतालीस रन पहले, सौ से पहले जो है वो छः विकेटें गिर गई थी। लेकिन उसके बाद अब थोड़ा सा जो है वो कम बैक करते हुए टीम। नई गेंद अब देखते हैं ली जाती है या नहीं ली जाती। अबरार अहमद के ओवर के बाद ही शायद नई गेंद ले ली जाएगी, क्योंकि अबरार नई गेंद के साथ भी बॉलिंग कर लेते हैं और नुमान जो है वो थोड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं अपने स्पेल के अंदर। हालांकि अठारह रन देते हुए इन्होंने तीन विकेटें ले ली थी, लेकिन उसके बाद हमें काफ़ी ज़्यादा जो है वो स्ट्रगल करते हुए दिखाई दे रहे हैं ये प्लेयर। अब तो दोस्तों नई गेंद मंगवा ली है, अब नई गेंद को जो है वो मंगवा लिया गया है और PAKISTAN की टीम ने नई गेंद ले ली है। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि PAKISTAN की टीम ने नई गेंद ले ली है। तो ये हैं खबरें दोस्तों नई गेंद के हवाले से कि PAKISTAN की टीम जो है वो नई गेंद ले चुकी है और देखते हैं कि इनके लिए नई गेंद कारगर रहने वाली है या नहीं। अबरार अहमद जो है वो दोस्तों उनको बॉलिंग से अब हटाया गया है और शाहीन आफरीदी जो है वो बॉलिंग के लिए आ चुके हैं और देखते हैं कि डेडली यॉर्कर्स वो लगा पाएंगे नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि अगर वो यॉर्कर्स नहीं लगा पाते तो फिर मुश्किलात जो है वो रहेंगी उनके लिए भी और उनकी टीम के लिए भी। So that's why he need to hit some kind of yorkers here. Abrar Ahmed जो है वो आ, क्या लेके यहाँ पर पिछला ओवर फेंकते हुए दिखाई दिए, जिन्होंने एक विकेट को किया अपने नाम और यहाँ पर अबरार ओवर करवाने ही वाले थे कि इस डिसीजन को जो है वो तब्दील किया और अबरार को बॉलिंग से हटा दिया गया। जी बिल्कुल, अबरार को बॉलिंग से हटाते हुए और उनकी जगह पर अब जो है वो शाहीन आफरीदी को बॉलिंग के लिए लाया गया है। हमें सिर्फ चाहिए अड़तालीस सब्सक्राइबर्स छः लाख तिहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स तक पहुंचने के लिए, ओनली फोर्टी एट। <clears throat> D S भाई बोलते हुए कि लिख के रख लो, PAKISTAN को दो सौ प्लस का टारगेट मिलेगा, PAKISTAN के लिए ज़रूर मुश्किल होगा। डी एस भाई लिख के क्यों रखूं मैं, ये कौन सा कोई तावीज़ है जो कि मैं लिख के रख लूँ? ठीक हो गया, आपने बोल दिया, अपनी राय का इजहार कर दिया, हमने मान लिया भाई, लिखने की क्या बात है। <laughs> और की अगली गेंद, पहली गेंद, इस गेंद को हवा में खेला और पॉइंट के फील्डर के बिल्कुल सामने जाकर गिरी ये गेंद। कोई भी रन इस गेंद के ऊपर नहीं आया। कुछ देर के लिए गेंद हवा में थी लेकिन पॉइंट के फील्डर के सामने जाकर गिरी ये गेंद। स्कोर दो सौ उनसठ है सात के नुकसान पे। अस्सी ओवर्स और एक गेंद का खेल अब हो चुका है पूरा। एक सौ साठ will be the target ऐसा कहा जा रहा है मुजफ्फर शेख की तरफ से। आप भी अपनी राय का इजहार करते हुए हमें बता सकते हैं कि कितने रन्स का ये टारगेट अब रहने वाला है। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद, यॉर्कर लेंथ गेंद और बोल्ड आउट होते होते बाल बाल बचे हैं प्लेयर। अच्छी गेंद थी ये शाहीन की। इस गेंद को बल्लेबाज ने जो है वो यहाँ पर अब क्या लेके <clears throat> covers के एरिया में खेलने की कोशिश की लेकिन बल्ले का इनसाइड एज लेते हुए गेंद फाइन लेग के एरिया में गई है। स्कोर दो सौ साठ है सात के नुकसान पे। नौ सौ लाइक्स कर दिए हुए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका पैंसठ सौ दोस्तों ने।
<clears throat> क्रिकेट विद मी बोलते हुए कि मैंने लिख दिया है श्रीलंका की टीम एक सौ साठ रन की लीड लेगी। चलिए आपने भी लिख लिया है, डी एस ने भी लिख लिया है, देखते हैं किसका लिखना जो है वो सही साबित होता है। अब अपनी प्रेडिक्शन लाजमी तौर पे करें और जिस बंदे की सही प्रेडिक्शन होगी उसको मेंशन किया जाएगा। शाहीन आफरीदी की ये गेंद ऑफ स्टंप के काफ़ी ज़्यादा बाहर की ये गेंद जिसे बल्लेबाज ने बिना किसी दिक्कत और परेशानी के लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया है विकेट कीपर के पास। वाइड बॉल का सिग्नल दो सौ इकसठ है स्कोर सात के नुकसान पर, लीड बढ़ते हुए एक सौ बारह रन की। एक सौ चालीस हो चुका है स्कोर दूसरी तरफ टीम PAKISTAN का छः के नुकसान पे। शाहीन आफरीदी जो कि दौड़ते हुए आए, गेंद किया ये गेंद जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को पॉइंट के एरिया में खेला है। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। स्कोर दो सौ इकसठ है सात के नुकसान पे। धनंजय अभी एक एंड पे मौजूद है और जिस तरह से हमें खेलते हुए दिखाई दिए थे यहाँ पर प्लेयर नाम है जिनका, जिस तरह से जो है वो दोस्तों हमें खेलते हुए दिखाई दिए थे प्लेयर नाम है जिनका साउद शकील, बिल्कुल वैसे ही क्रिकेट की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर धनंजय डी सिल्वा से टेलएंडर्स के साथ मिलकर। वो के गेंद जो कि शॉर्ट पिच गेंद, इस गेंद को पुल किया है चौके के लिए। जी हाँ, नई गेंद है और नई गेंद बहुत ही तेजी के साथ ट्रैवल करते हुए हमें अब दिखाई दे रही है। पुल किया इस गेंद को और स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए दे मारा है एक लाजवाब चौका। Beautifully played towards square leg area और इस चौके की मदद से स्कोर अब दो सौ पैंसठ है सात के नुकसान पे। Beautifully played towards leg side and दो सौ पैंसठ है स्कोर सात के नुकसान पे। अब एक सौ चवालीस टीम PAKISTAN छः के नुकसान पे चौका लगाया है PAKISTAN के बैटर मुबशिर ने। अठहत्तर के स्कोर पर धनंजय डी सिल्वा दो स्लिप के साथ ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को ऑन the up खेल दिया है लॉन्ग ऑफ के एरिया में एक और चौके के लिए। जी हाँ, दो गेंदे दो चौके। धनंजय डी सिल्वा बयासी के स्कोर पर अपनी सेंचुरी से सिर्फ और सिर्फ अठारह रन की दूरी पर। कमाल क्रिकेट खेलते हुए दोस्तों Dhananjay de Silva on the up इस गेंद को खेला था और दो चौके लगा दिए अब धनंजय डी सिल्वा ने। अच्छी तेज क्रिकेट खेलते हुए एक सौ बीस रन की लीड हो चुकी है। Two six nine for the loss of seven wickets.
यहाँ पर शाहीन की ये गेंद, आउटस्टैंडिंग डिलीवरी, बल्ले का आउटसाइड एज और ये गेंद विकेट कीपर के दस्तानों में। धनंजय डी सिल्वा को आउट करते हुए शाहीन आफरीदी और अपने दो चौकों का बदला लेते हुए यहां पर last laugh goes to Shaheen Afridi. What a wicket for team Pakistan. बहुत बड़ी विकेट को करते हुए अपने नाम शाहीन आफरीदी नई गेंद के साथ एक बार फिर से जादू करते हुए। कमाल की ये गेंद, आउट स्टंप के ऑफ स्टंप के बाहर की ये गेंद और बल्ले के आउटसाइड एज को छूते हुए गई विकेट कीपर के पास। सरफराज अहमद की तरफ से लिया गया एक आसान सा कैच और इस तरह टीम श्रीलंका अपनी एक बड़ी विकेट से हाथ धोते हुए। आउट होने वाले प्लेयर धनंजय डी सिल्वा बयासी रन बनाए, एक अच्छी इनिंग्स खेली और कुल मिलाकर इस मैच के अंदर उनके दो सौ रन हो गए, दो सौ चार रन बनाए और अभी भी हाईएस्ट स्कोरर जो हैं वो आ, क्या लेके साउद शकील दो सौ आठ रन बनाने के बाद। Two sixty nine for the loss of eight wickets, इक्यासी का खेल पूरा हो चुका है। एंड शाहीन आफरीदी जो कि नई गेंद के साथ डेडली रहते हुए इससे पहले भी और अब भी डेडली साबित होते हुए इस नई गेंद के साथ। एल बी डब्ल्यू आउट क्यों आ रहा है, किधर? क्योंकि आउट हो गया पाकिस्तान का प्लेयर तो इसलिए एल बी डब्ल्यू आउट लिखा हुआ आ रहा है। मुबशिर खान आउट हो गए हैं तो इसलिए। दूसरी तरफ पाकिस्तान की टीम ने भी विकेट को लूज़ कर दिया है ए टीम के मैच के अंदर और इधर श्रीलंका की टीम ने भी विकेट को लूज़ कर दिया है। कल के दिन की अगर बात की जाए तो कल के दिन के अंदर फिर से तीन मैचेस होने वाले हैं। एक मैच तो ये वाला चलेगा कल, क्योंकि आज पाकिस्तान की टीम टोटल चेज नहीं कर पाएगी, दिन के, के अंदर खेल थोड़ा कम बचा हुआ है अब। एक मैच ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का चलेगा, एक मैच इंडिया और वेस्ट इंडीज़ का चलेगा। तो तीन मैचेस जो हैं वो कल के दिन के अंदर हमें होते हुए दिखाई देने वाले हैं कल। तो पाकिस्तान की टीम अब देखते हैं कि कितने रन पर समेट पाएगी टीम श्रीलंका को। शाहीन आफरीदी अपनी पहली विकेट लेते हुए यहाँ पर अब राबत जसूरिया बड़ा शॉट खेलने के लिए गए, बल्ले का इनसाइड एज और यहाँ पर ये गेंद जो है वो स्क्वायर लेग के एरिया में गई है। कोई भी रन, बल्कि एक रन जो है वो दोस्तों इस गेंद के ऊपर आते हुए दो सौ सत्तर है स्कोर आठ के नुकसान पे। नसीम शाह ने इस गेंद को पकड़ते हुए थ्रो किया, लेकिन इसी दौरान एक रन को दौड़ते हुए दोनों ही बैटर। स्कोर दो सौ सत्तर है आठ के नुकसान पे, इक्यासी ओवर्स और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। टाइम की बात की जाए तो टाइम अभी जो बचा हुआ है आज के इस दिन के अंदर वो लगभग कोई एक घंटा और दस मिनट का टाइम जो है वो बचा हुआ है। यहाँ पर अबरार की ये गेंद, विकेट विकेट ये गेंद जिसे बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। दो सौ सत्तर है स्कोर आठ के नुकसान पे।
पाकिस्तान एक सौ अड़तालीस पे सात आउट। यहाँ पर ओवर की है अगली गेंद, गुगली ये गेंद <clears throat> जिसे विश्वा फर्नांडो ने फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। स्कोर दो सौ सत्तर आठ के नुकसान पे। टारगेट कितने रन का मिलेगा टीम पाकिस्तान को, ये हमें दीजिएगा आप सभी दोस्त बता। एक स्लिप एक शॉर्ट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद को विश्वा फर्नांडो ने फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाया और खेल दिया है फिर से वापस। दो सौ सत्तर है स्कोर आठ के नुकसान पे। अब इक्यासी ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। अबरार अहमद और शाहीन आफरीदी की ये जोड़ी जो कि अब पाकिस्तान की टीम को ये लेकर बढ़ते हुए विकेट विकेट ये गेंद जिसे फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है। अगेन वापस बॉलर के पास। स्कोर दो सौ सत्तर आठ के नुकसान पे। छः सब्सक्राइबर्स हमें और चाहिए अपना ये टारगेट पूरा करने के लिए छः लाख तिहत्तर हज़ार का। तो ओवर के आखिरी गेंद के ऊपर भी कोई रन नहीं आया। Please provide the details of second match of Pakistan. भाई एक सौ उनचास पे सात आउट हो चुके हैं टीम पाकिस्तान के इंडिया ए के ख़िलाफ़ होने वाले उस मुकाबले के अंदर। और अगर बात की जाए एशेज़ की तो तेरह ओवर्स और चार गेंदों के बाद टीम ऑस्ट्रेलिया ने सत्तावन रन बना लिए एक विकेट के नुकसान पे। मार्नस लबुशैन बारह और डेविड वार्नर बत्तीस के स्कोर पर, ख्वाजा पंद्रह के स्कोर पर आउट हुए आज। पंद्रह के स्कोर पर विकेट गिरी और उस्मान ख्वाजा ने तीन रन बनाए। विश्वा फर्नांडो जो है वो अब नॉन स्ट्राइकर एंड पर, स्ट्राइकर एंड पे जय सूर्या छः के स्कोर पर मौजूद है, आठ गेंदों का किया हुआ है सामना। शाहीन आफरीदी नई गेंद के साथ अब अपने ओवर की अगली गेंद लेकर जो कि हैं बिल्कुल तैयार। शाहीन आफरीदी सामना करेंगे इस गेंद का। जय सूर्या छः के स्कोर पर मौजूद है, आठ गेंदों का किया हुआ है सामना। रूम बनाते हुए इस गेंद को खेल दिया है कवर्स के एरिया में चार रन के लिए। शाहीन आफरीदी जो है वो यॉर्कर्स ना करवाते हुए और इस चीज़ का खुमियाजा भुगतना पड़ा है उनको। इस गेंद को बैकफुट पर जाकर कवर्स के एरिया में खेलते हुए दे मारा है चौका। दो सौ चौहत्तर पे आठ आउट। ये कीमती रन हैं क्योंकि एवरेज स्कोर जो कि आखिरी इनिंग्स का है वो एक सौ उनतीस रन का है। रूम बनाया और इस गेंद को जयसूर्या ने कवर्स के एरिया में खेलते हुए दे मारा चौका एक्स्ट्रा कवर के एरिया में, कवर्स के एरिया में, और इस चौके की मदद से दो सौ चौहत्तर है स्कोर आठ के नुकसान पे। शाहीन आफरीदी जो कि अब अपने ओवर की दूसरी गेंद के साथ एक बार फिर से है तैयार। यॉर्कर्स जो है वो एक अच्छी गेंद रहेगी। ओ इस दफ़ा अच्छी गेंद, यॉर्कर लेंथ ये गेंद कवर्स के एरिया में इस गेंद को खेला जयसूर्या ने, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। तो काशिफ अली अगली दो गेंदों की कमेंट्री के लिए आएंगे आपके साथ, तो काशिफ की जो है वो आप कमेंट्री इंजॉय करिएगा अगली दो गेंदों के लिए, फिर मैं आपके साथ वापस आ जाऊँगा।
के साथ आ चुका हूँ कमेंट्री को लेकर। जयसूर्या हैं स्ट्राइक पर, दस गेंद के ऊपर दस के रन बनाए हैं। शाहीना बॉलर होना शुरू हुए, बैट क्रॉस किया, आए गेंद किया, इस गेंद को खेल दिया बहुत ही बढ़िया अंदाज से और आउट होते हुए बैट्समैन जयसूर्या आउट होते हुए बड़ा हल्का सा खेला था और हल्का सा ही मज़े का कैच मिला है इनको। बहुत ही आसान सा कैच जो सा करते हुए हाँ फील्डर ने किया है। फर्स्ट टेस्ट मैच है, जयसूर्या ने इस गेंद को हवा में खेल दिया जो इनकी सबसे बड़ी गलती थी इस मैच की। और, और आसान सा कैच जिसको पकड़ते हुए और आखिरी विकेट रह चुकी है इस टीम की। दो सौ चौहत्तर हो चुका है स्कोर, नौ विकेटों के नुकसान पर बयासी साढ़े तीन ओवर का खेल हो चुका है मुकम्मल। PAKISTAN की टीम के जीतने के चांसेस अभी देखते हैं कि काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। आउट होते हुए जयसूर्या अब आ चुके हैं आखिरी बॉलर। ड्रिंक्स ब्रेक आ चुकी है, ड्रिंक्स ब्रेक।
काशिफ अली जो है वो विकेट टेकर एक बार फिर से विकेट दिलवाते हुए टीम को। तो यहाँ पर शाहीन आफरीदी विकेट लेने में कामयाब हुए हैं और शाहीन आफरीदी एक जो है वो कह लीजिए कि बड़ी विकेट अपने नाम करते हुए दो विकेटें ले चुके हैं अब तक और आउट हुए हैं कौन भला, प्रभात जयसूर्या। जयसूर्या आउट हुए हैं दोस्तों। PAKISTAN की टीम अब देखते हैं कि टीम SRI LANKA को कितने स्कोर तक काबू करने में कामयाब होती है। लास्ट विकेट है टीम SRI LANKA की और आज कुछ टाइम के लिए जो है वो पाकिस्तानी टीम को बैटिंग मिल सकती है। अगर देखा जाए तो एक ही विकेट बची हुई है, कासिम रजीथा और विश्वा फर्नांडो जो है वो अब हमें बैटिंग करते हुए दिखाई देंगे। शान मसूद का ये कैच, काशिफ बोलते हुए थे कि बढ़िया शॉट और आउट होते हुए, ये क्या बात हुई, बढ़िया शॉट और आउट होते हुए। अच्छा अच्छा चौका हो सकता है, लेकिन सीधा गेंद को जो है वो फील्डर के हाथों में खेल बैठे थे ये फील्डर, माफ़ कीजिएगा प्लेयर बैटर पॉइंट के एरिया में, पॉइंट के एरिया में जी बिल्कुल। काशिफ अली जो है वो अब विकेट टेकर। दो सौ चौहत्तर स्कोर, नौ के नुकसान पे बयासी ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। And he is gone, wicket taker is gone now. Last wicket है और लास्ट विकेट देखते हैं कि कब जाकर गिरती है। नए आने वाले प्लेयर की अगर बात की जाए तो नए आने वाले प्लेयर के हवाले से भी हम आपको बता देते हैं। दूसरी तरफ एक सौ तिरपन रन है टीम PAKISTAN सात के नुकसान। ये टीम का स्कोर अगर हम देख लेते हैं, मेहरान मुमताज़ तीन के स्कोर पर, कासिम अकरम इकतीस के स्कोर पर जो है वो अब मौजूद है। बिल्कुल काशिफ अली जो है वो अब कमेंट्री कर रहे थे। So now it's time for The upcoming batter नाम है जिनका कासुन रजीथा। रजीथा जो है वो दोस्तों अब हमें यहाँ पर बैटिंग करते हुए दिखाई देंगे। एंड let's see कि किस किस्म की बल्लेबाजी की जाती है कासुन रजीता की तरफ से। शाहीन आफरीदी है बॉलर जो कि अब बॉलिंग के सिलसिले को कंटिन्यू रखते हुए यहाँ पर शाहीन आफरीदी के ओवर की अगली गेंद, इस गेंद को कवर्स के एरिया में ड्राइव कर दिया है। नहायत उम्दा शॉट, फील्डर गेंद के पीछे, लेकिन वो इस गेंद को रोकने में नाकाम और गेंद जाते हुए चार रनों के लिए बाउंड्री के पार। Beautifully played towards extra cover area और चौके की मदद से अब दो सौ अठहत्तर है स्कोर नौ के नुकसान पे। ड्राइव किया इस गेंद को और क्या ही लाजवाब तरीके से जो है वो ड्राइव करते हुए चौका दे मारा है। आज के इस दिन के अंदर एक घंटा और पंद्रह मिनट का खेल जो है वो अभी होना बाकी है। Pakistan will get the chance to make some runs here. यहाँ पर ओवर की रहेगी अगली गेंद, इस गेंद को कवर्स के एरिया में खेलते हुए कासम रजीता ने एक रन को फिर से पूरा कर लिया है सिंगल के इजाफे के साथ। अब स्कोर की बात की जाए तो स्कोर रहते हुए स्कोर जो है वो दोस्तों रहते हुए दो सौ उनासी नौ के नुकसान पे। बैंगन आलू ने हमें ज्वाइन किया हुआ है लाइव चैट के अंदर। ये कैसा नाम हुआ भाई बैंगन आलू। पॉइंट के एरिया में खेला था और सीधा फील्डर के हाथों में खेला था लेंथ डिलीवरी को। एक सौ तीस रन की लीड हो चुकी है टीम श्रीलंका की। चौथी इनिंग्स के अंदर एवरेज का जो स्कोर है वो एक सौ तीस का ही है। और के लिए गेंद ऑफ स्टंप के काफ़ी ज़्यादा बाहर की ये गेंद जिसे लीव किया बैटर ने और लीव करते हुए जाने दिया है अब विकेट कीपर के पास डॉट के साथ स्कोर दो सौ उन्यासी है नौ के नुकसान पे। अभी तक आप सभी ने मिलकर चैनल के ऊपर छः लाख तिहत्तर हज़ार सब्सक्राइबर्स नहीं किए हुए, ये तो बुरी बात है गाइस, ये कर दिए हैं। अगर नहीं किए हुए तो जल्दी से वीडियो के नीचे जाकर वाइट कलर का सब्सक्राइब बटन आपको देखने को मिलेगा। छः लाख पचहत्तर हज़ार का सब्सक्राइबर्स का टारगेट था हमारा इस मैच का, लेकिन हमारा सब्सक्राइबर्स का टारगेट जो है वो शो ही नहीं हो पाया, तो इसलिए कम दोस्तों ने ही जो है वो चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है यूट्यूब की गलती की वजह से। Two seventy nine for the loss of nine wickets. दूसरी तरफ पाकिस्तान ए का स्कोर एक सौ अट्ठावन पे सात out. And if we look at team Australia, तो ऑस्ट्रेलिया की टीम अपनी दूसरी विकेट को लूज कर चुकी है। ऑस्ट्रेलियाई टीम भी अपनी दूसरी विकेट को लूज करते हुए पैंसठ के स्कोर पर पंद्रहवें ओवर के अंदर जाकर डेविड वार्नर आउट हुए बत्तीस रन बनाकर और वो आउट हुए हैं वोक्स की गेंद के ऊपर। और खेली गेंद बल्ले का बाहरी किनारा, गेंद सीधा पॉइंट के फील्डर के हाथों में और इस तरह टीम श्रीलंका ऑल आउट होते हुए पाकिस्तान की टीम को टारगेट मिला है एक सौ तीस रन का।
आउट हो चुके हैं यहाँ पर। अब कासुंड जी था, सीधा इस गेंद को पॉइंट के एरिया में खेला और अबरार अपनी टीम को एक और इंपॉर्टेंट विकेट दिलवाते हुए श्रीलंका की team all out. Breaking news आप सभी को देते चले हम कि श्रीलंका की टीम जो है वो दोस्तों ऑल आउट हो गई है। मैं भी विकेट टेकर हूँ, क्या हो गया? अरे अकेला काशिफ अली नहीं है। <laughs> तो दोस्तों दो सौ उन्यासी है स्कोर और ऑल आउट होते हुए टीम श्रीलंका, एक बड़ा धचका लगते हुए टीम श्रीलंका को, और लीड जो है वो एक सौ तीस रनों की। पाकिस्तान की टीम जो है वो यहाँ पर अब श्रीलंकन टीम को ऑल आउट करते हुए। बाय the way, जब मैं सुबह बोल रहा था, मैच से पहले बोल रहा था, तो मेरी प्रिडिक्शन ये थी कि एक सौ पचास तक जो है वो टीम श्रीलंका अपनी लीड को लेकर जा सकती है, लेकिन एक सौ तीस की लीड हुई है तो ये पाकिस्तान की अच्छी बॉलिंग है इस सेशन के अंदर चार विकेटें लेते हुए, और अभी भी एक घंटा जो है वो पाकिस्तान की टीम को बैटिंग करनी पड़ेगी, ऑलमोस्ट एक घंटे के आसपास की जो है वो बल्लेबाजी करनी पड़ेगी टीम पाकिस्तान को आज। और देखते हैं कि कैसे ही बैटिंग जो है वो दोस्तों की जाती है। दूसरी तरफ टीम पाकिस्तान ए का स्कोर एक सौ अट्ठावन है, सात के नुकसान पे इकतालीस ओवर्स के अंदर काफ़ी स्लो बैटिंग है दूसरी तरफ। और उस मैच से कोई लेना देना हमें तो नहीं है फ़िलहाल के लिए, क्योंकि उस मैच की इतनी अहमियत नहीं है। क्यों भला? क्योंकि वहाँ पर अगर हार भी जाती है, जीत जाती है पाकिस्तान की टीम, फिर भी वो सेमीफाइनल खेलेंगे, श्रीलंका के साथ खेलेंगे वो सेमीफाइनल। तो ये है पाकिस्तान ए और इंडिया ए के मैच का हाल, लेकिन इसके बावजूद वो मैच तो है ना। तो दोस्तों यहाँ पर अब श्रीलंकन टीम जो है वो ऑल आउट हुई है और पाकिस्तान की टीम की बैटिंग अब देख लेते हैं कि कैसी रहने वाली है। That's some great performance by team Pakistan in their bowling। और पाकिस्तान की टीम पिछले साल की तरह इस साल भी ऐसा लग रहा है कि ये मुकाबला जीत जाएगी श्रीलंका में खेलते हुए। बहरहाल अब देखते हैं कि ऐसा होने वाला है या नहीं होने वाला। तो यहाँ दोस्तों तो बहुत ही शानदार क्रिकेट और इनिंग्स ब्रेक जो है वो बहुत ही कम रहने वाली है, पाँच से सात या मैक्सिमम जो है वो दस मिनट की इनिंग्स ब्रेक जो है वो रहेगी। आप सभी ने कहीं नहीं जाना, हम आपके साथ हैं और बातचीत के सिलसिले को कंटिन्यू रखे हुए हैं। हम भी कहीं नहीं जा रहे, आप भी हमारे साथ ही बने रहिएगा। और देख लेते हैं कि यहाँ पर अब पाकिस्तान की टीम आज के इस दिन के अंदर कैसी क्रिकेट खेलती है और स्कोर के कितना पास जाती है। ये चीज़ तो तय है कि आज के इस दिन के अंदर पाकिस्तान की टीम जो है वो टोटल को चेज़ नहीं कर पाएगी, क्योंकि स्कोर थोड़ा ज़्यादा है, एक सौ बीस का है, एक सौ तीस का है। और श्रीलंका के पास भी कहीं ना कहीं मौका होगा अगर पाकिस्तान की टीम आते ही अपनी विकेटों को लूज़ करती है तो। जी बिल्कुल दोस्तों, एक अच्छा मौका जो है वो टीम श्रीलंका के साथ पास भी जो है वो रह सकता है। अब यार अब देखते हैं कैसा होने वाला है या नहीं होने वाला और क्या सिचुएशन जो है वो रहने वाली है। अब लगभग कोई एक घंटे का खेल जो है वो आज के इस दिन के अंदर हमें यहाँ पर और जो है वो होते हुए दिखाई देगा। पाकिस्तान की बैटिंग जो है वो लगभग हमें एक घंटे के लिए जो है वो और देखने को मिल सकती।
इनिंग्स ब्रेक ज़्यादा लंबी नहीं होती, तो इस वजह से यहाँ पर मुकाबला जो है वो अब हमें जल्दी ही शुरू होते हुए दिखाई देने वाला है। और एशेज़ के मैच की अगर बात की जाए तो एशेज़ में दूसरी विकेट को जो है वो लूज़ कर दिया है टीम ऑस्ट्रेलिया ने और PAKISTAN <coughs> PAKISTAN ए का स्कोर अब एक सौ साठ है सात के नुकसान पे। अबरार ने पाकिस्तान की तरफ से तीन विकेटें ली, शाहीन ने दो विकेटें ली, नुमान ने तीन विकेटों को किया अपने नाम। तो ये पाकिस्तान की टीम जो है वो रही है एक ज़बरदस्त किस्म की बॉलिंग परफॉर्मेंस जो कि अब हम जी बिल्कुल दोस्तों, क्या लगता है अब कि पाकिस्तान की टीम जो है वो यहाँ पर इस स्कोर को आसानी के साथ चेज़ करने वाली है या फिर SRI LANKA की टीम जो है वो इस मुकाबले के अंदर हावी होते हुए मैच को जो है वो इंटरेस्टिंग बना देगी। कुछ भी हो सकता है क्योंकि चौथी इनिंग्स का खेल है तो कुछ भी हो सकता है। It's it will be all about the intent, और इंटेंट देखते हैं कि कैसी रहती है और ओपनर्स की गेम जो है वो कैसी रहती है। आज के इस दिन के अंदर पाकिस्तान के पास चालीस से पचास रन बनाने का मौका मौजूद रहेगा। और अरे भाई ये क्या कर दिया मैंने, हाँ जी चालीस से पचास का जो है वो मौका मौजूद रहने वाला है टीम पाकिस्तान के पास अब आज के इस दिन के अंदर ये रन्स को बनाने की अगर हम बात कर लेते हैं, और अगर इतने रन्स को बना देती है ये टीम तो ये एक अच्छी चीज़ रहेगी। कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अब से कुछ ही लम्हात के अंदर पाकिस्तान की टीम की बैटिंग शुरू हो जाएगी and Pakistan will bat here. Overs की बात की जाए तो बीस से कम ओवर्स का खेल जो है वो आज के इस दिन के अंदर भी होना बाकी है, लेकिन देखा जाए तो बीस ओवर्स का खेल जो है वो हो नहीं पाएगा क्योंकि टाइम थोड़ा कम है, तो इस वजह से फास्ट बॉलर्स बॉलिंग करवाएंगे कुछ टाइम के लिए। Let's see कि कितने ओवर्स का खेल जो है वो अब हो पाता है। Second innings about to start. यहाँ पर अब बाईस तेईस मिनट जो है वो हो चुके हैं और अब से कुछ ही लम्हात के बाद सेकंड इनिंग्स भी शुरू हो जाएगी। बने रहिएगा आप सभी दोस्त हमारे साथ ही। टाइमर जो है वो हम आपके सामने अब लगा देते हैं ताकि आप सभी को पता चल जाए कि सेकंड इनिंग्स शुरू हो जाएगी और जो खेल है वो पाँच बज के तीस मिनट पाकिस्तानी टाइम तक कंटिन्यू रह सकता है अगर खेल की बात की जाए तो। और यहाँ पर लाइव कवरेज की जो है वो दोस्तों शुरुआत हो चुकी है, जिसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अब हमें सेकंड इनिंग्स जो है वो अभी के अभी जो है वो शुरू होते हुए दिखाई देने वाली है। एक सौ तिरसठ पे सात आउट हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान ए टीम का स्कोर, उन्होंने अपनी छः विकेटों को टॉस से पहले लूज़ कर दिया था और अब एक सौ तिरसठ पे सात आउट हैं। कासिम अकरम पैंतीस और मेहरान मुमताज़ आठ के स्कोर पर अब जो है वो हमें मौजूद दिखाई दे रही हैं।
तो ये है दोस्तों अब तक की सिचुएशन जो कि बनी हुई है। एंड टाइम जो है वो दोस्तों यहाँ पर अब लगभग <clears throat> timer आपके सामने हम चलाते हैं ताकि आप सभी को आइडिया मिल जाए कि ये मैच जो है अब कोई तीन मिनट या फिर चार मिनट के अंदर ये वाला मुकाबला जो है आएगा। टाइमर जो है वो हमने अब आपके सामने चला देना है, तो आपको सही आइडिया मिल जाए, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं बिल्कुल भी। इंटरेस्टिंग चीज़ रह सकता है ये। और देखते हैं कि अब पाकिस्तानी टीम जो है वो स्कोर को जो है चेस कर पाएगी नहीं कर पाएगी। एशिया कप का शेड्यूल आ गया है जी, बिल्कुल तीस अगस्त से जो है वो एशिया कप के मैचेस होने। पहला मैच पाकिस्तान और नेपाल का होना है और दो तारीख को पाकिस्तान और इंडिया का मैच फिर से होगा। अगर ये दोनों ही टीम्स नेपाल को बीट कर देती हैं तो होगा कुछ हो कि फिर दस तारीख को एक और मैच पाकिस्तान और इंडिया का होने वाला है। तो ये सिचुएशन जो है वो दोस्तों अब हमें बनते हुए दिखाई देगी। Don't go anywhere everyone. यहाँ पर अब टाइमर जो है वो आपके सामने चल चुका है and the second innings is about to start after some time. Second innings के अंदर पाकिस्तानी प्लेयर्स जो हैं वो इस टोटल को चेज़ करेंगे, बल्कि फोर्थ इनिंग्स है पाकिस्तान की टीम की, सेकंड इनिंग्स है, ओवरऑल जो है वो ये फोर्थ इनिंग्स है। देखते हैं कि सिचुएशन क्या रहती है अब टीम। तो दोस्तों छः चार बज के तीस मिनट पे पाकिस्तानी एंड ऑलमोस्ट चार बज के तीस मिनट पे जो है पाकिस्तानी टाइम तक ये वाला मुकाबला शुरू हो जाएगा। शाहीन आफरीदी ने लास्ट में जाकर ज़बरदस्त बॉलिंग की, तीन विकेटों को किया उन्होंने अपने नाम और जो है वो एक आउटस्टैंडिंग बॉलिंग के सिलसिले को हमें कंटिन्यू रखते हुए दिखाई दिए। मिड ऑफ के एरिया में शाहीन आफरीदी ने जयसूर्या को आउट किया था, दस रन बनाए जयसूर्या ने। तो ये टाइमर जो है वो आपके सामने लगा हुआ है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर अब पाकिस्तान की बैटिंग जो है वो शुरू होने के है बिल्कुल पास। दूसरी तरफ आपको बताते चले हम कि जो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का मैच है वहाँ पर उनहत्तर के स्कोर पर दो विकेटों को लूज़ कर दिया है। स्टीव स्मिथ और मार्नस लबुशैन जो है वो हमें बैटिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ये सिचुएशन है गाइस। पाकिस्तान के हसन अली जो है वो हसन अली जो है वो दोस्तों कैमरामैन बने हुए हैं इस वक्त, और हसन अली जो है वो दोस्तों कैमरामैन बनते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं फ़िलहाल।
और यहाँ पर अब श्रीलंकन प्लेयर जो है वो दोस्तों ग्राउंड के अंदर इंटर होते हुए हमें अब दिखाई दे रहे हैं। Sri Lankan players are entering the ground. यहाँ पर अब innings innings number two, innings number four जो है वो दोस्तों शुरू होने वाली है इस मुकाबले की। Sri Lankan players are heading towards the ground. यहाँ पर अब क्या लेके हमें जो है वो मुकाबले की शुरुआत जो कि अब होते हुए दिखाई देने जा रही है। PAKISTAN के दोनों ही ओपनर्स इमाम उल हक और इमाम उल हक का साथ देने के लिए अब्दुल्ला शफीक, अब्दुल्ला शफीक और इमाम उल हक अब ग्राउंड का रुख करते हुए, बादल भी अब आसमान का रुख कर चुके हैं, लेकिन धूप निकली हुई है इस वक्त अगर देखा जाए तो ग्राउंड के अंदर। देखते हैं कि आज कितने ओवर्स का खेल हो पाएगा। जितने भी ओवर्स का खेल होगा it will not matter so much, क्योंकि कल पूरे का पूरा दिन जो है वो गेम गेम होनी है, बारिश के इतने ज़्यादा चांसेस नहीं है। So that's why that will not be a big problem for Pakistan कि अगर थोड़े कम ओवर्स का खेल भी कल के दिन के अंदर होता है। बिलफर्ज अगर आज तीस रन को भी उतार देती है टीम PAKISTAN तो ये एक अच्छी एफर्ट रहने वाली है। खैर दोस्तों इमाम उल हक जो है वो अब आ चुके हैं और इमाम उल हक जो है वो दोस्तों बल्लेबाजी करते हुए हमें अब दिखाई देने वाले हैं PAKISTAN की तरफ से। प्लेयर्स एंटरिंग, जैसा कि आपके सामने अब आप पढ़ सकते हैं, players entering and the match is going to start right now. बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ देने के लिए, बने रहने के लिए। और दूसरी तरफ PAKISTAN ए का स्कोर एक सौ इकहत्तर है सात के नुकसान पे, दो सौ के आसपास का टारगेट टीम इंडिया ए को मिलेगा इस मैच के अंदर जीत को अपने नाम करने के लिए। आज के इस दिन के अंदर कितने ओवर्स का खेल होना बाकी है दोस्त का ये सवाल आया तो आपको बताता चलूँ कि ਅੱਜ ਦੇ इस दिन ਦੇ ਵਿੱਚ सोलह ओवर्स का खेल जड़ा वा होना बाकी है एक घंटे दे विच। सोलह ओवर्स का खेल होना शेड्यूल होगा एक घंटे के अंदर और देखते हैं कि अब ये खेल हो पाएगा आसानी के साथ या नहीं हो पाएगा। कासिम अकरम छत्तीस, मेहरान मुमताज़ पंद्रह के स्कोर पर धक्का लगाया है मेहरान मुमताज़ ने। तो दोस्तों प्लेयर जो हैं वो अब आ चुके हैं ग्राउंड के अंदर, तैयारियां बिल्कुल पूरी। पहली गेंद लेकर बॉलर अपने बॉलिंग के निशान बिल्कुल तैयार। तो विश्वा फर्नांडो अब बॉलिंग करेंगे, सामना करेंगे उनका सामना करेंगे दोस्तों उनका अब्दुल्ला शफीक अपने ओवर की पहली गेंद के साथ। Vishwa Fernando left arm over the wicket bowling करेंगे अब्दुल्ला शफीक के लिए। अब्दुल्ला शफीक जो कि राइट हैंडेड बैटर हैं और पिछले इनिंग्स के अंदर उन्नीस रन बनाकर आउट हुए थे। देखते हैं कि यहाँ पर अब उनकी तरफ से कैसी क्रिकेट खेली जाती है और किस अंदाज से वो अपनी टीम को आगे लेकर बढ़ने वाले हैं। और उनका साथ देते हुए इमाम उल हक पहली गेंद लेकर विश्वा फर्नांडो दौड़ते हुए आए, गेंद किया ऑन पैड ये गेंद, इस गेंद को बल्लेबाज ने फ्लिक करते हुए खेल दिया है स्क्वायर लेग के एरिया में। उम्दा तरीके से खेला गया है शॉट, एक रन का होते हुए इजाफा और दूसरे के लिए वापस आते हुए दो रन के इजाफे के साथ अब स्कोर की बात की जाए तो स्कोर दो बिना किसी विकेट के नुकसान पे। PAKISTAN की टीम की पारी की शुरुआत तब होते हुए दो रनों के साथ। विश्वा फर्नांडो की ये गेंद और इस गेंद के ऊपर लगाए दो रन। पाकिस्तानी फैंस भी अब इस मैच को एंजॉय करते हुए जो कि थोड़े बहुत मौजूद हैं स्टेडियम के अंदर। इसके अलावा श्रीलंकन फैंस भी जो हैं वो दोस्तों इस मुकाबले को अब एंजॉय करते हुए। एक सौ तीस एक सौ उनतीस रन चाहिए अब टीम PAKISTAN को जीतने के लिए। इन दोनों ही प्लेयर्स की जो बड़ी जिम्मेदारी होगी वो ये होगी कि ये उनतीस रन और बनाए कम अज़ कम और अपनी टीम को जो है वो आगे लेकर बढ़े। यहाँ पर अब ओवर की रहेगी अगली गेंद, इस गेंद को बैटर ने खेल दिया है फाइन लेग के एरिया में चार रनों के लिए। उम्दा तरीके से खेला गया ये शॉट और मिलते हुए एक बेहतरीन चौका। ऑन पैड ये गेंद थी, इस अंदर आती हुई गेंद को फाइन लेग के एरिया में खेलते हुए दे मारा है चौका और चौके की मदद से अब बढ़ाते हुए अपनी टीम के स्कोर को चौके की मदद से। छः है स्कोर टीम PAKISTAN बिना किसी विकेट के नुकसान पे तीन गेंदों के बाद। बहुत ही अच्छी शुरुआत होते हुए अब यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक की तरफ से छः है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। आज सोलह ओवर्स का खेल होना बाकी है। चेज़ करना स्कोर को आज के इस दिन के अंदर शायद के थोड़ा मुश्किल रहे क्योंकि एक सौ पच्चीस रन हैं सोलह ओवर्स के अंदर। टाइम की बात की जाए तो उनसठ मिनट्स का टाइम जो है वो भी बाकी है। यहाँ पर अब्दुल्ला शफीक के लिए ओवर के लिए गेंद, यॉर्कर लेंथ गेंद, इस गेंद को खेल दिया है। अब आ, वापस बॉलर के पास कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। छः है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। <coughs> एक सौ छिहत्तर पे सात है टीम PAKISTAN एक। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब लाजमी तौर पे कर दीजिएगा। आप सभी दोस्तों का दिल से शुक्रिया जो भी हैं जहां कहीं से हमारे साथ अब मौजूद। Thank you so much everyone. पिछले पिछले साल भी कुछ यूं ही हुआ था। अब left arm round the wicket bowling करते हुए डाउन the leg side ये गेंद, इस गेंद को फाइनल के एरिया में खेलने की कोशिश अब्दुल्ला की तरफ से, लेकिन बीट हुए वो गेंद बल्ले के पास से गुजरते हुए गई है अब विकेट कीपर के दस्तानों में। पंद्रह ओवर्स का खेल जो है वो होना भी बाकी है। ये गेंद जो कि डाउन the leg side थी और बिना किसी दिक्कत के स्कोर छः है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब छः है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद को डेड बैट के साथ बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। Thank you so much everyone for your lovely support. मुकाबला अब शुरू होते हुए सेकंड इनिंग्स के अंदर और क्या ही शानदार किस्म की शुरुआत जो कि अब हमें देखने को मिली है टीम PAKISTAN की तरफ से। ये गेंद जो कि स्टंप्स की लाइन में थी, इस गेंद को डाउन the ground जो है वो हिट करते हुए यहाँ पर दे मारा है चौका जो किसी से नहीं गया है रोका।
हाँ पिछले ओवर के अंदर, मतलब इसी ओवर के, क्या बोल दिया मैंने, गलत बोल दिया। फील्डर की अच्छी फील्डिंग एफर्ट जिन्होंने इस गेंद को रोका है, कोई भी रन नहीं आया। सॉरी दोस्तों, कभी कभार गलती हो जाती है, जब बंदे का फोकस थोड़ा सा आउट हो जाता है तो गलती हो जाती है। कोई नहीं, अब तो आपको भी आदत बन गई होनी चाहिए हमारी इस किस्म की गलतियों की। आज के इस दिन की बाय the way ये पहली गलती है शायद। कल हमने चार पांच गलतियां की थी कमेंट्री के दौरान, लेकिन आज शायद ये पहली है। अगर दूसरी है तो बता दें। रमेश मेंडिस ने तेरह मैचेस के अंदर बासठ विकेटों को अपने नाम किया हुआ है, जो कि अब बॉलिंग के लिए आ चुके हैं और शुरुआत से ही अब जो है वो आ, क्या लेके यहाँ पर स्पिन बॉलर्स को लगा दिया गया है और देखते हैं कि स्पिन बॉलर्स की बॉलिंग जो है वो अब कैसी रहने वाली है। एक एंड से स्पिन बॉलर को जो है वो लगा दिया गया है। अब ओवर की पहली गेंद इमाम उल हक के लिए, जिसे उन्होंने ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद को खेल दिया है। ऑफ साइड में ही कवर्स की पोजीशन पे अब फील्डर मौजूद, जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस डॉट के साथ। स्कोर अब छः है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। एक ओवर और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर अब Ramesh Mendis right arm round wicket bowling करते हुए इस गेंद को बैकफुट पर जाकर मिड विकेट के एरिया में खेल दिया। मिड विकेट की पोजीशन पर फील्डर अब तैनात है, जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस और डॉट के साथ छः है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। दूसरी तरफ चौका लगते हुए और एक सौ इक्यासी हो चुका है स्कोर टीम पाकिस्तान का चार के नुकसान पे। एक बार फिर से अच्छी गेंद, विकेट विकेट, ये गेंद जिसे फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है। अब वापस बॉलर के पास स्कोर छः है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। दोस्त बोलते हुए ओवर टाइम लाइन नहीं शो हो रही, भाई थोड़ा सा सब्र कर लिया करें, ये चीज़ें जो है वो ऑटो अपडेट होती हैं तो थोड़ा सब्र कर लें, खुद ब खुद जो है वो सही हो जाएगी। ओवर टाइम लाइन यहाँ पर एक बार फिर से ओवर के लिए गेंद को बैकफुट पर रहते हुए बल्लेबाज ने खेल दिया है। ऑफ साइड में कवर्स की पोजीशन पे अब फील्डर हैं तैनात, जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस। स्कोर छः है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब <laughs> इमामुल हक जो है वो पिछली इनिंग्स के अंदर फेल हुए, आते ही बड़ा शॉट लगाने में वो नाकाम रहे और सीधा पॉइंट के फील्डर के हाथों में उस गेंद को खेल बैठे थे और इस तरह आउट हुए थे इमामुल हक। लेकिन अब देख लेते हैं कि यहाँ पर उनकी जो परफॉर्मेंस है वो कैसी रहने वाली है। एक स्लिप एक शॉट लेके साथ इमाम के लिए गेंद जिसे फुल टॉस बनाते हुए उन्होंने मिड विकेट के एरिया में खेला है। शॉट अच्छा ज़रूर था लेकिन सीधा फील्डर के पास के ये गेंद जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस। सो डॉट के साथ छः है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब दो ओवर्स का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। तो मेडन ओवर पूरा हुआ ये और एक सौ बयासी पे सात आउट है टीम पाकिस्तान ए के। I think पाँच ओवर्स का खेल वहाँ पे भी बचा हुआ है। एक तरह से अच्छा कम बैक करते हुए टीम पाकिस्तान ए की, क्योंकि उन्होंने सौ से पहले अपनी छः विकेटों को लूज़ कर दिया था और अब एक सौ बयासी पे सात आउट हैं टीम पाकिस्तान ए। तो ये है अभी तक की जो सिचुएशन बनी हुई है।
साठ ओवर्स में कल बारिश होगी, माजिद खान का ये कहना। चलिए देखते हैं भैया ये जो है वो यहाँ पर अब बारिश होती है या क्या होता है, ये तो अब टाइम ही बेहतर बताएगा। ऑन पैड ये गेंद अपील हुई एल बी डब्ल्यू की, डाउन the leg side ये गेंद थी लेकिन not out दिया गया है अंपायर की तरफ से। लेग बाइस की सूरत में मिलते हुए ये सिंगल, क्योंकि ये गेंद डाउन the leg side थी तो इसलिए बचते हुए प्लेयर, सर्वाइव करते हुए प्लेयर। स्कोर सात है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। जीत के लिए अब एक सौ चौबीस रन की ज़रूरत है आज के इस दिन के अंदर। अभी चौवन मिनट्स का टाइम जो है वो कम अज़ कम बचा हुआ है। तो PAKISTAN की टीम की जो आज के इस दिन के अंदर कोशिश होनी चाहिए वो ये होनी चाहिए कि एक सौ चौबीस रन को बनाएं। और दूसरी तरफ एक सौ नब्बे हो चुका है टीम PAKISTAN एक का स्कोर सात के नुकसान पे। कासिम अकरम अड़तालीस के स्कोर पर पहुंच गए हैं। अब अच्छी आउटस्टैंडिंग क्रिकेट खेलते हुए कासिम अकरम जो कि अब पहुंच गए अड़तालीस के स्कोर पर। यहाँ पर इमाम के लिए गेंद ऑन पैड, ये गेंद बहुत बढ़िया अपील लेकिन not out देते हुए अंपायर। रिव्यू लेने का सोच सकती है टीम SRI LANKA. देखते हैं कि अब रिव्यू में कामयाबी मिलती है या नहीं, अगर रिव्यू लिया जाता है तो। और रिव्यू लेने का फैसला कर लिया है टीम SRI LANKA ने। Let's see कि प्लेयर अब बच पाते हैं या नहीं बच पाते। We have to wait and see. Bowling side का ये रिव्यू है, करीबी मामला हो सकता है ये। बहरहाल अब देखते हैं कि क्या सिचुएशन जो है वो अब रहने वाली है। तो दोस्तों लग यूँ रहा है कि ये गेंद ऑफ स्टंप के बाहर जाकर पैड्स पे टकराई है। अल्ट्रा जाते हुए और अल्ट्रा की मदद से देखा जा रहा है तो अब लग यूँ रहा है कि प्लेयर सर्वाइव कर जाएंगे। जी बिल्कुल, देखने से तो यूँ ही लग रहा है, बाकी अब देखते हैं। अब आते हुए ball tracking, pitching outside off, impact outside the line of off stump. जी बिल्कुल दोस्तों, इम्पैक्ट जो है वो outside the line of off stump और इस वजह से यहाँ पर अब सात है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। तो रिव्यू को लूज़ करते हुए टीम SRI LANKA ओवर की अगली गेंद को जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद बल्लेबाज ने जो है वो कह लीजिए कि यहाँ पर अब सात है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। दो ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। दो फील्डर अब स्लिप की पोजीशन पे मौजूद हैं। ऑफ स्टंप के बाहर की ये गेंद जिसे बैटर ने बैकफुट पर रहते हुए ऑफ साइड में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है।
<clears throat> ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी खेल दिया है ऑफ साइड में ही, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। सात है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। दो ओवर्स और पाँच गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। Pakistan need one twenty four run to win this match. यहाँ पर अब एक सौ नब्बे रन दूसरी तरफ हो चुके हैं टीम पाकिस्तान के साथ के नुकसान पे। Seven without loss two point five overs के बाद सात बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब्दुल्ला ने छः बनाए हुए, इमाम ने कोई रन नहीं बनाया हुआ। दो स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद स्विंग होते हुए ये गेंद टप्पा खाने के बाद हल्की सी बाहर की तरफ निकली, इस गेंद को खेल दिया है ऑफ साइड में, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। स्कोर सात है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर एक सौ चौबीस रन की जो है वो और ज़रूरत है, एक सौ चौबीस रन की जो है वो कह लीजिए कि ज़रूरत है। और देखते हैं कि अब ये रन जो है वो बना पाएगी टीम पाकिस्तान इजीली या नहीं। सात बिना किसी विकेट के नुकसान पे। तो दोस्तों डाउन the leg side ये गेंद, इस गेंद को फ्लिक करने की कोशिश लेग साइड में, लेकिन नाकाम रहे प्लेयर। सात है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। तो डाउन the leg side ये गेंद जिसे फाइनल लेग एरिया में खेल दिया गया आसानी के साथ एक रन का होते हुए फिर से इजाफा, सिंगल के इजाफे के साथ अब आठ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। Eight without loss three point two overs का खेल अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर अब तैंतालीस सौ के करीब दोस्त एक तरफ हमारे साथ मौजूद है, बहुत बहुत शुक्रिया। लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करें आप, बिल्कुल फ्री में होता है ये काम और इससे क्या हो जाता है हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। एक सौ इक्यानवे पे सात आउट हो चुके हैं। यहाँ पर अब बॉलिंग करते हुए रमेश मेंडिस एक ओवर और दो गेंदों के ऊपर एक रन दे चुके हैं रमेश मेंडिस। ऑफ स्टंप के बाहर की ये गेंद जिसे खेल दिया है ऑफ साइड में ही, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। तो eight without loss, three point three overs का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। एंड uh, इमाम ने कोई रन नहीं बनाया हुआ, बारह गेंदों का किया हुआ है सामना। और के लिए गेंद को इमाम ने बैकफुट पर जाकर कट किया, सीधा पॉइंट के फील्डर के पास के ये गेंद, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। So three point four overs, जी बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर थ्री पॉइंट फोर ओवर्स का खेल अब होते हुए पूरा। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद टप्पा खाते हुए हल्की सी बाहर की तरफ निकली, इस गेंद को खेल दिया है ऑफ साइड में, पॉइंट की पोजीशन पे फील्डर मौजूद। आठ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर पाकिस्तान ए ने एक सौ इक्यानवे पर अपनी आठ विकेट को लूज कर दिया। कासिम अकरम अड़तालीस रन बनाकर आउट हो गए। एक फील्डर स्लिप पर, एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पर। खूबसूरत ये गेंद, बड़ी अपील हुई है कैच की, लेकिन ये गेंद बल्ले के आउटसाइड एज को बीट करते हुए गई है अब विकेट कीपर के पास। आउटस्टैंडिंग डिलीवरी that was, और लकी रहते हुए दिखाई दिए हैं हमें ये प्लेयर, नाम है जिनका इमाम उल हक, और इमाम उल हक कुछ ज़्यादा ही एक्स्ट्रा डिफेंसिव मोड में जो है वो हमें अब दिखाई दे रहे हैं। अगर वो ऐसे ही खेलते रहे तो फिर तो मुश्किलात बढ़ जाएंगी। आठवीं विकेट एक सौ इक्यानवे के स्कोर पर गिर गई है टीम पाकिस्तान ए की, और दो सौ के आसपास का टारगेट हमने जो कि आपको बोला था कि इतना ही बनेगा, तो यहाँ पर लगभग दो सौ के आसपास का ही टारगेट हो सकता है। कुछ जो कुछ जो दोस्त हैं वो एक दो मॉड जो है वो लास्ट वाली लाइव स्ट्रीम के ऊपर भी चला जाए, जो लास्ट वाली अभी हमने चलाई है कुछ ही देर पहले। आज के इस दिन के अंदर अब जो खेल बाकी है वो पैंतालीस मिनट का खेल जो है वो होना बाकी है। आठ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे, चार का खेल अब हो चुका है पूरा। Pakistan need one twenty three run to win. एक सौ जो है वो तेईस रन की अब टीम पाकिस्तान को है ज़रूरत। अच्छी आउटस्टैंडिंग गेंद थी वो, और लगातार बाहर की तरफ निकलते हुए मैं दिखाई दी वो गेंद। स्टंपिंग का चांस जो है वो जी बिल्कुल दोस्तों बन सकता था, लेकिन प्लेयर अपनी क्रीज के अंदर वापस आ गए तो इसलिए सर्वाइव किया उन्होंने। राबत जयसूर्या इकतीस साल इनकी उम्र है, आठ मैचेस के अंदर तिरपन विकेटें ले चुके हैं, जो कि अब अपनी बॉलिंग के सिलसिले को हमें कंटिन्यू रखते हुए दिखाई देने वाले हैं। प्रभात जयसूर्या जिनके ओवर की ये पहली गेंद अब्दुल्ला शफीक के लिए, जिसे उन्होंने संभलते हुए कवर्स के एरिया में खेला है। एक और डॉट डिलीवरी, एक सौ तेईस रन जो हैं वो अब थोड़े ज़्यादा लग रहे होंगे टीम पाकिस्तान को, जिस किस्म की सोच के साथ वो आगे बढ़ रहे हैं। आठ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर अब अब्दुल्ला शफीक स्ट्राइक पे जो कि मौजूद हैं, उन्होंने इस गेंद को down the ground mid on के एरिया में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। आज के इस दिन के अंदर पाकिस्तान के जहन में ये तेईस रन होने चाहिए कि तेईस रन को किसी तरीके से उतारा जाए बिना किसी नुकसान के।
आठ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। कदमों का सहारा लेकर इस गेंद को अब्दुल्ला शफीक ने मिड ऑफ के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा किया। पहले वो बड़ा शॉट लगाने के लिए जाना चाहते थे, लेकिन फिर उन्होंने अपने इरादे को तब्दील किया और इस गेंद को कवर्स के एरिया में खेल दिया। एक रन का होते हुए इजाफा। रितिका शर्मा, आप जो हैं वो ना इस किस्म की बहस में पड़े, आप दूसरी लाइव स्ट्रीम के ऊपर आ जाएं। रितिका शर्मा, जो आप तीन सौ दोस्तों के दरमियान बैठ के जो है वो लड़ रहे हैं, वहाँ पे भी स्कोर कार्ड शो हो रहा है इंडिया और आ, पाकिस्तान ए का। तो स्कोर नौ है बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर अब एक फील्डर लेग स्लिपर है, एक फील्डर स्लिपर है, एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पे मौजूद है। नौ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। ओवर के लिए गेंद को कदमों का सहारा लेकर अपनी क्रीज से बाहर आकर ऑफ साइड में खेलकर सिंगल लेना चाहते थे। ये प्लेयर नाम है जिनका इमाम उल हक मना किया, इनके साथ ही प्लेयर ने सिंगल लेने से डॉट के साथ नौ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब नौ है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। यहाँ पर चार ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। अरविंद सिंह भाई छोड़ें इस बात को, मैच की तरफ फोकस करें आप। अगर कोई टैलेंटेड प्लेयर हो गया होगा तो वो आ जाएगा टीम के अंदर, सो you don't worry. जो भी टैलेंटेड प्लेयर होगा वो आ जाएगा। बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया गया है सिंगल के इजाफे के साथ। दस स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब चार ओवर्स और पांच गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। Pakistan need one twenty one run to win this match match match. और दूसरी तरफ आपको बताते चले हम, दूसरी और बताते चले हम कि ऑस्ट्रेलिया <coughs> ऑस्ट्रेलिया की टीम छियासी के स्कोर पर अपनी दो विकेटों को लूज कर चुकी है। एक स्लिप एक शॉर्ट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद को बैकवर्ड पर जाकर पंच करते हुए कवर्स के एरिया में खेल दिया है। एक्स्ट्रा कवर की पोजीशन पर फील्डर अब मौजूद है जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस दस स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। एडिटर एस एन हमारे साथ हैं, ठीक हो गया एडिटर। एक ही चीज़ को आप भी रिपीट ना करें, दो आपके कमेंट्स आ चुके हैं। Imam is always struggling outside Pakistan, he needs to he needs to improve the his technique. जी बिल्कुल ऐसा ही है। अरविंद भाई मैं क्या करूं मुझे बता दें, नहीं है तो, अगर होता तो आपके सामने ही होता ना कोई, अगर नहीं है तो फिर क्या कर सकते हैं आप।
शॉर्ट पिच गेंद इस गेंद को पुल करते हुए लेग साइड में खेलना चाहते थे लेकिन नाकाम रही है प्लेयर। दस स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। पांच ओवर्स और एक गेंद का खेल अब हो चुका है पूरा। जब दानिश कनेरिया थे तो वो खेले ही हैं, जब मतलब कह ले कि वो थे तो उन्होंने खेला, अब अगर कोई और होगा तो वो खेल लेगा। तो स्कोर है अब दस बिना किसी विकेट के नुकसान पे, पाँच ओवर्स और दो गेंदों का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। बहुत कम है भाई, ये भी एक वजह है। बड़ा शॉट डाउन the ground, इमाम के बल्ले से गेंद को जिन्होंने लॉफ्ट किया मिड ऑन के एरिया में जो है वो खेलते हुए दे मारा है चौका। मेरे भाई को गुस्सा क्यों आ रहा है? क्रिकेट विद मी यहाँ पर दोस्त पूछ रहे हैं कि पाकिस्तान में कोई भी टैलेंटेड हिंदू प्लेयर नहीं है जो कि पाकिस्तान की टीम के अंदर खेल सके। आपको शायद ज़्यादा नॉलेज हो क्रिकेट विद मी, क्योंकि आप अच्छे से फॉलो करते हैं क्रिकेट को और क्रिकेट के ऊपर अपना ओपिनियन भी देते हैं, तो बताएं ज़रा इस बारे में अगर कोई है आपके पास इन्फॉर्मेशन। चौदह होते हुए स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। SRI LANKA ने कितने स्कोर बनाए हैं और इनके कितने आउट हो गए हैं? खुबैब अहमद भाई, SRI LANKA की टीम ने दो सौ उनासी रन बनाए, ऑल आउट हो गई है टीम SRI LANKA और अब पाकिस्तान की बारी है और पाकिस्तान ने चौदह रन बना लिए हैं अब। And Pakistan need another one hundred sixteen runs. Arvind भाई ये इनका कमेंट पढ़ लीजिएगा क्रिकेट विद मी का। He has better knowledge than me about regarding this matter. Imam breaks break the record of Naseem Shah in dot balls. <laughs> चलिए देखते हैं कि क्या बनता है। एक सौ छियानवे पे आठ आउट हो चुके हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान एक सौ छियानवे पे पंद्रह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। अब ओवर की रहेगी अगली गेंद, दो कट करना चाहते थे, गेंद बहुत ज़्यादा टर्न हुई और गेंद बल्ले के पास से गुजरते हुए विकेट कीपर के पास गई। बहुत ही ज़्यादा टर्न हुई है गेंद। रमेश मेंडिस जो है वो एक अच्छे टर्न टर्नर है बॉलर के, बॉल के बीट हुए प्लेयर और गेंद जो है वो बल्ले को मिस करते हुए विकेट कीपर के पास गई। अब <clears throat> तो विकेट अब ऐसी ही है और विकेट के ऊपर अब देखते हैं कि पाकिस्तान की प्लेइंग स्ट्रैटेजी क्या रहती है। अपील हुई एल बी डब्ल्यू की, लेकिन not out का सिग्नल अंपायर की तरफ से। <coughs> तो साथ ही साथ जो है वो थोड़ी एग्रेसिवनेस भी जो है वो शो करने की ज़रूरत है यहाँ से। अब पंद्रह बिना किसी विकेट के नुकसान पे।
जी बिल्कुल, दानिश कनेरिया थे और उसके बाद अभी तक कोई भी हाई लेवल के ऊपर जो है वो प्लेयर हमें नहीं दिखा, क्योंकि अगर होता तो पाकिस्तान की कायद आज़म ट्रॉफ़ी के अंदर होता कोई प्लेयर, अगर होता तो यहाँ पर पी एस एल के अंदर होता, लेकिन अभी तक तो कोई भी प्लेयर नज़र नहीं आया है। पंद्रह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे, छः का खेल हो चुका है पूरा। <coughs> जी बिल्कुल, अगर देखा जाए तो तादाद में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तीस पैंतीस करोड़ के ऊपर अगर एक कंट्री में कोई आ, मतलब क्या ले कि रिलीजन के लोग रहते हैं तो फिर वो खेल सकते हैं किसी भी टीम के अंदर करोड़्स में। और यहाँ पर तो मेरा ख्याल कोई दो तीन परसेंट जो है पॉपुलेशन होगी अब हिंदूज़ की, तो ये भी एक फ़र्क है और कोई बात नहीं है यहाँ पे। आइए मैच की तरफ वापस आते हैं। सोलह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे, छः ओवर्स और एक गेंद के बाद। तो क्या हो गया अचानक? Never play a cut shot against an incoming ball of a spinner. जी बिल्कुल, राबा जसूरिया जिनके ओवर की अगली गेंद विकेट विकेट ये गेंद जिसे अब्दुल्ला शफीक ने बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए मिड ऑन के एरिया में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं। इन सभी प्लेयर्स का इम्तिहान होगा जब पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया का टूर करेगी। सोलह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे, छः ओवर्स और दो गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। अब्दुल्ला आठ सोलह गेंदों का खेला हुआ उन्होंने सामना यहाँ पर ओवर की अगली गेंद को कवर्स के एरिया में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका जो है वो मौजूद नहीं है। डॉट के साथ सोलह है स्कोर बिना किसी विकेट। नहीं, वायरस नहीं है, बस वो जो है कि कभी कभार। और खूबसूरत गेंद है, बहुत ही अच्छी गेंद, बड़ी अपील हुई है कैच की, लेकिन not out दिया गया है अब अंपायर की तरफ से। और आउट होते हुए अब्दुल्ला शफीक। जी हाँ दोस्तों, आउट होते हुए अब्दुल्ला शफीक, विकेट कीपर का एक अच्छा कैच। और अब्दुल्ला शफीक कह रहे हैं कि उनको तो लग रहा है कि वो not out है और रिव्यू लिया गया है। अब्दुल्ला शफीक ने रिव्यू ले लिया है दोस्तों। पाकिस्तान की टीम अपनी पहली विकेट को ऑफिशियली लूज कर चुकी है, लेकिन यह है कि रिव्यू लिया गया है और अब देखते हैं कि रिव्यू के अंदर कामयाबी मिलती है या नहीं मिलती है। अब्दुल्ला शफीक का यह कहना कि ये गेंद उनके बल्ले के साथ नहीं टकराई है। बहरहाल अब देखते हैं कि अब अब्दुल्ला शफीक सर्वाइव कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। और शान मसूद ने हेलमेट और ग्लव्स पहन लिए हैं। अब्दुल्ला बिल्कुल भी श्योर नहीं है कि ये गेंद उनके बल्ले से टकराई है या नहीं। मुझे लग रहा है कि ये गेंद उनके बल्ले से टकरा गई है। जी बिल्कुल, I think there is a definite edge, ऐसा लग रहा है। और अब जो है वो अब्दुल्ला शफीक बॉल ट्रैकिंग का वेट कर रहे हैं पाकिस्तान के ये प्लेयर, और लग यूँ रहा है कि उनको लौटना पड़ेगा वापस। सोलह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे, दो सौ एक पर नौवीं विकेट टीम पाकिस्तान की गिरी हुई है। और अब देखते हैं कि यहाँ पर सिचुएशन क्या रहती है।
तो दोस्तों बॉल ट्रैकिंग अब आते हुए और बॉल ट्रैकिंग की मदद से देखते हैं कि अब्दुल्ला शफीक बच पाएंगे नहीं बच पाएंगे। शुरुआत इनकी बहुत ही अच्छी हुई थी, लेकिन उसके बाद इनकी क्रिकेट जो है वो हमें डाउन एंड आउट होते हुए दिखाई दी काफ़ी ज़्यादा। तो सोलह है स्कोर बिना किसी विकेट के नुकसान पे। बॉल ट्रैकिंग का वेट किया जा रहा है एंड रिप्ले की मदद से देखा गया तो रिप्ले की मदद से जो है वो ये चीज़ थोड़ी सी देखने लायक थी कि रिव्यू मतलब रिप्ले की मदद से तो ये चीज़ दिखाई दी कि ये गेंद ने अपना जब बल्ले के पास से गुजरी तो अपना रास्ता जो है वो बदला। बहरहाल अब देखते हैं रिव्यू टाइम, बॉल ट्रैकिंग का वेट किया जा रहा है काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हुए बॉल ट्रैकिंग, और देखते हैं कि अब बॉल ट्रैकिंग बॉल ट्रैकिंग का ही जो माफ़ कीजिएगा बॉल ट्रैकिंग नहीं, यहाँ पर अल्ट्रा एज का जो है वो दोस्तों वेट किया जा रहा है। अल्ट्रा एज PAKISTAN की टीम ने रिव्यू लिया है, अल्ट्रा एज का जो है वो दोस्तों वेट किया जा रहा है और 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 काफ़ी ज़्यादा टाइम लेते हुए जी बिल्कुल दोस्तों अल्ट्रा एज जब आ चुका है और अल्ट्रा एज की मदद से ये चीज़ देखी जा सकती है कि ये गेंद बल्ले के किनारे से टकराई है। जी बिल्कुल दोस्तों ये गेंद बल्ले के किनारे से टकराते हुए और इस तरह टीम PAKISTAN अपना रिव्यू लूज करते हुए विकेट को भी लूज करते हुए सोलह के स्कोर पर पहली विकेट गिरते हुए टीम PAKISTAN की। एंड अब्दुल्ला शफीक ने जो है वो रिव्यू भी ज़ाया करवाया टीम PAKISTAN का। आज के इस दिन के अंदर कितने ओवर्स का खेल बाकी है ये सवाल किया जा रहा है हमसे, तो आपको बता देते हैं हम कि आज के इस दिन के अंदर नौ ओवर्स का खेल अभी होना है बाकी, nine overs to go today. यहाँ पर टाइम की बात की जाए तो टाइम जो है वो अब फिफ्टी थर्टी फोर मिनट्स का टाइम जो है वो दोस्तों बाकी है। विकेट कीपर की टांगों में जाकर ये गेंद जो है वो उलझ गई थी और उसके बाद उन्होंने एटलीस्ट जब इस गेंद को कैच किया तो कैच होने के बाद जो है वो अंपायर ने आउट दिया। अब्दुल्ला शफीक दूसरे इनिंग्स के अंदर भी फेल होते हुए और रोकना इस विकेट के ऊपर एक अच्छी स्ट्रैटेजी नहीं है। इस चीज़ को जितनी जल्दी टीम PAKISTAN समझ लेगी उतना ही बेहतर रहेगा। अब्दुल्ला शफीक पिछली इनिंग्स के अंदर भी गेंद को रोकते हुए आउट हुए और इस इनिंग्स के अंदर भी जो है वो गेंद को रोकते हुए आउट हुए। और अब दो सौ पाँच रन दूसरी तरफ टीम PAKISTAN, एक का है स्कोर नौ के नुकसान पे। चार के स्कोर पर शाहनवाज दानी, मेहरान मुमताज़ पच्चीस के स्कोर पर अब मौजूद हैं। दो ओवर्स के आसपास का खेल वहां पर बाकी है। जी बिल्कुल बहुत मुश्किल होता है स्पिनिंग ट्रैक के ऊपर बैटिंग करना। उन्नीस सौ चौरासी में कराची की स्पिन विकेट पर सत्तर का टारगेट इंग्लैंड के खिलाफ चेज़ करते हुए PAKISTAN के सात बैट्समैन आउट हो गए थे। जी बिल्कुल ऐसा ही है। और एक सौ चौदह रन का टारगेट चेज़ करते हुए आखिरी इनिंग्स के अंदर इंग्लैंड की टीम PAKISTAN के खिलाफ बहत्तर के स्कोर पर आउट हो गई थी जब यू ए ई का टूर था और इंग्लैंड की टीम ने जो है वो अपने विकेट्स को लूज़ किया था। खैर यहाँ पर अब सोलह स्कोर एक के नुकसान पे छः ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। प्रबात जयसूर्या को अगर आप रोकने की कोशिश में रहेंगे तो फिर मुश्किलात आपके लिए रहेंगी।
PAKISTAN की टीम की अगर बात की जाए तो आपको बताते चलें कि अटैकिंग क्रिकेट ही एक अच्छी चीज़ रह सकती है। बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को मिड विकेट के एरिया में खेला है, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। नौ ओवर्स का खेल अभी बाकी है और PAKISTAN की टीम अगर दो से ज़ायद विकेटों को आज लूज़ कर देती है तो फिर मुश्किलात हो सकती हैं इनको। और दूसरी तरफ PAKISTAN एक ही टीम ऑल आउट हो गई है दो सौ पाँच रन के स्कोर पर टीम इंडिया के खिलाफ। एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ ये गेंद जो कि शान मसूद के लिए थी, जिनसे उन्होंने बैकफुट पर रहते हुए खेल दिया लेग साइड में। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। स्कोर सोलह है एक के नुकसान पे। अब दूसरे हिंदू प्लेयर का नाम अनिल दलपत था, विकेट कीपर थे वो PAKISTAN की तरफ से। कब खेला था इन्होंने ये भी बता दीजिएगा आप मुझे बाबू भैया। बाबू भैया <laughs> नाइट वॉचमैन, नाइट वॉचमैन नहीं थे वो, प्रॉपर बैट्समैन थे वो। नाइट वॉचमैन नहीं आए हैं और अब शान मसूद ही आए हैं बैटिंग करने के लिए, क्योंकि अभी टाइम की बात की जाए तो आधे घंटे का टाइम बाकी है। Sixteen for the loss of one wicket. ग्यारह विकेट लेगा आज जयसूर्या। जयसूर्या ने लास्ट ईयर ग्यारह विकेटें ली थी इसी ग्राउंड के ऊपर PAKISTAN के अगेंस्ट, ये बिल्कुल हमें याद है। और PAKISTAN की टीम ने चौथी इनिंग्स के अंदर तीन सौ चवालीस का टोटल भी चेज़ किया था इसी ग्राउंड के ऊपर। चौथी इनिंग्स सबसे बड़ा स्कोर जो इस ग्राउंड के ऊपर चेज़ हुआ था। सोलह है स्कोर एक के नुकसान पे। सात ओवर्स का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर एक स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद को लेग साइड में खेलने की कोशिश में थे इमाम उल हक, लेकिन इतने अच्छे से वो नहीं खेल पाए। गेंद गई वापस बॉलर के पास, डाउन the ground इस गेंद को हिट किया तो स्कोर सोलह एक के नुकसान पे। सात ओवर्स और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर अब एक स्लिप एक शॉट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद ऑफ स्टंप के काफ़ी ज़्यादा बाहर की ये गेंद, इस गेंद को लीव किया बैटर ने और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। तो प्रेशर अपने ऊपर जो है वो टीम PAKISTAN एक तरह से जो है वो क्रिएट करने की कोशिश में है और देखते हैं कि अब इस प्रेशर सिचुएशन से निकल पाएगी ये टीम या नहीं। सोलह स्कोर एक के नुकसान पे, सात ओवर्स और दो गेंदों के बाद एक स्लिप एक शॉट लेग के साथ ओवर की रहेगी अब अगली गेंद। इस गेंद को बैकफुट पर जाकर पंच कर दिया कवर्स के एरिया में, एक्स्ट्रा कवर की पोजीशन पर फील्डर अब मौजूद, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। अपनी क्रीज से बाहर निकलने की कोशिश में थे ये प्लेयर, यानी कि सिंगल लेने की कोशिश में थे लेकिन नाकाम रहे। तो स्कोर सोलह है एक के नुकसान पे, सात ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। एक स्लिप एक शॉट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद को फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है कवर्स के एरिया में। Defense will not be a good strategy for by Pakistan, I think. They need to score some runs here.
ओवर के लिए गेंद को बैकफुट पर रहते हुए खेल दिया मिड विकेट के एरिया में, अच्छा शॉट इमाम के बल्ले से जिन्होंने इस गेंद को पहुंचा दिया है अब मिड विकेट के एरिया में चौके के लिए बाउंड्री के पार। तो मिलते हुए चौका, चौके की मदद से अब स्कोर है बीस एक के नुकसान पे एक सौ ग्यारह की है और ज़रूरत। हल्की सी शॉर्ट पिच ये गेंद थी और इस गेंद को बैकफुट पर रहते हुए लेग साइड में खेलते हुए दे मारा है चौका। चौके की मदद से अब स्कोर होते हुए बीस एक के नुकसान पे। आज कितनी विकेट गिर सकती हैं? जितने प्लेयर आउट होंगे जितने प्लेयर आउट होंगे उतनी ही विकेटें गिर जाएंगी भाई। अब कितनी कितनी विकेटें गिरती हैं ये तो टाइम ही तो बताएगा। एक स्लिप एक शॉर्ट लेग के साथ ओवर की अगली गेंद को इमाम ने फ्रंट फुट पर आकर ऑफ साइड में खेला है, कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। एक चीज़ को तो समझ गए हैं शायद इमाम उल हक के इस विकेट के ऊपर शॉट्स को लगाना जो है वो मतलब अपनी क्रीज से बाहर निकलना जो है वो इतनी अक्लमंदी वाली बात नहीं है, तो इसलिए वो अपनी क्रीज के अंदर रहते हुए गेंदों को खेल रहे हैं। अब एक सौ ग्यारह की अभी भी है ज़रूरत, तो कुछ भी हो सकता है इस मैच के अंदर। एक विकेट गिर चुकी है और आज के इस दिन के अंदर जो खेल होना बाकी है उसकी अगर बात की जाए तो वो भी हम आपके साथ शेयर कर देते हैं कि आज के इस दिन के अंदर जो है वो कितने ओवर्स का खेल होना बाकी है। अब आपके सामने आ जाएगा वो भी टारगेट। तो दोस्तों अगले ओवर के अब होते हुए शुरुआत यहाँ पर शान मसूद ने कदमों का सहारा लेकर इस गेंद को मिड विकेट के एरिया में खेलते हुए एक रन को जो है वो बआसानी पूरा कर लिया है। <clears throat> तो आज के इस दिन के अंदर आठ ओवर्स का खेल जो है वो भी होना बाकी है, जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। एक सौ दस रन की ज़रूरत है ये वाला मुकाबला जीतने के लिए टीम पाकिस्तान। एक बनाया हुआ है शान ने, तीन गेंदों का किया हुआ सामना, इमाम ने ग्यारह बना रखे हैं और अब इमाम उल हक जो है वो स्ट्राइकर एंड पे मौजूद हैं। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद को जो कि अंदर आती हुई गेंद पैड्स पे टकराई और इस गेंद को खेलते हुए लेग साइड में एक रन को पूरा कर लिया। फाइन लेग के एरिया में गई ये गेंद सिंगल के इजाफे के साथ अब स्कोर है बाईस एक के नुकसान पे आठ ओवर्स और दो गेंदों के बाद। <clears throat> चार दिन बैटिंग आसान नहीं है, उनकी विकेट भी बहुत जल्दी गिरी, तो सही खेल रही है टीम पाकिस्तान। और है बाईस एक के नुकसान पे, twenty two for the loss of one wicket. आठ ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। जैसे ये वाला मुकाबला अब ख़त्म होगा तो उसके बाद जो है वो यहाँ पर कह लीजिए कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का मैच जो है वो हम आपके साथ लेकर आ जाएंगे। वसीम बारी के रिटायर होने के बाद अनिल दिलप्रीत टीम में आए थे उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ पचासी में। ग्रेट नॉलेज बाबू भाई।
तो बाईस स्कोर एक के नुकसान पे टीम PAKISTAN। आठ ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ शान के लिए गेंद जिसे उन्होंने बैकफुट पर जाकर पंच कर दिया है कवर्स के एरिया में। उम्दा ये शॉट शान मसूद के बल्ले से और गेंद स्लोली स्लोली बढ़ते हुए एक्स्ट्रा कवर के लिए एरिया में चार रन के लिए बाउंड्री के पार। एक बेहतरीन चौका शान मसूद के बल्ले से एक सौ पांच रन की दूरी पर PAKISTAN की टीम इस जीत से। So twenty six for the loss of one wicket, eight point four overs का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। ओवर्स की कोई कमी नहीं है, लेकिन ये है कि यहाँ पर अगर एक्स्ट्रा डिफेंसिव मोड में जाकर खेलती है टीम PAKISTAN तो फिर भी इनको काफ़ी हद तक मुश्किलात आने वाली हैं। So that's why they need to score some quick runs here. एक सौ पाँच की है अभी और ज़रूरत। आज के इस दिन के अंदर सात ओवर्स का खेल अभी होना है बाकी इस दो गेंदों के बाद। एक फील्डर स्लिप पर, एक फील्डर लेग स्लिप पर, एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पे अब मौजूद हैं। यहाँ पर प्राबत जसूरिया गेंद करवाते करवाते रुक गए, गेंद जो है वो दोबारा करवानी पड़ेगी इनको। PAKISTAN ने एक का स्कोर क्यों हटा दिया? एम डी अहमद भाई बस ब्रेक आई हुई है, हम लगा देते हैं। आपको पार्टनरशिप और रिमेनिंग ओवर्स दिखाने थे तो इसलिए मैंने वो पहले के हटा दिया। बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया है और सिंगल के इजाफे के साथ अब स्कोर सत्ताईस है एक के नुकसान पे। स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए आसानी के साथ जो है वो इन रन्स को पूरा किया। Twenty seven for the loss of one wicket, eight point five overs का खेल हो चुका है पूरा। एक स्लिप और एक लेग स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद को डाउन the ground खेलते हुए अपनी क्रीज से बाहर आकर लॉन्ग ऑन के एरिया में खेलकर एक रन को पूरा कर दिया गया। सिंगल के इजाफे के साथ अट्ठाईस स्कोर एक के नुकसान पे। चार सौ लाइक्स कर दिए आप सभी ने, छप्पन सौ के करीब दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका वीडियो को लाइक करने के लिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। छः लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ एक दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अट्ठाईस पे एक आउट। वेदर की अगर बात की जाए तो कल के दिन के वेदर के हवाले से दोस्त पूछ रहे हैं कि ये मैच ड्रॉ हो जाएगा, तो भाई आपको बता दूं मैं कि आज पूरे के पूरे दिन जो है वो बारिश नहीं हुई, सिर्फ पंद्रह मिनट खेल जो है वो लेट शुरू हुआ था। और कल के दिन की अगर बात की जाए तो कल थ्रू आउट the day बारिश होने के चांसेस पैंतीस परसेंट है। आज भी इतने ही थे, कल पूरे के पूरे दिन के अंदर बारिश के चांसेस आज जितने ही हैं। आज भी लगभग तीस परसेंट बारिश के चांसेस थे और कल भी। बैकफुट पर जाकर ओवर की पहली गेंद को कट किया है लाजवाब तरीके से इमाम उल हक ने पॉइंट के फील्डर के पास से चार रनों के लिए।
और इस चौके की मदद से अब सिंगल फिगर्स में आते हुए जो टारगेट है वो अब और कम होते हुए चौके की मदद से स्कोर अब हो चुका है बत्तीस एक के नुकसान पे। नौ ओवर्स और एक गेंद का खेल अब हो चुका है पूरा। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का स्कोर भी दिखा दें। जी बिल्कुल, हम वो भी दिखा देंगे आपको जैसे ही ये मैच फिनिश होता है। वहाँ पर लंच ब्रेक आ गई है। एक सौ सात रन हैं टीम ऑस्ट्रेलिया का स्कोर दो के नुकसान पे पच्चीस ओवर्स के बाद सवा चार के रन रेट के साथ खेलते हुए टीम ऑस्ट्रेलिया। स्टीव स्मिथ ने तैंतीस रन बनाए चौंतीस गेंदों के ऊपर, एक छक्का और चार चौके। <clears throat> Jimmy Anderson wicket नहीं ले पा रहे, जो कि थोड़ी परेशानी वाली बात है टीम इंग्लैंड के लिए। उनकी सात सौ विकेटें जो है वो पूरी होने वाली हैं और देखते हैं कि वो ऐसा कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे। सात सौ विकेटों को पूरा। एक फील्डर स्लिप पर, एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पर ओवर की अगली गेंद को इमाम उल हक ने डाउन the ground खेलते हुए लॉन्ग ऑन के एरिया में एक रन को पूरा कर लिया है। सिंगल के इजाफे के साथ तैंतीस स्कोर एक के नुकसान पे। दोस्त का सवाल है कि दिन का खेल कब ख़त्म होगा, तो दिन का खेल अब जो है वो क्या लेके बाईस मिनट के बाद हमें पूरा होते हुए दिखाई देगा, ख़त्म होते हुए दिखाई देने वाला है। शान मसूद छः के स्कोर पर छः गेंदों का किया हुआ है उन्होंने सामना। इमाम उल हक सत्रह के स्कोर पर तैंतीस गेंदों का कर रखा है उन्होंने सामना। एक स्लिप एक शॉर्ट लेग के साथ इमाम के लिए, माफ कीजिएगा यहाँ पर शान मसूद के लिए गेंद बहुत ही उम्दा ये गेंद बल्ले के आउटसाइड एज को बीट करते हुए गई है विकेट कीपर के पास। डॉट के साथ तैंतीस स्कोर एक के नुकसान पे नौ ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब जो कि हो चुका है पूरा। दिन का खेल समाप्त होने वाला है, ख़त्म होने वाला है और आज पाँच से छः ओवर ही बचे हुए हैं। कदमों का सहारा लेकर इस गेंद को खेल दिया है लॉन्ग ऑफ के एरिया में, मिड ऑफ के एरिया में शानदार फील्डिंग एफर्ट, डाइव करते हुए इस गेंद को रोकते हुए बचाया है यकीनी चौका। Brilliant fielding effort by the fielder जो कि अब मिड ऑफ की पोजीशन पर थे, उन्होंने इस गेंद को रोका और बचाया है यकीनी चौका। स्कोर अब चौंतीस है के नुकसान पे। Pakistan A versus India A दो सौ छह का टारगेट है टीम कह लीजिए कि यहाँ पर पाकिस्तान ए के लिए। डाउन the ground इस गेंद को एक बार फिर से हिट करते हुए इमाम उल हक के एक और सिंगल को पूरा कर चुके हैं। सिंगल के इजाफे के साथ पैंतीस स्कोर टीम पाकिस्तान ए का। दस ओवर्स का खेल अब हो चुका है पूरा। दिन के खेल में है छह ओवर्स। बाबर इसके बाद अभी आएंगे बैटिंग करने के लिए, शकील आएंगे, सरफराज आएंगे, आगा आएंगे। तो चार प्लेयर ऐसे हैं जो कि इसके बाद बैटिंग कर सकते हैं, अच्छी बैटिंग कर सकते हैं। फिर नोमान, शाहीन, नसीम और अहमद, अबरार अहमद, ये वो प्लेयर्स हैं जो जिनके ऊपर इतनी डिपेंडेंसी जो है वो नहीं रखी जा सकती, लेकिन ये भी बैटिंग कर सकते हैं।
<clears throat> मोहम्मद यूसुफ भाई बोलते हुए कि मैंने बोला था एक सौ तीस का टारगेट होगा, जवाब ने भाई आपकी प्रेडिक्शन फिर सही साबित हुई। Thirty five for the loss of one wicket. यहाँ पर अब दस ओवर्स का खेल पूरा हो चुका है, छः ओवर्स का खेल अभी होना है बाकी। पाकिस्तान जो है वो आज के इस दिन के अंदर जीत सकता है। शाह शुएब भाई का ये पूछना, नहीं जी आज के इस दिन के अंदर नहीं जीतेगा, क्योंकि छः ओवर्स हैं, छियानवे रन बनाने, ये कौन सा टी टेन का मैच चल रहा है। टी टेन में भी इतने जो है वो रन्स नहीं बनते हैं। मेरा ख्याल वो जो होता है ना super eight, Hong Kong super sixes, उसके अंदर इतने रन्स बन जाते थे। आपको याद है वो tournament Hong Kong super sixes वाला? बैकफुट पर रहते हुए इस गेंद को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया है। स्कोर छत्तीस एक के नुकसान पे, छत्तीस पे एक। एक फील्डर स्लिप पर, एक फील्डर लेग स्लिप की पोजीशन पर और एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पर अब मौजूद हैं। यहाँ पर ओवर की अगली गेंद को जो कि टप्पा खाते हुए हल्की से अंदर की तरफ आई, बल्लेबाज ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। छत्तीस स्कोर एक के नुकसान पे। Thirty six for the loss of one wicket, ten point two overs का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। उन्नीस सौ चौरासी उन्नीस सौ पचासी में डेब्यू हुआ था प्लेयर का, डेब्यू हुआ था हिंदू प्लेयर अनिल दलपित विकेट कीपर का इंग्लैंड के खिलाफ। बाबू भैया का ये एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये नॉलेजफुल नॉलेजफुल जो है वो रिव्यू। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। छत्तीस स्कोर एक के नुकसान पे। इस किस्म के क्रिकेट फैंस की हमें इस चैनल के ऊपर ज़रूरत है जो कि अपनी राय का इजहार कर रहे हैं और हमें हमारे नॉलेज में भी इजाफा कर रहे हैं। बड़ी अपील हुई है कैच की और आउट होते हुए शान मसूद दूसरी विकेट को लूज करते हुए टीम पाकिस्तान। छत्तीस पे दूसरी विकेट गिरते हुए शान मसूद अपनी क्रीज से बाहर निकलकर इस गेंद को लेग साइड में खेलने की कोशिश में थे और अपनी एक और विकेट को लूज कर दिया है टीम पाकिस्तान ने। वाओ, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। और एल्बी मॉर्कल जिनको हफ्ता हुआ है अभी पाकिस्तान के कैंप को ज्वाइन करते हुए किए हुए, वो अब यकीनन <laughs> थोड़े से जो है वो नर्वस होंगे कि ये कैसी टीम है। शान मसूद आउट हुए हैं, अपनी क्रीज से बाहर निकलकर इस गेंद को डिफेंड करने के लिए गए और राबत जयसूर्या दूसरे विकेट लेते हुए।
तो thirty six for the loss of two wickets, दस ओवर्स और चार गेंदों का खेल अब हो चुका है पूरा। नाइट वॉचमैन नोमान आ चुके हैं। लो जी एक और विकेट अब टीम श्रीलंका को गिफ्ट करने का प्लान जो है वो कर दिया हुआ है PAKISTAN ने। नुमान आ चुके हैं, नुमान कैसे चलेंगे? <clears throat> सो, दोस्तों दूसरे विकेट गिरते हुए और नुमान अब आ चुके हैं बैटिंग करने के लिए। इनसे अब जो है वो PAKISTAN की टीम को आज टिके रहने की एक्सपेक्टेशंस हैं, देखते हैं कि वो अब ऐसा कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। पाँच सौ लाइक्स किए हुए हैं, सात हज़ार दोस्त हमारे साथ हैं। वीडियो के नीचे आपको अंगूठे का ऊपर की तरफ निशान मिलेगा, उसको जाकर दबाते हुए आप हमारे इस चैनल, इस फैमिली का जो है वो हिस्सा बन सकते हैं। छत्तीस स्कोर दो के नुकसान पे दस ओवर्स और चार गेंदों के बाद चौदह मैचेस के अंदर दो सौ पचहत्तर रन हैं, उन्नीस की एवरेज उन्नीस की एवरेज है उन्नीस इनिंग्स के अंदर और एक फिफ्टी इन्होंने लगाई हुई है। सत्तानवे जो है वो इनका बेस्ट स्कोर है टेस्ट मैच क्रिकेट के अंदर। <clears throat> Defence अगर आप करेंगे तो फिर आपका चल पाना, रुक पाना जो है वो इतना आसान काम नहीं है। So that's why you need to play some aggressive cricket. अगर कल बारिश होगी तो क्या होगा? नहीं, इतनी बारिश नहीं है कल के दिन के अंदर। बारिश थोड़ी बहुत ज़रूर बताई गई है लेकिन इतनी बारिश नहीं है। पैंतीस परसेंट ही बारिश के चांसेस हैं। टप्पा लेते हुए ये गेंद जो कि हल्की सी अंदर की तरफ आई, इस गेंद को डिफेंसिव मोड में जाकर खेल दिया है। अब लेफ्ट साइड में कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। एक हज़ार लाइक्स आपको पूरे करने, छः सौ के ऊपर कर दिए हुए हैं आपने, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ देने के लिए। <clears throat> छत्तीस स्कोर दो के नुकसान पे यहाँ पर ओवर के अगली गेंद को वापस खेला है, बॉलर के पास कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं है। ये जो पिचानवे रन है यकीनन PAKISTAN को अब डेढ़ सौ दो सौ के बराबर फील हो रहे होंगे, क्योंकि ये एक ऐसी टीम है जिनका कुछ पता नहीं चलता, कभी ऊपर कभी नीचे होती रहती है और ये बहुत ही क्रूशल जो है वो टाइम है। एम डी अहमद भाई पूछते हुए बाबर क्यों नहीं आए बैटिंग करने के लिए? वो इसलिए क्योंकि दिन का खेल अब पूरा होने वाला है, पाँच ओवर्स का खेल अभी बाकी है। सो that's why Babar जो है वो अब नहीं आए, बाबर जो है वो बैटिंग करने के लिए नहीं आए। नाइट वॉचमैन को जो है वो अब बैटिंग करने के लिए भेजा गया है। <clears throat> आठ विकेटों की दूरी पर है टीम श्रीलंका जीतने से, PAKISTAN की टीम पिचानवे रन की दूरी पर है इस मैच को जीतने से। Let's see what happens. Interesting बनाया बना सकती है टीम PAKISTAN इस मैच को, क्योंकि दो मेन ओपनर प्लेयर्स को जो है वो लूज़ कर दिया है उन्होंने शुरुआत में। छत्तीस स्कोर दो के नुकसान पे ग्यारह का खेल अब होते हुए पूरा। इमाम उल हक हैं स्ट्राइकर एंड पे मौजूद, जिन्होंने इस ओवर की अगली गेंद को लॉन्ग ऑन के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया है। तो इमाम ने सिंगल ले ली है और सिंगल के साथ वो अब ऑफ स्ट्राइक हो चुके हैं। चौरानवे की है अब ज़रूरत। <clears throat> बाबर डरता है इसलिए नहीं आया। ओ भाई बस कर दें। <laughs> असरार भाई, हर टीम जब दिन का खेल पूरा होने वाला होता है तो फिर वो नाइट वॉचमैन को ही भेजती है, सही है ना? या तो वो अकेली PAKISTAN की टीम ने जो है वो अगर ऐसा किया हो तो फिर आप बोल सकते हैं ऐसा। अजीब सी बातें बोलते हैं यहाँ पर आप सब भी। दो फील्डर स्लिप पर हैं, एक फील्डर शॉर्ट लेग की पोजीशन पर मौजूद हैं। यहाँ पर ओवर की गेंद, शानदार गेंद, बड़ी अपील, वंस अगेन कैच की, लेकिन बचते हुए प्लेयर नोमान। <clears throat> गेंद बहुत ज़्यादा टर्न हो रही है, टप्पा खाने के बाद घूम रही है। क्रिकेट की इन्फो होती है, कोई बात नहीं, अभी आएंगे तो इनसे इनका इन्फॉर्मेशन लेते हैं। बाबू भैया अभी नए हैं ना। सैंतीस स्कोर, दो के नुकसान पे, दो स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद को बैकफुट पर रहते हुए कवर्स के एरिया में खेला है। एक और डट डिलीवरी, नोमान जो है वो अब स्ट्राइक पे मौजूद है। नोमान भैया बॉलिंग तो अच्छी की थी आज और अब बैटिंग की भी ज़रूरत पेश आई है। अगर पंद्रह से बीस रन भी बना देते हैं तो ये एक अच्छी चीज़ रहेगी। रमेश मेंडिस की गेंद बहुत ज़्यादा टर्न हो रही है। यहाँ पर दो स्लिप के साथ रमेश की ओवर की अगली गेंद, इस गेंद को बैकफुट पर रहते हुए पॉइंट के एरिया में खेला है। एक और डॉट डिलीवरी। संदेश जाए, जी जी बिल्कुल अरविंद भाई, अगर कोई होगा तो यकीनी तौर पर आएगा टीम के अंदर, क्योंकि आजकल मीडिया का दौर है और अगर कोई भी अच्छा प्लेयर हो तो यकीनन वो I P L P S L भी खेलेगा, कायद आज़म ट्रॉफ़ी भी खेलेगा, और अगर लोगों की नज़रों में आएगा तो फिर ज़ाहिर सी बात है वो टीम के अंदर भी आएगा। अभी अभी शेख हैं एक प्लेयर जो कि क्लब लेवल की क्रिकेट खेलते हैं। दो फील्डर स्लिप की पोजीशन पे अब मौजूद यहाँ पर रमेश मेंडिस की ये गेंद, इस गेंद को लीव किया खतरनाक तरीके से, जाने दिया विकेट कीपर के पास। सैंतीस स्कोर, दो के नुकसान पे। इस टाइम पे नाइट वॉचमैन को इसलिए भेजा जाता है क्योंकि क्योंकि जो लाइट होती है वो काफ़ी लो होती है, सो that's why खेलना जो है वो थोड़ा मुश्किल होता है। तो नाइट वॉचमैन ही आता है जब चार पाँच ओवर्स बचे हों। तो चार ओवर्स का खेल भी होना है बाकी, चौरानवे रन चाहिए टीम PAKISTAN को जीतने के लिए। सैंतीस रन ऑलरेडी बन चुके हैं, तीन के ऊपर के रन रेट के साथ टीम PAKISTAN जो है वो अब हमें खेलते हुए दिखाई दे रही है। सात सौ लाइक्स पूरे कर दिए हुए हैं आप सभी ने वीडियो के ऊपर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आठ साथ देने के लिए, वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। इसके बाद हम आपके साथ एशेज़ का मुकाबला जो है वो शेयर करने वाले हैं। <clears throat> गले को पता नहीं क्या हो गया है। तो दोस्तों प्राबैद्य सूर्या दो ओवर्स करेंगे, रमेश मेंडिस दो ओवर्स करेंगे और सामना करेंगे अभी इमाम उल हक। बड़े प्लेयर हैं इमाम उल हक और देखते हैं कि कैसी क्रिकेट खेलते हैं अब इमाम उल हक। एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ और की है अगली गेंद ऑन पैड, ये गेंद बल्ले के किनारे से टकराते हुए जाकर ये गेंद पैड से टकराई, हल्की से अपील ज़रूर हुई लेकिन not out दिया गया है अब अंपायर की तरफ से। डॉट के साथ अब स्कोर सैंतीस से दो के नुकसान पे।
नाइट वॉचमैन टॉर्च लेकर आता है क्या? <laughs> सही है। एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ इमाम के लिए गेंद जिसे उन्होंने अपनी क्रीज से बाहर आकर इस गेंद को बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए ऑफ साइड में खेला है। एक और डॉट डिलीवरी। तो सैंतीस स्कोर दो के नुकसान पे अब बारह ओवर्स और दो गेंदों के बाद। यहाँ पर अब इमाम उल हक जो है वो दोस्तों लगातार बने हुए हैं स्ट्राइक पर। ये जो अगली इक्कीस गेंदें हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। इन इक्कीस गेंदों की अगर बात कर लेते हैं तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं क्योंकि प्लेयर्स थोड़ा स्ट्रगल कर सकते हैं। सैंतीस स्कोर दो के नुकसान पे बारह ओवर्स और तीन गेंदों के बाद यहाँ पर इमाम के लिए गेंद जिसे उन्होंने बैकफुट पर रहते हुए पॉइंट के एरिया में खेला है। कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। डॉट के साथ सैंतीस है स्कोर दो के नुकसान पे बारह ओवर्स और चार गेंदों के बाद। तीन ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अभी होना है बाकी। पैंसठ सौ के करीब दोस्त हमारे साथ मौजूद हैं। Thank you so much. एक स्लिप एक लेग स्लिप के साथ ओवर की अगली गेंद को इमाम उल हक ने फ्रंट फुट पर आकर बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। तो सैंतीस है स्कोर दो के नुकसान पे बारह ओवर्स और पाँच गेंदों के बाद। Saud Shakeel also in O D I team. तो देखते हैं कि अगले आने वाले टाइम के अंदर उनको जो है वो ओ डी आई टीम के अंदर शामिल किया जाता है या नहीं किया जाता। ऑन पैड ये गेंद जिसे खेल दिया बल्लेबाज ने मिड विकेट के एरिया में एक रन का होते हुए फिर से इजाफा। दूसरे के लिए भी आना चाहते थे, रन आउट का खतरा <clears throat> और रन आउट होते हुए जी हां दोस्तों पाकिस्तान की टीम एक और विकेट को लूज करते हुए पैनिक बटन दब गया है। नोमान भागना शुरू कर दिया उन्होंने और रन आउट हो गए हैं दोस्तों। थर्ड अंपायर के पास सब जाया गया है लेकिन यकीनन ये प्लेयर रन आउट है यहाँ पर अब क्लियरली देखा जा सकता है। सो पैनिक बटन जो है वो दोस्तों दबते हुए पाकिस्तान की तरफ से अब नोमान रन आउट हो चुके हैं। सिंगल के लिए दौड़ बैठे, उनके साथी प्लेयर बिल्कुल भी तैयार नहीं थे और इस तरह टीम श्रीलंका को मिलते हुए तीसरी विकेट और मैच जो है वो फिर से इंटरेस्टिंग, फिर से जो है वो इंटरेस्टिंग होते हुए नुमान आउट हो चुके हैं जिनको ये काम दिया गया था कि उनको आज के इस दिन के अंदर सरवाइव करते हुए खेलना है, लेकिन वो अब आउट हो चुके हैं। तो दोस्तों विकेट गिरते हुए, विकेट जो है वो अब बड़ी गिरते हुए, बड़ी तो नहीं लेकिन जो भी थी विकेट गिरते हुए और अब नाइट वॉचमैन आउट हो चुके हैं। नाइट वॉचमैन को जो काम दिया गया था वो नहीं कर पाए और आउट होकर गए हैं अब वो पवेलियन की तरफ वापस। हुआ श्रीलंका की टीम अभी भी इस मैच के अंदर है।
अभी भी जो है वो दोस्तों इस मुकाबले के अंदर मौजूद टीम श्रीलंका, नए आने वाले प्लेयर हैं बाबर आजम। और यहाँ पर अगर इन तीन ओवर्स के अंदर टीम श्रीलंका को एक और विकेट मिल गई तो समझ लीजिए कि फिर श्रीलंका की टीम की जो परफॉर्मेंस, मतलब उनके पास जो है वो कमबैक करने का एक बेहतरीन चांस मौजूद रहेगा इस मुकाबले के अंदर। पैनिक बटन ऑन हुआ, आउट हुए यहाँ पर। अब ये प्लेयर नाम है जिनका नाम है जिनका नुमान अली। और अब नए आने वाले प्लेयर बाबर आजम अड़तालीस के एवरेज के साथ खेलते हुए अड़तालीस मैचेस के अंदर ही इन्होंने सैंतीस सौ नौ रन जो है वो बना रखे, एक सौ छियानवे इनका बेस्ट स्कोर है टेस्ट मैच क्रिकेट के अंदर। तो मैच को कहीं ना कहीं जो है वो अब इंटरेस्टिंग बना दिया है टीम जो है वो यहाँ पर इंग्लैंड, माफ़ कीजिएगा श्रीलंका ने। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच वहाँ पर अब लंच ब्रेक आई हुई है और देखते हैं कि जो है वो मैच के अंदर क्या सिचुएशन रहने वाली है। बहरहाल बाबर आजम जो कि स्ट्राइक पे मौजूद हैं, बल्ले का अंदरूनी किनारा लेते हुए ये गेंद जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की गेंद थी, इस गेंद को संभलते हुए बैटर ने खेला है। बल्ले का आउटसाइड एज लेते हुए ये गेंद अब गई है बल्ले के एक रन को पूरा किया नुमान ने, दूसरे के लिए वापस आए और आसानी के साथ जो है वो दोस्तों रन आउट किया। यहाँ पर बाबर आजम के लिए गेंद, विकेट विकेट ये गेंद, इस गेंद को संभलते हुए बैटर ने खेल दिया है वापस। बॉलर के पास कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। ये जो अगली कुछ गेंदें हैं ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो दोस्तों गेंदें रहने वाली हैं इस मैच के तनाजुर में, क्योंकि अगर पाकिस्तान की टीम के कप्तान यहाँ पर सर्वाइव कर गए तो फिर पाकिस्तान की टीम कल के दिन के अंदर जो है वो इस स्कोर को चेज़ कर सकती है। खैर अब देखते हैं कि ऐसा होने वाला है या नहीं। बाबर आजम स्ट्राइक पे है मौजूद, दो ओवर्स और तीन गेंदों का खेल अभी होना है बाकी। एक और विकेट पाकिस्तान की टीम को मुश्किलात में डाल सकती है आज। बाबर आजम के लिए गेंद जिसे उन्होंने मिड ऑन के एरिया में खेलते हुए एक और सिंगल आ, मतलब पहली सिंगल को पूरा किया, अपना खाता खोला है और उनतालीस होते हुए स्कोर तीन के नुकसान पे जीत के लिए अभी भी बानवे रन की ज़रूरत है। <clears throat> बानवे रन टू विन। Babar Azam और इमाम उल हक आपस में गहरे दोस्त हैं और ये दोस्ती जो है वो इनको अब यहाँ पर निभाने की ज़रूरत। वासिफ भाई कौन आउट हुए? नुमान हुए हैं आउट। नुमान ही बोल रहा हूँ मैं क्योंकि नुमान आउट हुए हैं तो इसलिए वो आउट हुए हैं, सॉरी अगर कुछ गलत बोला गया। दो स्लिप के साथ <clears throat> इमाम के लिए गेंद, शॉर्ट पिच गेंद जिसे उन्होंने उठा दिया मिड विकेट के एरिया में, गेंद हवा में और गेंद गई है अब चौके के लिए बाउंड्री के पार। इंपॉर्टेंट चौका क्योंकि प्रेशर जो है वो पाकिस्तान की टीम के ऊपर आ रहा था लगातार, और इस गेंद को लेग साइड में उठाते हुए इमाम ने दे मारा है चौका और इस चौके की मदद से अब स्कोर हो चुका है तैंतालीस, तीन के नुकसान पे अठासी रन की और ज़रूरत है टीम पाकिस्तान को।
Well that's a four और चौके की मदद से अब तैंतालीस का स्कोर तीन के नुकसान पे। यहाँ पर अब रमेश मैंडस दो स्लिप के साथ और केली गेंद लेकर आए। गेंद क्या, ये गेंद जो कि ऑफ स्टंप के बाहर की थी, इस गेंद को फ्रंट फुट पर आकर कवर्स के एरिया में खेला है। कोई भी रन लेने का मौका मौजूद नहीं। ओवर का खेल अब होते हुए पूरा। Forty three for the loss of three wickets, चौदह का खेल अब जो कि हो चुका है पूरा। इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का इवेंट हमने बना दिया है और जैसे ही ये मैच ख़त्म होगा तो अगले सेशन मतलब अगला सेशन शुरू होगा तो हम इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया का मैच जो है वो आपके साथ लेकर आ जाएंगे लाइव, जिंदा मैच जो है वो आपके साथ लेकर आएंगे। ये मैच फिर स्लीप पे चला जाएगा, सो that's why. तो दोस्तों Prabath Jayasuriya versus Babar Azam once again ये मैच जो कि अब दोबारा से पड़ गया है। प्रभात जयसूर्या वर्सेस बाबर आजम, यहाँ पर पहली ही गेंद, बड़ी अपील एल बी डब्ल्यू की, लेकिन not out का सिग्नल, क्योंकि ये गेंद डाउन the leg side जा रही थी तो इसलिए not out दिया गया है। और अब श्रीलंकन टीम जो कि यहाँ पर रिव्यू शायद देखते हैं कि लिया जाता है टीम श्रीलंका की तरफ से या नहीं लिया जाता, और रिव्यू लेने का फैसला कर लिया है टीम श्रीलंका ने। जी बिल्कुल दोस्तों, review, they are going to take the review here और देखते हैं कि बाबर आजम सर्वाइव करते हैं या नहीं करते, क्योंकि ये गेंद डाउन the leg side जा रही है तो इसलिए लग रहा है कि बाबर आजम बच जाएंगे आसानी के साथ। बहरहाल रिव्यू लिया गया है, रिप्ले की मदद से अगर देखा जाए तो यकीनन देखा जा सकता है कि ये गेंद डाउन the leg side जा रही है। टीम श्रीलंका ने एक्साइटमेंट में आकर ये रिव्यू लिया है, क्योंकि यहाँ पर ये गेंद जो है वो देखने से पता चल रहा है कि डाउन the leg side जा रही है, तो इसलिए प्लेयर अब आसानी के साथ सर्वाइव करते हुए हमें दिखाई देंगे। बहरहाल अब देखते हैं कि बनता है क्या। यहाँ पर अब अल्ट्रा एज की मदद से फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो देखा जाएगा। अल्ट्रा एज जो है वो दोस्तों आ जाएगा और अल्ट्रा एज की मदद से जो है वो देखा जाएगा कि प्लेयर अब आउट है या नहीं है। रिव्यू लिया है अल्ट्रा एज और बॉल ट्रैकिंग जो है वो दोस्तों बताएगी। तो first of all ultra edge की मदद से देखा जा रहा है कि ये गेंद ये गेंद जो है वो बल्ले से नहीं टकराई, सीधा जाकर ये गेंद जो है वो पैड्स पे ही जो है वो टकराई है। तो पैड्स पे टकराते हुए ये गेंद यहाँ पर अब ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के मैच की कवरेज जो है वो दोस्तों अब से कुछ ही देर के बाद स्टार्ट हो जाएगी, जैसे ये मैच खत्म होगा। तो दोस्तों रिव्यू लिया गया बाबर के खिलाफ, लेकिन मेरी एक्साइटमेंट का लेवल इसलिए ज़्यादा नहीं है क्योंकि ये गेंद जो है वो डाउन the leg side, पता नहीं क्यों टीम श्रीलंका ने रिव्यू लिया है। बहरहाल अब बॉल ट्रैकिंग आते हुए और बॉल ट्रैकिंग की मदद से देखा जाएगा तो दोस्तों क्लियरली देखा जा सकता है pitching in line, impact umpire call और विकेट्स को मिस करते हुए ये गेंद पहली ही नज़र में हमें जो है वो इस चीज़ का आइडिया मिल गया था कि ये गेंद डाउन the leg side जा रही है और not out ही दिया जाएगा, और ऐसा ही हुआ है। रिव्यू को लूज करते हुए टीम श्रीलंका। सब्सक्राइब लाजमी तौर पे करिएगा बिल्कुल फ्री में।
इस वीडियो के नीचे जाएंगे आप तो आपको इस वीडियो के नीचे जो है वो रेड कलर का जो है वो नहीं बल्कि रेड नहीं वाइट कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, उसको दबाते हुए बेल के निशान को दबा देंगे तो आप जो है वो इस फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे। बैकफुट पर रहते हुए बाबर आजम ने अपनी क्रीज से बाहर निकलकर इस गेंद को आउटसाइड में खेल दिया। कवर्स की पोजीशन पर अब फील्डर तैनात है जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस। स्कोर तैंतालीस से तीन के नुकसान पे चौथे टेस्ट मैच का पहला दिन। बाबर आजम है अब स्ट्राइक पे मौजूद। ओवर की रहेगी तीसरी गेंद बाबर आजम के लिए, जिसे उन्होंने बैकफुट पर रहते हुए मिड विकेट के एरिया में खेला है। शॉर्ट मिड विकेट के एरिया में फील्डर अब मौजूद जिन्होंने इस गेंद को फील्ड करते हुए किया है वापस। डॉट डिलीवरी, तो बाबर जो कि स्ट्राइक पे मौजूद, उन्होंने इस गेंद को बैकफुट पर जाकर स्क्वायर लेग के एरिया में खेल दिया है। अच्छा शॉट बाबर के बल्ले से और ये गेंद क्रॉस करते हुए बाउंड्री को स्क्वायर लेग के एरिया में खेलते हुए आसानी के साथ दे मारा है चौका। चौके की मदद से अब चौरासी रन की जरूरत है टीम PAKISTAN को ये मैच जीतने के लिए। एक इंपॉर्टेंट चौका लगते हुए बाबर के बल्ले से, और यकीनन ये चौका जो है वो उनके कॉन्फिडेंस को बढ़ाएगा। और, और अब चौके की मदद से स्कोर सैंतालीस से तीन के नुकसान पे। Nicely played towards leg side by Babar. Prabhat Jayasuriya अपने ओवर की अगली गेंद के साथ तैयार आए, गेंद किया ये गेंद जो कि ऑन पैड्स, इस गेंद को मिड विकेट के एरिया में खेलते हुए एक रन को पूरा कर लिया। इमाम उल हक काफ़ी स्लो हो गए थे सिंगल लेते हुए, और ये थ्रो भी इमाम के एंड पे ही की गई और सिंगल बनते हुए यहाँ पर अब कह लीजिए कि अड़तालीस से स्कोर तीन के नुकसान पे चौदह ओवर्स और तीन गेंदों के बाद। और दूसरी तरफ इंडिया की टीम आठ के स्कोर पे बिना किसी विकेट के नुकसान पे। कार्ड भी हम तो दोस्तों यहाँ पर अब स्कोर की बात की जाए तो <clears throat> PAKISTAN की टीम का स्कोर अड़तालीस से तीन के नुकसान पे। दिन के अंदर अब कुछ ही गेंदें बाकी हैं। यहाँ पर इमाम उल हक ने अपनी क्रीज से बाहर आकर इस गेंद को डाउन the ground खेला है वापस बॉलर के पास कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। And I think that is pretty much it really. जी तो दोस्तों PAKISTAN की टीम अड़तालीस पे है तीन के नुकसान पे, पंद्रह का खेल जो कि अब हुआ है पूरा। और ये दिन जो है वो एक अच्छा दिन रहा है ओवरऑल क्रिकेट फैंस के लिए <clears throat> अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। <clears throat> जी बिल्कुल, एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये दिन क्रिकेट फैंस के लिए। यहाँ पर अब तिरासी रन चाहिए टीम पाकिस्तान को। अरे भाई साहब, अरे भाई साहब, चौथे दिन का खेल जो है वो दोस्तों अब कह लीजिए कि चौथे दिन का खेल जो है वो अब हमें देखने को मिला है। एंड आइए आपके साथ आज के इस मुकाबले का हाल जो है वो अब हम शेयर कर देते हैं। बने रहिएगा आप सभी दोस्त हमारे साथ ही। PAKISTAN vs SRI LANKA सीरीज़ दो हज़ार तेईस का ये पहला टेस्ट मुकाबला जो कि अब पाँचवें दिन के अंदर दाखिल हो चुका है। ऑफिशियली चार दिन के इख्तिताम पर पाकिस्तान की टीम ने तिरासी रन बना लिए हैं, माफ़ कीजिएगा तिरासी रन चाहिए टीम पाकिस्तान को ये मुकाबला जो है वो जीतने के लिए। यहाँ पर अगर बात की जाए तो तीन विकेटें गिर चुकी हैं टीम पाकिस्तान की और अड़तालीस रन जो हैं वो उन्होंने बना लिए हैं। यहाँ पर पाकिस्तानी टीम की बात की जाए तो आज उन्होंने टीम श्रीलंका को ऑल आउट किया दो सौ उन्यासी के स्कोर पर और जो टारगेट मिला टीम पाकिस्तान को वो अब कह लीजिए कि एक सौ इकतीस का। यहाँ पर पाकिस्तान की टीम उस टारगेट के उस हदफ का पीछा करते हुए अड़तालीस के स्कोर पर अपनी तीन विकेटों को लूज़ कर चुकी है पंद्रह ओवर्स के अंदर। और अब जो सिचुएशन है वो कुछ यूँ है कि तिरासी रन चाहिए और इस वक्त बाबर आजम और इमाम उल हक टीम पाकिस्तान की तरफ से क्रीज़ के ऊपर मौजूद हैं। क्या लगता है आपको कि कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी, पाकिस्तान या फिर टीम श्रीलंका? इस हवाले से देना है आपने बता कर देना है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर बाबर आजम छः के स्कोर पर हैं, इमाम उल हक पच्चीस के स्कोर पर हैं और इन दोनों ही प्लेयर्स के दरमियान दस रन की ये पार्टनरशिप लग चुकी है। पाकिस्तान की टीम की बैटिंग आई और पाकिस्तान की तरफ से यहाँ पर हमें जो है वो शान मसूद आउट होते हुए दिखाई दिए, अब्दुल्ला शफीक आउट होते हुए दिखाई दिए और जो नाइट वॉचमैन थे, नाम है जिनका <clears throat> नाम है जिनका यहाँ पर नोमान, वो भी रन आउट हुए और इस तरह पैनिक बटन दबते हुए हमें दिखाई दिया टीम पाकिस्तान का। तीन अहम विकेटों को उन्होंने इस आखिरी सेशन के अंदर लूज़ किया टीम श्रीलंका की चार विकेटें लेने के बाद। तो कुल मिलाकर सात विकेटें लास्ट सेशन के अंदर गिरी और इस दिन के अंदर कुल मिलाकर तेरह विकेटें गिरी। इससे आप आइडिया कर सकते हैं कि ये विकेट जो है वो बॉलर्स के लिए लगातार अच्छी बनती जा रही है और पाकिस्तान की टीम को वो जो वो जो एक सौ उनचास रन की लीड थी उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है। और कल जो प्लेयर सऊद शकील को बुरा भला बोल रहे थे, नसीम शाह को बुरा भला बोल रहे थे क्योंकि वो काफ़ी स्लो क्रिकेट खेल रहे थे लास्ट में जाकर, तो उनको अब इस चीज़ की समझ आनी चाहिए कि वो स्लो क्रिकेट भी पाकिस्तान के लिए उस वक्त अच्छी थी। एक एक रन बनना भी एक ओवर के अंदर पाकिस्तान की टीम के लिए इसलिए अच्छा था क्योंकि अब जो गेंद है वो छः डिग्रीज़ के आसपास टर्न हो रही है, जिससे पहले कल के दिन के अंदर चार डिग्रीज़ जो है वो गेंद टर्न हो रही थी। सो that's why यहाँ पर उस वक्त रन्स चाहिए थे टीम PAKISTAN को जो कि बनाए गए और उन रन्स को बनाने का फ़ायदा ये हुआ कि यहाँ पर फिर पाकिस्तानी टीम जो है वो अब इस मुकाबले के अंदर अब एक अच्छी पोजीशन में है। यहाँ पर पाँचवें दिन के अंदर तिरासी रन चाहिए होंगे और मोस्ट प्रॉबेबली PAKISTAN की टीम उस पहले सेशन के अंदर इन रन्स को पूरा कर देगी, क्योंकि पहले सेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो थोड़ा सा लंबा चलते हुए में दिखाई देगा सेशन, क्योंकि बारिश की वजह से पहले तीन दिन खेल को जो है वो खेल के अंदर जो है वो ओवर्स पूरे नहीं हो पाए, तो इसलिए पंद्रह मिनट पहले जो है वो खेल शुरू हो जाएगा पाँचवें दिन के अंदर। तो सवा दो घंटे का वो सेशन चलेगा और सवा दो घंटे के अंदर जो है वो ये मैच किसी ना किसी तरफ बढ़ जाएगा, या तो PAKISTAN की टीम इस मैच को जीत जाएगी या फिर SRI LANKA की टीम इस मैच को जीत जाएगी। बारिश के इम्कानात की अगर आप बात करें तो बारिश के जो इम्कानात है, जो चांसेस हैं वो पैंतीस परसेंट के आसपास हैं और लगभग आज भी तीस परसेंट के आसपास ये जो है वो बारिश के चांसेस हुए थे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कल के दिन के अंदर बारिश भी आती है तो इसके बावजूद जो है वो मुकाबले का रिज़ल्ट आ जाएगा और PAKISTAN के पास ये मौका मौजूद रहेगा कि वो इस मैच को जीतते हुए सीरीज़ के अंदर वन नील की लीड जो है वो करे अपने नाम। यहाँ पर अब बाबर आजम को जो है वो अच्छी इंप्रेसिव क्रिकेट खेलनी पड़ेगी उसके लिए, और उसके साथ अगर बात की जाए यहाँ पर क्या लेके जो दूसरे प्लेयर हैं वो इमामुल हक हैं, सेट हो चुके हैं अब क्रीज़ के ऊपर और कल इनका रोल भी नहायत ही अहम रहेगा। तो देखते हैं कि कल इनकी तरफ से कैसी क्रिकेट खेली जाती है। डे नंबर फाइव के अंदर यहाँ पर अगर बात की जाए दोस्तों, बात की जाए यहाँ पर अगर वेदर की, तो वेदर के हवाले से भी हम जो है वो आपको बता देते हैं ताकि जो दोस्त इस चीज़ की टेंशन ले रहे हैं कि वेदर कल का ख़राब रहेगा तो उनको थोड़ी तसल्ली हो जाए। जैसा कि आप देख पाएंगे दोस्तों अब वेदर की रिपोर्ट जिसके मुताबिक यहाँ पर जो है वो पैंतीस परसेंट बारिश होने के चांसेस बताए जा रहे हैं। कल दिन की शुरुआत में जब टाइम होगा मैच की शुरू होने का तो पैंतीस परसेंट बारिश के चांसेस हैं। उसके बाद जो है वो अगले घंटे के अंदर तैंतीस परसेंट बारिश के चांसेस हैं, यानी कि पहले सेशन के अंदर बारिश के चांसेस पैंतीस परसेंट के अराउंड है। और बारिश कब आती है? नॉर्मली बारिश तब आ जाती आती है जब बारिश के चांसेस पचास परसेंट से ज़्यादा हों, तो इसलिए इतनी परेशान की परेशानी की जो है वो कोई बात नहीं है। इसके बाद अगर बात की जाए साढ़े ग्यारह बजे बारिश के चांसेस, यानी कि जब लंच ब्रेक के बाद मैच शुरू होगा तो बत्तीस परसेंट रहेंगे और उसके बाद दोपहर के वक्त छत्तीस परसेंट बारिश के चांसेस रहेंगे और तीसरे सेशन के अंदर इकतीस और पैंतीस परसेंट जो है वो बारिश के चांसेस हैं। तो यहाँ पर मुकाबले का रिज़ल्ट जो है वो दोस्तों आएगा ही आएगा, क्योंकि पिछले दस साल ऐसे गुजरे हैं जिसमें एक भी दफ़ा ऐसा मैच नहीं हुआ गॉल में कि वहाँ पर मैच का रिज़ल्ट ना आया हो, और मैच का रिज़ल्ट जो है वो दोस्तों इसलिए लाजमी तौर पे आने वाला है। यहाँ पर अगर बात की जाए क्या लेके आज के इस मुकाबले की, तो PAKISTAN की टीम ने पहले टीम SRI LANKA को ऑल आउट किया। SRI LANKA की सारी की सारी टीम आज ऑल आउट हुई। यहाँ पर स्पिन बॉलर्स ने कमाल बॉलिंग की। करुणारत्ने ने बीस रन बनाकर आउट हुए, निशान मधुशान का बावन रन बनाकर आउट हुए और इसके साथ साथ अठारह रन कुशाल मेंडिस ने, मैथ्यू सात रन बनाकर नुमान का शिकार बने। नुमान ने अच्छी बॉलिंग की आज। पिछली इनिंग्स के अंदर वो कोई विकेट नहीं ले पाए, काफ़ी ज़्यादा अंडर प्रेशर थे, लेकिन यहाँ पर उन्होंने अच्छी बॉलिंग की। इसी तरह अगर बात की जाए दिनेश चंदीमल की तो अट्ठाईस उन्होंने बनाए, चौंसठ गेंदों का किया सामना, तीन चौके लगाए। धनंजय डी सिल्वा ने बयासी बनाए, एक सौ अठारह गेंदों का किया सामना, दस चौके और दो छक्के लगाए। उन्होंने अच्छी इनिंग्स खेली और कुल मिलाकर दो सौ के ऊपर रन को उन्होंने इस मुकाबले के अंदर स्कोर किया। दो सौ चार रन को जो है वो उन्होंने स्कोर किया। यहाँ पर इस मैच के अंदर ओवरऑल समरा विक्रमा ने ग्यारह रन बनाए और टीम SRI LANKA ने अपनी छः विकेटों को बहुत जल्द लूज़ कर दिया। लेकिन उसके बाद यहाँ पर जो है वो रमेश मेंडिस जो है दोस्तों, उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी की और बयालीस रन बनाए, मिलकर एक अच्छी पार्टनरशिप लगाई उन्होंने अस्सी के ऊपर रन की धनंजय डी सिल्वा के साथ। जब वो आउट हुए तो उसके बाद प्रावत जयसूर्या दस रन और विश्व फर्नांडो फर्नांडो जो है वो कोई रन नहीं बना सके। रजीता ने पाँच रन बनाए और इस तरह टीम SRI LANKA जो है वो हमें चार एक्स्ट्रास की मदद से दो सौ उन्यासी रन बनाते हुए दिखाई दी। PAKISTAN की बॉलिंग की अगर बात की जाए तो PAKISTAN की तरफ से दो विकेटों को शाहीन आफरीदी ने नई गेंद के साथ किया अपने नाम, जब लास्ट में जाकर लास्ट में जाकर उन्होंने दो विकेटें अपने नाम की और इस तरह उन्होंने धनंजय डी सिल्वा को आउट किया और प्राबत जयसूर्या को आउट किया। तो धनंजय डी सिल्वा की एक अहम विकेट को किया उन्होंने अपने नाम। जिसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर कह ले के <clears throat> जो प्लेयर थे नसीम शाह, वो कोई विकेट नहीं ले पाया। आगा सलमान ने नौ ओवर्स के अंदर उनतालीस रन देते हुए दो विकेटों को किया अपने नाम। तीन विकेटों का अबरार ने चटकाया, बहुत ही अच्छी बॉलिंग थी उनकी भी, और नुमान ने तीन विकेटें की अपने नाम। तो ये सिचुएशन रही PAKISTAN की बॉलिंग की, जिसके बाद PAKISTAN की बैटिंग की शुरुआत हुई और वहाँ पर अब्दुल्ला शफीक ने आठ रन बनाए, अठारह गेंदों का किया सामना, एक चौका लगाया, गेंद को डिफेंड करते हुए वो आउट हुए और एक अच्छा कैच विकेट कीपर समरा विक्रमा की तरफ से लिया गया। जिसके बाद इमाम उल हक अभी तक पच्चीस के स्कोर पर बैटिंग कर रहे हैं। पिछली इनिंग्स के अंदर वो जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन यहाँ पर वो उम्दा बल्लेबाजी करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। पैंतालीस गेंदों के ऊपर चार चौके जो है वो उन्होंने लगा रखे हैं। शान मसूद की अगर बात की जाए तो उन्होंने सात रन बनाए, ग्यारह गेंदों का किया सामना, वो आउट हुए एक चौका लगाने के बाद। अपनी क्रीज से बाहर निकलकर गेंद को डिफेंड करने के लिए गए, गेंद बल्ले के किनारे से टकराते हुए पैड्स पे टकराते हुए शॉर्ट लेग के फील्डर के हाथों में गई। जिसके बाद नुमान अली जो कि नाइट वॉचमैन थे वो रन आउट हुए, दूसरा रन लेने के लिए आए और वो अपनी क्रीज के अंदर नहीं पहुंच पाए और इस तरह नुमान आउट होकर गए पवेलियन की तरफ वापस। तीसरी विकेट आज के इस दिन के अंदर गिरी, जिसके बाद बाबर आजम आए बैटिंग करने के लिए, जिन्होंने आते ही एक चौका लगाया और चौके की मदद से अब वो छः के स्कोर पर हैं। नौ गेंदों का किया हुआ इन्होंने सामना और दो एक्स्ट्रास जो हैं वो अभी तक टीम SRI LANKA की तरफ से फेंकी गई हैं, जिनमें एक बाय और एक लेग बाय का रन शामिल है और इस तरह पाकिस्तान की टीम अब अड़तालीस के स्कोर पर मौजूद हैं। देखा जाए इसके बाद आने वाले प्लेयर्स को तो इसके बाद अभी साउद शकील को आना है बैटिंग करने के लिए, डिपेंडेबल प्लेयर हैं। सरफराज अहमद को आना है बैटिंग करने के लिए, वो भी एक अच्छे प्लेयर हैं स्पिन बॉलिंग के, और आगा सलमान को आना है। तो ये तीनों ही प्लेयर्स ऐसे हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान की टीम रिलाई कर सकती है कल जीत के लिए अगर अर्ली ऑन विकेट गिर जाती है। और यहाँ पर अबरार एक बॉलर हैं, शाहीन आफरीदी बॉलर हैं और नसीम शाह बॉलर हैं। तो इसलिए पाकिस्तान के जो मेन प्लेयर्स हैं, ख़ासतौर पर ये वाली जो पार्टनरशिप है, कम अज़ कम अगर तैंतीस रन की ये लगती है तो पाकिस्तान की टीम को फिर पचास से कम रन की ज़रूरत होगी और फिर टारगेट को चेज़ करना आसान होगा। तो इसलिए जो कल पहला घंटा होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। श्रीलंकन टीम बिना फास्ट बॉलर्स को यूज़ किए हुए लगातार स्पिन बॉलर से ही बॉलिंग करवाएगी कल के दिन के अंदर, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर अगर बात की जाए तो टीम श्रीलंका के स्पिन बॉलर्स की बॉलिंग बहुत ही अच्छी हो रही है और इसकी मिसाल आपको मतलब इस इसके हवाले से जो है वो अब आपको बॉलिंग फिगर्स देखने को मिल रही हैं। विश्वा ने दो ओवर्स के अंदर छः दिए और यहाँ पर अगर देखा जाए तो रमेश मेंडिस ने सात ओवर्स के अंदर तेईस रन दिए, कोई भी विकेट को अपने नाम नहीं किया, लेकिन उनकी गेंद बहुत ज़्यादा टर्न हो रही है, पाँच डिग्री से ज़्यादा जो है वो उनकी गेंद घूम रही है, जो कि ऑफ स्टंप के बाहर गेंद को पिच करवा रहे हैं और टप्पा खाते हुए गेंद उनकी विकेटों में आ रही है। इसी तरह प्रभात जयसूर्या जो है वो छः कह लीजिए कि ओवर्स के अंदर सत्रह रन देकर दो विकेटों को कर चुके हैं अपने नाम, पांच विकेट टोटल में उनकी इस मैच के अंदर हो चुकी है। तो प्रभात जयसूर्या को जो है वो थोड़ा संभल कर, रमेश मेंडिस को थोड़ा संभल कर खेलने की ज़रूरत होगी। कल का पहला घंटा बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर पाकिस्तान की टीम ने कल पहला घंटा सर्वाइव कर लिया बिना विकेट को लूज़ किए हुए तो फिर जीत जो है वो पाकिस्तान की टीम के लिए काफ़ी हद तक आसान हो जाएगी। दोनों ही अच्छे बैटर्स हमें जो है वो इस वक्त क्रीज के ऊपर मौजूद दिखाई दे रहे हैं। अब जो है वो दोस्तों हालात पाकिस्तान की टीम के लिए ये है कि वो इस मैच को जीत जाएं। इस मैच की अहमियत का अंदाज़ा आप इससे कर सकते हैं कि अगर जीत जाती है टीम पाकिस्तान तो आई सी सी रैंकिंग के अंदर इस मैच को जीतने के बाद वो नंबर छः की पोजीशन को मेंटेन रखेगी। अगर वो इस मैच को हार जाते हैं तो इस मैच को हारने के बाद श्रीलंका की टीम जो है वो नंबर छः पर चली जाएगी, पाकिस्तान की टीम जो है वो नंबर सात पर चली जाएगी। सो that's why ये मैच जो है वो जीतना नहायत ही ज़रूरी है। और इसी के साथ साथ अगर आई सी सी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की बात की जाए तो ना ही पाकिस्तान और ना ही श्रीलंका की टीम अभी तक हमें दिखाई दे रही है, लेकिन अगर यहाँ पर पाकिस्तान की टीम जीत जाती है तो वो नंबर एक नंबर दो पर चली जाएगी, श्रीलंका की टीम जीत जाती है तो वो भी नंबर एक या नंबर दो पर जा सकती है, लेकिन जो टीम हारेगी वो फिर कह ले कि नीचे चली जाएगी वेस्ट इंडीज़ के साथ। तो इसलिए ये वाला मुकाबला जो है वो जीतना ज़रूरी है। जीत सकती है टीम पाकिस्तान, लेकिन आ, कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये टीम जो है वो इतनी डिपेंडेबल नहीं है और ये टीम ऐसी टीम है कि जो पल भर में चेंज हो जाती है। सो that's why यहाँ पर कल का जो पहला सेशन होगा वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है। इस वक्त अड़तालीस स्कोर तीन के नुकसान पर टीम पाकिस्तान, तिरासी रन की ज़रूरत है। बाबर आजम और इमामुल हक जो है वो हमें टीम पाकिस्तान की तरफ से बैटिंग करते हुए दिखाई देने वाले हैं। जी बिल्कुल दोस्तों, ये दो प्लेयर्स <clears throat> जो कि अच्छे प्लेयर्स हैं, इनके ऊपर अब टीम की जिम्मेदारियां हैं और देखते हैं कि अपनी टीम को ये अब इन जिम्मेदारियों से जिम्मेदारियों को जो है वो दोस्तों अच्छे से सर अंजाम देते हुए अपनी टीम को जो है वो इस मुश्किल सिचुएशन से निकाल पाएंगे या फिर नहीं, ये चीज़ अब देखने लायक होगी। It's going to be a good match between this two teams. एक अच्छा मैच जो है वो हमें होते हुए दिखाई देने वाला है अब इन दोनों ही टीम्स के दरमियान। यहाँ पर आ, क्या लेके आउटस्टैंडिंग क्रिकेट जो है वो ओवरऑल हमें होते हुए दिखाई दे सकती है। दूसरी तरफ इंडिया एक ही टीम जो है वो इकतीस के स्कोर पर अपनी किसी भी विकेट को लूज़ नहीं की हुई एंड इंडिया की ये टीम जो है वो दोस्तों उस मैच को बासानी जीते हुए हमें दिखाई देने वो वाली है। लेकिन देखते हैं कि कितनी विकेट से वो इस मैच को जीती है, ये भी एक बड़ा सवाल होने वाला है। PAKISTAN VS SRI LANKA series दो हज़ार तेईस का ये पहला टेस्ट मुकाबला जो कि अब पाँचवें दिन के अंदर दाखिल हो चुका है। ऑफिशियली चार दिन के इख्तिताम पर पाकिस्तान की टीम ने तिरासी रन बना लिए हैं, माफ़ कीजिएगा तिरासी रन चाहिए टीम पाकिस्तान को ये मुकाबला जो है वो जीतने के लिए। यहाँ पर अगर बात की जाए तो तीन विकेटें गिर चुकी हैं टीम पाकिस्तान की और अड़तालीस रन जो हैं वो उन्होंने बना लिए हैं। यहाँ पर पाकिस्तानी टीम की बात की जाए तो आज उन्होंने टीम श्रीलंका को ऑल आउट किया दो सौ उन्यासी के स्कोर पर और जो टारगेट मिला टीम पाकिस्तान को वो अब कह लीजिए कि एक सौ इकतीस का। यहाँ पर पाकिस्तान की टीम उस टारगेट के उस हदफ का पीछा करते हुए अड़तालीस के स्कोर पर अपनी तीन विकेटों को लूज़ कर चुकी है पंद्रह ओवर्स के अंदर। और अब जो सिचुएशन है वो कुछ यूँ है कि तिरासी रन चाहिए और इस वक्त बाबर आजम और इमाम उल हक टीम पाकिस्तान की तरफ से क्रीज़ के ऊपर मौजूद हैं। क्या लगता है आपको कि कौन सी टीम इस मैच को जीतेगी, पाकिस्तान या फिर टीम श्रीलंका? इस हवाले से देना है आपने बता कर देना है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। यहाँ पर बाबर आजम छः के स्कोर पर हैं, इमाम उल हक पच्चीस के स्कोर पर हैं और इन दोनों ही प्लेयर्स के दरमियान दस रन की ये पार्टनरशिप लग चुकी है। पाकिस्तान की टीम की बैटिंग आई और पाकिस्तान की तरफ से यहाँ पर हमें जो है वो शान मसूद आउट होते हुए दिखाई दी, अब्दुल्ला शफीक आउट होते हुए दिखाई दी और जो नाइट वॉचमैन थे, नाम है जिनका <clears throat> नाम है जिनका यहाँ पर नोमान, वो भी रन आउट हुए और इस तरह पैनिक बटन दबते हुए हमें दिखाई दिया टीम पाकिस्तान का। तीन अहम विकेटों को उन्होंने इस आखिरी सेशन के अंदर लूज़ किया टीम श्रीलंका की चार विकेटें लेने के बाद। तो कुल मिलाकर सात विकेटें लास्ट सेशन के अंदर गिरी और इस दिन के अंदर कुल मिलाकर तेरह विकेटें गिरी। इससे आप आइडिया कर सकते हैं कि ये विकेट जो है वो बॉलर्स के लिए लगातार अच्छी बनती जा रही है और पाकिस्तान की टीम को वो जो वो जो एक सौ उनचास रन की लीड थी उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहने वाला है। और कल जो प्लेयर सऊद शकील को बुरा भला बोल रहे थे, नसीम शाह को बुरा भला बोल रहे थे क्योंकि वो काफ़ी स्लो क्रिकेट खेल रहे थे लास्ट में जाकर, तो उनको अब इस चीज़ की समझ आनी चाहिए कि वो स्लो क्रिकेट भी पाकिस्तान के लिए उस वक्त अच्छी थी। एक एक रन बनना भी एक ओवर के अंदर पाकिस्तान की टीम के लिए इसलिए अच्छा था क्योंकि अब जो गेंद है वो छः डिग्रीज़ के आसपास टर्न हो रही है, जिससे पहले कल के दिन के अंदर चार डिग्रीज़ जो है वो गेंद टर्न हो रही थी। सो that's why यहाँ पर उस वक्त रन्स चाहिए थे टीम PAKISTAN को जो कि बनाए गए, और उन रन्स को बनाने का फ़ायदा ये हुआ कि यहाँ पर फिर पाकिस्तानी टीम जो है वो अब इस मुकाबले के अंदर अब एक अच्छी पोजीशन में है। यहाँ पर पाँचवें दिन के अंदर तिरासी रन चाहिए होंगे और मोस्ट प्रॉबेबली PAKISTAN की टीम उस पहले सेशन के अंदर इन रन्स को पूरा कर देगी, क्योंकि पहले सेशन की अगर हम बात कर लेते हैं तो थोड़ा सा लंबा चलते हुए हमें दिखाई देगा सेशन, क्योंकि बारिश की वजह से पहले तीन दिन खेल को जो है वो खेल के अंदर जो है वो ओवर्स पूरे नहीं हो पाए, तो इसलिए पंद्रह मिनट पहले जो है वो खेल शुरू हो जाएगा पाँचवें दिन के अंदर। तो सवा दो घंटे का वो सेशन चलेगा और सवा दो घंटे के अंदर जो है वो ये मैच किसी ना किसी तरफ बढ़ जाएगा, या तो PAKISTAN की टीम इस मैच को जीत जाएगी या फिर SRI LANKA की टीम इस मैच को जीत जाएगी। बारिश के इम्कानात की अगर आप बात करें तो बारिश के जो इम्कानात हैं, जो चांसेस हैं वो पैंतीस परसेंट के आसपास हैं और लगभग आज भी तीस परसेंट के आसपास ये जो है वो बारिश के चांसेस हुए थे। तो कहने का मतलब ये है कि अगर कल के दिन के अंदर बारिश भी आती है तो इसके बावजूद जो है वो मुकाबले का रिज़ल्ट आ जाएगा और PAKISTAN के पास ये मौका मौजूद रहेगा कि वो इस मैच को जीतते हुए सीरीज़ के अंदर वन नील की लीड जो है वो करे अपने नाम। यहाँ पर अब बाबर आजम को जो है वो अच्छी इंप्रेसिव क्रिकेट खेलनी पड़ेगी उसके लिए, और उसके साथ अगर बात की जाए यहाँ पर क्या लेके जो दूसरे प्लेयर हैं वो इमामुल हक हैं, सेट हो चुके हैं अब क्रीज़ के ऊपर और कल इनका रोल भी नहायत ही अहम रहेगा। तो देखते हैं कि कल इनकी तरफ से कैसी क्रिकेट खेली जाती है। डे नंबर फाइव के अंदर यहाँ पर अगर बात की जाए दोस्तों, बात की जाए यहाँ पर अगर वेदर की, तो वेदर के हवाले से भी हम जो है वो आपको बता देते हैं ताकि जो दोस्त इस चीज़ की टेंशन ले रहे हैं कि वेदर कल का ख़राब रहेगा तो उनको थोड़ी तसल्ली हो जाए। जैसा कि आप देख पाएंगे दोस्तों अब वेदर की रिपोर्ट जिसके मुताबिक यहाँ पर जो है वो पैंतीस परसेंट बारिश होने के चांसेस बताए जा रहे हैं। कल दिन की शुरुआत में जब टाइम होगा मैच की शुरू होने का तो पैंतीस परसेंट बारिश के चांसेस हैं। उसके बाद जो है वो अगले घंटे के अंदर तैंतीस परसेंट बारिश के चांसेस हैं, यानी कि पहले सेशन के अंदर बारिश के चांसेस पैंतीस परसेंट के अराउंड है। और बारिश कब आती है? नॉर्मली बारिश तब आ जाती आती है जब बारिश के चांसेस पचास परसेंट से ज़्यादा हों, तो इसलिए इतनी परेशान की परेशानी की जो है वो कोई बात नहीं है। इसके बाद अगर बात की जाए साढ़े ग्यारह बजे बारिश के चांसेस, यानी कि जब लंच ब्रेक के बाद मैच शुरू होगा तो बत्तीस परसेंट रहेंगे और उसके बाद दोपहर के वक्त छत्तीस परसेंट बारिश के चांसेस रहेंगे और तीसरे सेशन के अंदर इकतीस और पैंतीस परसेंट जो है वो बारिश के चांसेस हैं। तो यहाँ पर मुकाबले का रिज़ल्ट जो है वो दोस्तों आएगा ही आएगा, क्योंकि पिछले दस साल ऐसे गुजरे हैं जिसमें एक भी दफ़ा ऐसा मैच नहीं हुआ गॉल में कि वहाँ पर मैच का रिज़ल्ट ना आया हो, और मैच का रिज़ल्ट जो है वो दोस्तों इसलिए लाजमी तौर पे आने वाला है। यहाँ पर अगर बात की जाए कह ले के आज के इस मुकाबले की, तो PAKISTAN की टीम ने पहले टीम SRI LANKA को ऑल आउट किया। SRI LANKA की सारी की सारी टीम आज ऑल आउट हुई। यहाँ पर स्पिन बॉलर्स ने कमाल बॉलिंग की, करुणारत्ने ने बीस रन बनाकर आउट हुए, निशान मधुशान का बावन रन बनाकर आउट हुए और इसके साथ साथ अठारह रन कुशाल मेंडिस ने। मैथ्यू सात रन बनाकर नुमान का शिकार बने। नुमान ने अच्छी बॉलिंग की आज। पिछली इनिंग्स के अंदर वो कोई विकेट नहीं ले पाए, काफ़ी ज़्यादा अंडर प्रेशर थे, लेकिन यहाँ पर उन्होंने अच्छी बॉलिंग की। इसी तरह अगर बात की जाए दिनेश चंदीमल की तो अट्ठाईस उन्होंने बनाए, चौंसठ गेंदों का किया सामना, तीन चौके लगाए। धनंजय डी सिल्वा ने बयासी बनाए, एक सौ अठारह गेंदों का किया सामना, दस चौके और दो छक्के लगाए। उन्होंने अच्छी इनिंग्स खेली और कुल मिलाकर दो सौ के ऊपर रन को उन्होंने इस मुकाबले के अंदर स्कोर किया। दो सौ चार रन को जो है वो उन्होंने स्कोर किया। यहाँ पर इस मैच के अंदर ओवरऑल समरा विक्रमा ने ग्यारह रन बनाए और टीम श्रीलंका ने अपनी छः विकेटों को बहुत जल्द लूज़ कर दिया। लेकिन उसके बाद यहाँ पर जो है वो रमेश मेंडिस जो है दोस्तों उन्होंने बेहतरीन बल्लेबाजी की और बयालीस रन बनाए मिलकर एक अच्छी पार्टनरशिप लगाई उन्होंने अस्सी के ऊपर रन की धनंजय डी सिल्वा के साथ। जब वो आउट हुए तो उसके बाद प्रभात जयसूर्या दस रन और विश्व फर्नांडो फर्नांडो जो है कोई रन नहीं बना सके। रजीता ने पाँच रन बनाए और इस तरह टीम श्रीलंका जो है वो हमें चार एक्स्ट्रास की मदद से दो सौ उन्यासी रन बनाते हुए दिखाई दी। PAKISTAN की बॉलिंग की अगर बात की जाए तो PAKISTAN की तरफ से दो विकेटों को शाहीन आफरीदी ने नई गेंद के साथ किया अपने नाम, जब लास्ट में जाकर लास्ट में जाकर उन्होंने दो विकेटें अपने नाम की और इस तरह उन्होंने धनंजय डी सिल्वा को आउट किया और प्रभात जयसूर्या को आउट किया। तो धनंजय डी सिल्वा की एक अहम विकेट को किया उन्होंने अपने नाम। जिसके बाद अगर बात की जाए यहाँ पर क्या लेके <clears throat> जो प्लेयर थे नसीम शाह, वो कोई विकेट नहीं ले पाया। आगा सलमान ने नौ ओवर्स के अंदर उनतालीस रन देते हुए दो विकेटों को किया अपने नाम। तीन विकेटों का अबरार ने चटकाया, बहुत ही अच्छी बॉलिंग थी उनकी भी, और नुमान ने तीन विकेटें की अपने नाम। तो ये सिचुएशन रही PAKISTAN की बॉलिंग की, जिसके बाद PAKISTAN की बैटिंग की शुरुआत हुई और वहाँ पर अब्दुल्ला शफीक ने आठ रन बनाए, अठारह गेंदों का किया सामना, एक चौका लगाया, गेंद को डिफेंड करते हुए वो आउट हुए और एक अच्छा कैच विकेट कीपर समरा विक्रमा की तरफ से लिया गया। जिसके बाद इमाम उल हक अभी तक पच्चीस के स्कोर पर बैटिंग कर रहे हैं। पिछली इनिंग्स के अंदर वो जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन यहाँ पर वो उम्दा बल्लेबाजी करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। पैंतालीस गेंदों के ऊपर चार चौके जो है वो उन्होंने लगा रखे हैं। शान मसूद की अगर बात की जाए तो उन्होंने सात रन बनाए, ग्यारह गेंदों का किया सामना, वो आउट हुए एक चौका लगाने के बाद। अपनी क्रीज से बाहर निकलकर गेंद को डिफेंड करने के लिए गए, गेंद बल्ले के किनारे से टकराते हुए पैड्स पे टकराते हुए शॉर्ट लेग के फील्डर के हाथों में गई। जिसके बाद नुमान अली जो कि नाइट वॉचमैन थे वो रन आउट हुए, दूसरा रन लेने के लिए आए और वो अपनी क्रीज के अंदर नहीं पहुंच पाए और इस तरह नुमान आउट होकर गए पवेलियन की तरफ वापस। तीसरी विकेट आज के इस दिन के अंदर गिरी, जिसके बाद बाबर आजम आए बैटिंग करने के लिए, जिन्होंने आते ही एक चौका लगाया और चौके की मदद से अब वो छः के स्कोर पर हैं। नौ गेंदों का किया हुआ इन्होंने सामना और दो एक्स्ट्रास जो हैं वो अभी तक टीम श्रीलंका की तरफ से फेंकी गई हैं, जिनमें एक बाय और एक लेग बाय का रन शामिल है और इस तरह PAKISTAN की टीम अब अड़तालीस के स्कोर पर मौजूद हैं। देखा जाए इसके बाद आने वाले प्लेयर्स को तो इसके बाद अभी साउद शकील को आना है बैटिंग करने के लिए, डिपेंडेबल प्लेयर हैं। सरफराज अहमद को आना है बैटिंग करने के लिए, वो भी एक अच्छे प्लेयर हैं स्पिन बॉलिंग के, और आगा सलमान को आना है। तो ये तीनों ही प्लेयर्स ऐसे हैं जिनके ऊपर PAKISTAN की टीम रिलाई कर सकती है कल जीत के लिए, अगर अर्ली ऑन विकेट गिर जाती है।
और यहाँ पर अबरार एक बॉलर हैं, शाहीन आफरीदी बॉलर हैं और नसीम शाह बॉलर हैं। तो इसलिए पाकिस्तान के जो मेन प्लेयर्स हैं, ख़ासतौर पर ये वाली जो पार्टनरशिप है, कम अज़ कम अगर तैंतीस रन की ये लगती है तो पाकिस्तान की टीम को फिर पचास से कम रन की ज़रूरत होगी और फिर टारगेट को चेज़ करना आसान होगा। तो इसलिए जो कल पहला घंटा होगा वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। श्रीलंकन टीम बिना फास्ट बॉलर्स को यूज़ किए हुए लगातार स्पिन बॉलर से ही बॉलिंग करवाएगी कल के दिन के अंदर, क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर अगर बात की जाए तो टीम श्रीलंका के स्पिन बॉलर्स की बॉलिंग बहुत ही अच्छी हो रही है और इसकी मिसाल आपको मतलब इस इसके हवाले से जो है वो अब आपको बॉलिंग फिगर्स देखने को मिल रही हैं। विश्वा ने दो ओवर्स के अंदर छः दिए और यहाँ पर अगर देखा जाए तो रमेश मेंडिस ने सात ओवर्स के अंदर तेईस रन दिए, कोई भी विकेट को अपने नाम नहीं किया, लेकिन उनकी गेंद बहुत ज़्यादा टर्न हो रही है, पाँच डिग्री से ज़्यादा जो है वो उनकी गेंद घूम रही है, जो कि ऑफ स्टंप के बाहर गेंद को पिच करवा रहे हैं और टप्पा खाते हुए गेंद उनकी विकेटों में आ रही है। इसी तरह प्रभात जयसूर्या जो है वो छः कह लीजिए कि ओवर्स के अंदर सत्रह रन देकर दो विकेटों को कर चुके हैं अपने नाम, पांच विकेटें टोटल में उनकी इस मैच के अंदर हो चुकी है। तो प्रभात जयसूर्या को जो है वो थोड़ा संभल कर, रमेश मेंडिस को थोड़ा संभल कर खेलने की ज़रूरत होगी। कल का पहला घंटा बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगर पाकिस्तान की टीम ने कल पहला घंटा सर्वाइव कर लिया बिना विकेट को लूज़ किए हुए तो फिर जीत जो है वो पाकिस्तान की टीम के लिए काफ़ी हद तक आसान हो जाएगी। दोनों ही अच्छे बैटर्स हमें जो है वो इस वक्त क्रीज के ऊपर मौजूद दिखाई दे रहे हैं। अब जो है वो दोस्तों हालात पाकिस्तान की टीम के लिए ये है कि वो इस मैच को जीत जाएं। इस मैच की अहमियत का अंदाज़ा आप इससे कर सकते हैं कि अगर जीत जाती है टीम पाकिस्तान तो आई सी सी रैंकिंग के अंदर इस मैच को जीतने के बाद वो नंबर छः की पोजीशन को मेंटेन रखेगी। अगर वो इस मैच को हार जाते हैं तो इस मैच को हारने के बाद श्रीलंका की टीम जो है वो नंबर छः पर चली जाएगी, पाकिस्तान की टीम जो है वो नंबर सात पर चली जाएगी। सो that's why ये मैच जो है वो जीतना नहायत ही ज़रूरी है। और इसी के साथ साथ अगर आई सी सी वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप की बात की जाए तो ना ही पाकिस्तान और ना ही श्रीलंका की टीम अभी तक हमें दिखाई दे रही है, लेकिन अगर यहाँ पर पाकिस्तान की टीम जीत जाती है तो वो नंबर एक नंबर दो पर चली जाएगी, श्रीलंका की टीम जीत जाती है तो वो भी नंबर एक या नंबर दो पर जा सकती है, लेकिन जो टीम हारेगी वो फिर कह ले कि नीचे चली जाएगी वेस्ट इंडीज़ के साथ। तो इसलिए ये वाला मुकाबला जो है वो जीतना ज़रूरी है। जीत सकती है टीम पाकिस्तान, लेकिन आ, कुछ भी हो सकता है क्योंकि ये टीम जो है वो इतनी डिपेंडेबल नहीं है और ये टीम ऐसी टीम है कि जो पल भर में चेंज हो जाती है। सो that's why यहाँ पर कल का जो पहला सेशन होगा वो एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन रहने वाला है। इस वक्त अड़तालीस स्कोर तीन के नुकसान पर टीम पाकिस्तान, तिरासी रन की ज़रूरत है। बाबर आजम और इमाम उल हक जो है वो हमें टीम पाकिस्तान की तरफ से बैटिंग करते हुए दिखाई देने वाले हैं। PAKISTAN vs SRI Lanka सीरीज़ दो हज़ार तेईस का ये पहला टेस्ट मुकाबला जो कि अब पाँचवें दिन के अंदर दाखिल हो चुका है। ऑफिशियली चार दिन के इख्तिताम पर पाकिस्तान की टीम ने तिरासी रन बना लिए हैं, माफ़ कीजिएगा तिरासी रन चाहिए टीम पाकिस्तान को ये मुकाबला जो है वो जीतने के लिए। यहाँ पर अगर बात की जाए तो तीन विकेटें गिर चुकी हैं टीम पाकिस्तान की और अड़तालीस रन जो हैं वो उन्होंने बना लिए हैं। यहाँ पर पाकिस्तानी टीम की बात की जाए तो आज उन्होंने टीम श्रीलंका को ऑल आउट किया दो सौ उन्यासी के स्कोर पर और जो टारगेट मिला टीम पाकिस्तान को वो अब कह लीजिए कि एक सौ इकतीस का यहाँ पर PAKISTAN की टीम उस टारगेट के उस हदफ का पीछा करते हुए अड़तालीस के स्कोर पर अपनी तीन विकेटों को लूज। जी बिल्कुल दोस्तों, यहाँ पर अब मुकाबला जो है वो अच्छे से आगे बढ़ते हुए इन दोनों ही टीम्स के दरमियान। Thanks a lot everyone for being here, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारा साथ देने के लिए। एशेज़ का ये मैच है और एशेज़ का ये अब चौथा मैच चल रहा है। ऑन पैड ये गेंद जिसे स्टीव स्मिथ ने हल्का सा शफल करते हुए हल्का सा शफल करते हुए इस गेंद को जो है वो उन्होंने खेल दिया। अब लेग साइड में स्क्वायर लेग एरिया में खेला इस गेंद को और यहाँ पर आसानी रन्स को पूरा करते हुए ये प्लेयर जो कि अब हमें दिखाई दिए हैं। ओ वाह वाह वाह, एशेज़ का मुकाबला जो है वो हम आपके साथ अब लेकर आ चुके हैं और अब भी उम्मीद करता हूँ कि सभी जो है वो इस मैच को एंजॉय करेंगे। अब एक सौ सोलह है स्कोर दो के नुकसान पे। अब अट्ठाईस ओवर्स और पाँच गेंदों के बाद ओवर की है अगली गेंद, विकेट विकेट ये गेंद जिसे संभलते हुए बैटर ने बैट एंड पैड को साथ मिलाते हुए खेल दिया है वापस बॉलर के पास। सो ऑस्ट्रेलिया एक सौ सोलह पे दो आउट। क्या लगता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम, ऑस्ट्रेलियाई टीम जो है वो हमें यहाँ पर कितने रन्स को बनाते हुए दिखाई देने वाली है? लग यूँ रहा है कि चार सौ के आसपास का स्कोर कर सकती है टीम ऑस्ट्रेलिया। जितनी अच्छी जो है वो उनको शुरुआत मिली है, यकीनन वो ऐसा कर सकते हैं। स्कोर बोर्ड तो ठीक कर दो, स्कोर बोर्ड तो ठीक कर दो। हैं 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 एक इस मैच की गल कर रहे जो तुसी स्कोर कार्ड दी। स्कोर कोड सही है ना यार? ये एशेज़ वाले दोस्त बता दे ज़रा कि स्कोर कार्ड सही है या नहीं है। आज इंडिया वीमेन ने बांग्लादेश वीमेन को हराया जी, बिल्कुल ऐसा ही है। इंडिया का स्कोर कितना हो गया है मैं लगा देता हूँ आपके सामने। आ, किधर गया किधर गया किधर गया। हाँ जी, एक सौ चौंसठ रन जो है वो टीम इंडिया ए को चाहिए अब मुकाबला जीतने के लिए। ओवर की है अगली गेंद, इस गेंद को बैकफुट पर जाकर बल्लेबाज ने पंच करते हुए पॉइंट के एरिया में खेला है। पॉइंट की पोजीशन पर जो फील्डर हैं उन्होंने इस गेंद को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो इसमें रहेंगे नाकाम और मिलते हुए एक और चौका। चौका जो किसी से नहीं गया है रोका। आ, PAKISTAN का स्कोर इकतालीस पे कोई नहीं लिखा हो, मतलब ज़ीरो लिखा हुआ है ऐसा कहा जा रहा है दोस्त की तरफ से। Let me find the stream. हाँ जी हाँ जी, मैं समझ गया मैं समझ गया हमारा स्कोर कार्ड ही जो है वो गलत था। अब जो है वो मैं ठीक कर देता हूँ इस चीज़ को।
कोई नहीं, हो जाता है कभी कभार ऐसा। इंडिया तो दोस्तों अब अच्छी बैटिंग करते हुए बड़ी अपील हुई एल बी डब्ल्यू की, लेकिन not out का सिग्नल दिया गया है अंपायर की तरफ से। और अब देखते हैं कि रिव्यू लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा। और रिव्यू ले लिया है टीम इंग्लैंड जो है वो दोस्तों रिव्यू ले चुकी है अब। They have taken the review और देखते हैं कि अब रिव्यू के अंदर कामयाबी मिलती है या नहीं मिलती, ये चीज़ देख लेते हैं। अब हम दो सौ पाँच बनाए PAKISTAN ने अड़तालीस ओवर्स के अंदर। तो दोस्तों रिव्यू लिया गया है और अब देखते हैं कि रिव्यू के अंदर जो है वो कामयाबी मिलने वाली है या नहीं मिलने वाली, ये चीज़ अब देख लेते हैं हम। यहाँ पर थर्ड अंपायर के पास जो है वो जाने का फैसला किया गया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अल्ट्रा एज की मदद से देखा जाएगा कि ये गेंद बल्ले से टकराई है या नहीं। तो दोस्तों क्लियरली देखा जा सकता है कि ये गेंद जो है वो यहाँ पर बल्ले को मिस करते हुए जाकर पैड्स पे टकराई है। यहाँ पर पिचिंग आउटसाइड ऑफ और बहुत ही शानदार रिव्यू ये टीम इंग्लैंड का आउट होते हुए प्लेयर अंपायर को अपना फैसला तब्दील करना पड़ेगा अब। जी बिल्कुल दोस्तों, अंपायर जो है वो अपना फैसला अब तब्दील करते हुए विकेट गिरते हुए टीम ऑस्ट्रेलिया की बड़ी मछली का शिकार होते हुए यहाँ पर आउट हो चुके हैं ये प्लेयर। अब अब सही है भाई स्कोर कार्ड। शानदार ये गेंद हल्की सी अंदर की तरफ आई, ये गेंद जाकर पैड्स पे टकराई, ये गेंद बड़ी अपील हुई और आउट होते हुए ये प्लेयर अब बड़ी विकेट जो है वो दोस्तों गिरते हुए यहाँ पर। अब स्कोर की बात की जाए तो स्कोर स्कोर एक सौ बीस से तीन के नुकसान पे। <coughs> शुक्रिया आप सभी का हमारा साथ देने के लिए। इंग्लैंड की टीम जो है वो दोस्तों अपनी विकेट को लूज़ कर चुकी है अब, और रिव्यू जो है वो रिटेन करते हुए अब टीम माफ़ कीजिएगा इंग्लैंड की टीम विकेट को हासिल करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम विकेट को लूज़ कर चुकी है। सॉरी, थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही है थोड़ी सी, लेकिन हम इस कन्फ्यूजन को जो है वो दूर कर देते हैं। अब बने रहिएगा आप सभी दोस्त हमारे साथ ही। जी हाँ, ये थोड़ी सी कन्फ्यूजन जो कि अब दूर कर देते हैं हम। जी बिल्कुल दोस्तों, एशेज़ के मैच की तरफ जो है वो बढ़ लेते हैं हम, ताकि ये कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो जाए, स्कोर कार्ड की जो कन्फ्यूजन है वो थोड़ी दूर हो जाए। और दोस्तों अब स्कोर की बात की जाए तो स्कोर रहते हुए एक सौ बीस पे तीन आउट, उनतीस ओवर्स और दो गेंदों का खेल हो चुका है पूरा। इंडिया एंड पाकिस्तान ए का मैच जो है वो, यार हम ऐसा करते हैं, मेरी बात सुने आप, ऐसा करते हैं कि आप जो है वो ना हमें ऑस्ट्रेलिया वाली लाइव स्ट्रीम के ऊपर ही ज्वाइन कर ले, वहाँ पर हम जो है वो इंडिया ए और पाकिस्तान ए का भी स्कोर कार्ड जो है वो लगा देते हैं, ठीक है, सही है ये, क्योंकि एक सौ पचास के करीब दोस्त मौजूद है तो मज़ा नहीं आ रहा है, हमें जगह जो है वो घेरी हुई है इस स्ट्रीम ने हमारी ज़्यादा। तो मुकाबला बढ़ते हुए आगे, आउट हुए हैं अभी अभी प्लेयर, एक और dot delivery down the leg side, ये गेंद इस गेंद को बल्लेबाज ने बिना किसी दिक्कत और परेशानी के लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास। पैंतालीस रन होते हुए अब टीम इंडिया को जो है वो अब जीत के लिए एक सौ तिरसठ रन की जो है वो ज़रूरत है। पाकिस्तान ए और इंडिया ए वाली जो लाइव है उसको हमने फिनिश कर दिया। यहाँ पर अब ट्रेविस हेड जिनके लिए लगातार शॉर्ट पिच गेंदबाजी को जो है वो ट्राई किया जा रहा है, और के लिए गेंद once again short pitch delivery, इस गेंद को बल्लेबाज ने खेलने की कोशिश की लेकिन वो इस गेंद को जो है वो इतने अच्छे से नहीं खेल पाए। डॉट के साथ अब स्कोर स्कोर की बात की जाए तो स्कोर उतने का उतना ही। क्या कर क्या रहा हूँ मैं, किधर गया? हाँ हाँ यार इतनी कन्फ्यूजन नहीं होनी चाहिए, इतने ज़्यादा जो है वो स्कोर कार्ड मेरे सामने अब ओपन है, थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो रही है लेकिन कोई नहीं, इसको मैं ठीक कर देता हूँ, don't worry. और की अगली गेंद वंस अगेन ये गेंद जो कि शॉर्ट पिच गेंद, इस गेंद को बैकफुट पर रहते हुए बल्लेबाज ने hello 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 back foot पर रहते हुए जो है वो दोस्तों बैटर ने खेला है, कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है। लेग साइड में खेला इस गेंद को। ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का मैच जो कि अब आगे बढ़ते हुए, और ऑस्ट्रेलियाई टीम जो है वो अब इस मुकाबले के अंदर, ऑस्ट्रेलिया का लोगो किथे गया वरना ऑस्ट्रेलियाई टीम जो है वो दोस्तों अब हमें इस मुकाबले के अंदर मौजूद दिखाई दे रही है और देखते हैं कि कितने रन को बना पाएगी। शॉर्ट पिच गेंद जिसे स्क्वायर लेग एरिया में खेल दिया, एक और सिंगल का होते हुए इजाफा, इजी वे में खेला गया ये शॉट और कोई भी रन जो है वो लेने का मौका मौजूद नहीं है।
तो यहाँ पर अब डॉट के साथ स्कोर की बात की जाए तो स्कोर एक सौ इक्कीस से तीन के नुकसान पे। दूसरी तरफ सैंतालीस रन बना लिए हैं टीम इंडिया ने। अब जो है वो चीज़ें काफ़ी अच्छे से काम करती हुई दिखाई देनी चाहिए हमें। जी बिल्कुल दोस्तों, आप भी बता सकते हैं कि everything is all right और not. Wicket गिरी पिछले ओवर के अंदर आउट होने वाले प्लेयर स्टीव स्मिथ जो कि एल बी डब्ल्यू आउट हुए और रिव्यू का बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए दिखाई दी हमें वहाँ पर टीम। अगर हम बात कर लेते हैं तो एक सौ इक्कीस से स्कोर तीन के नुकसान पे। यहाँ पर अब एक सौ इकतीस एक सौ इक्कीस से स्कोर तीन के नुकसान पे। Right arm over the wicket ये गेंद डाउन the leg side ये गेंद, इस गेंद को बल्लेबाज ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया विकेट कीपर के पास डॉट के साथ। एक सौ इक्कीस से स्कोर तीन के नुकसान पे, तीस ओवर और एक गेंद का खेल जो कि अब हो चुका है पूरा। इंग्लैंड सीमर्स की अगर बात की जाए तो आफ्टर लंच बहुत ही अच्छी और उम्दा बॉलिंग की गई इंग्लैंड के सीमर्स की तरफ से इनको, और लगातार विकेट विकेट जो है वो हमें बॉलिंग करते हुए ये प्लेयर जो है वो दिखाई दिए। शानदार किस्म की बॉलिंग जो है वो इंग्लैंड के सीमर्स की तरफ से जो है वो दोस्तों की गई और इस चीज़ का उनको रिवॉर्ड भी मिला है। स्कोर एक सौ इक्कीस है तीन के नुकसान पे। ओ खूबसूरत गेंद इस दफ़ा बल्ले के आउटसाइड एज को बीट करते हुए ये गेंद गई है विकेट कीपर के पास, बहुत ही शानदार तरीके से करवाई गई है गेंद और यहाँ पर अब एक सौ इक्कीस है स्कोर तीन के नुकसान पे। बहुत ही अच्छी आउट स्विंग होती हुई ये गेंद टप्पा खाने के बाद जो कि हल्की सी बाहर की तरफ निकली और इस गेंद को बल्लेबाज ने जो है वो अब संभलते हुए खेलने की कोशिश की। तो दोस्तों स्कोर अब रहते हुए एक सौ इक्कीस तीन के नुकसान पे। <clears throat> यो तो एक सौ इक्कीस से स्कोर तीन के नुकसान पे। अब तीस ओवर्स और चार गेंदों का खेल जो कि हो जो कि अब हो चुका है पूरा। यहाँ पर ऑफ स्टंप के काफ़ी ज़्यादा बाहर की ये गेंद जिसे बैटर ने लीव किया और लीव करते हुए जाने दिया। विकेट कीपर के पास डॉट के साथ अब स्कोर रहते हुए यहाँ पर एक सौ इक्कीस तीन के नुकसान पे। एशेज़ को कौन कौन जो है वो एंजॉय कर रहा है इस साल एशेज़ को, इस हवाले से भी दीजिएगा आप सभी दोस्तों में बता कि कौन कौन जो है वो एशेज़ को जो है वो ज्वाइन कर रहा है। बारह सौ के करीब दोस्त जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं एशेज़ वाली लाइव स्ट्रीम के ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। <clears throat> यहाँ पर ऑन पैड ये गेंद जिसे लेग साइड में फ्लिक करते हुए खेल दिया है, उम्दा तरीके से खेला गया है शॉट, एक रन का जो है वो होते हुए इजाफा। स्क्वायर लेग के एरिया में गई ये गेंद एंड सिंगल के इजाफे के साथ अब स्कोर है एक सौ बाईस तीन के नुकसान पे। ए, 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 ए। तो दोस्तों क्या लगता है कि टीम टीम जो है वो ऑस्ट्रेलिया इस इनिंग्स के अंदर कितने रन्स को बनाने वाली है, इस हवाले से दीजिएगा आप सभी दोस्तों में बता कि आपके ख्याल से टीम जो है वो कितने रन्स को अब बनाने वाली है। Do tell me guys. यहाँ पर अब एक सौ बाईस से स्कोर तीन के नुकसान पे इकतीस का खेल अब जो कि हो चुका है पूरा। यहाँ पर चार के रन रेट के साथ ये टीम अब आगे बढ़ते हुए यहाँ पर एक और शॉर्ट पिच गेंद और ये गेंद गई है अब ऑफ साइड में, खतरनाक तरीके से करवाई गई ये गेंद और यहाँ पर लेग बाइस की सूरत में मिलते हुए सिंगल। इस सेशन की अगर बात की जाए तो सेशन के अंदर अब पच्चीस मिनट का खेल जो है वो हो चुका है। पच्चीस मिनट्स का खेल जो है वो अब हो चुका है इस सेशन के अंदर। यहाँ पर हेलमेट से ये गेंद <clears throat> जो है वो जाकर टकराई और इसलिए यहाँ पर अब टीम के डॉक्टर जो है वो दोस्तों ग्राउंड के अंदर आते हुए और आकर उनको चेक कर रहे हैं कि वो ठीक हैं या नहीं है।